ऑस्कर 2023 के लिए नामांकित भारतीय फिल्म, भारतीय प्रविष्टि कौन सी है? तो छेलो शो नाम है इसका, गुजराती मूवी है छेलो शो। 17 सितंबर 2022 को प्रधानमंत्री मोदी का जन्मदिवस होता है। इसको, इस दिन को हम सेवा देश दिवस के रूप में मनाते हैं। तो नामीबिया से आठ चीते, कहाँ से? नामीबिया से मध्य प्रदेश के कूनो नेशनल पार्क में लाए गए, जिसमें पांच नर और तीन मादा हैं। ये भी पूछ सकता है, याद रखिएगा। काकडू 2022 ये क्या है? तो बहुपक्षीय नौसैन्य अभ्यास है। नौसैन्य कोई भी अभ्यास जो होता है वो द्विपक्षीय या बहुपक्षीय या फिर एकल होता है। तो ये बहुपक्षीय है जिसमें दो से अधिक देशों की नौसेनाएं भाग ली हैं। तो इसमें 25 देशों की नौसेनाओं ने भाग लिया है। ऑस्ट्रेलिया में आयोजित हुआ है और इसमें भारत ने भी भाग लिया। महत्वपूर्ण प्रश्न यही हो सकता है कि काकड़ू में भारत ने भाग लिया या नहीं लिया, तो लिया। हैती, हिमाचल प्रदेश का जो हैती जनजाति है, नारी कोरावन और कुरु विकरन ये तमिलनाडु की दो प्रजातियां हैं या जनजातियां हैं। वेट्टा कुरुबा कर्नाटक की जनजाति है और बिंझी छत्तीसगढ़ की जनजाति है। गोंड यूपी की जनजाति है। ये अनुसूचित जातियों में शामिल थी, अब इनको अनुसूचित जनजाति में शामिल कर लिया गया है, याद रखिएगा। आईबीएम क्वांटम नेटवर्क में शामिल होने वाला भारत का पहला संस्थान कौन बना है? तो IIT Madras. IBM quantum network में ये शामिल कर लिया गया है। आंगन 2.0 सम्मेलन कहाँ पर आयोजित हुआ? नई दिल्ली में आयोजित हुआ आंगन 2.0 सम्मेलन। भारत का सर्वश्रेष्ठ चिड़ियाघर किसे घोषित किया गया है? तो दार्जिलिंग चिड़ियाघर को भारत का सर्वश्रेष्ठ चिड़ियाघर घोषित किया गया है। कहाँ पे है? वेस्ट बंगाल में है। इनसाइट अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन 2022 जो कि हरित परिवहन पर अपने तरह का एक सम्मेलन है, नई दिल्ली में आयोजित हुआ। गुलाम अली अभी हाल ही में चर्चा में रहे, क्यों? क्योंकि जम्मू कश्मीर से राज्यसभा के लिए मनोनीत इनको किया गया है राष्ट्रपति के द्वारा। प्रश्न आ सकता है। महाराष्ट्र संपत्ति पंजीकरण को डिजिटलाइज करने वाला देश का पहला राज्य हो गया है, कौन? महाराष्ट्र। उत्तराखंड प्री प्राइमरी स्तर पर, अर्थात प्राइमरी के पहले स्तर पर, पहले जो पढ़ाई होती है उस स्तर पर नई शिक्षा नीति लागू करने वाला पहला राज्य हो गया है उत्तराखंड। लोथल राष्ट्रीय समुद्री विरासत परिसर कहाँ पर बनाया जाएगा? लोथल में। इसकी घोषणा हाल ही में संस्कृति मंत्रालय के द्वारा की गई है, याद रखिएगा। अहमदाबाद प्रधानमंत्री के द्वारा कलम नो कार्निवाल पुस्तक मेले का उद्घाटन कहाँ पर किया गया? अहमदाबाद में। क्या नाम था? कलम नो कार्निवाल पुस्तक मेला। बीएसएफ दुनिया का पहला महिला ऊंट सवार दल किसमें बनाया गया है, किसमें शामिल किया गया है? बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स ने। तो इसने दुनिया का पहला महिला ऊँट सवार दल ये बनाया है। ऑपरेशन गियर बॉक्स किससे संबंधित है? तो राजस्व खुफिया निदेशालय से संबंधित है। पूछेगा कि ऑपरेशन गियर बॉक्स किससे संबंधित है, तो राजस्व खुफिया निदेशालय से संबंधित। इसमें राजस्व चोरी या अन्य प्रकरणों संबंधी जो खुफिया जानकारियाँ दी जाती हैं या फिर प्रोवाइड करवाई जाती हैं उसके निदेशालय से। निक्षय 2.0 क्या है? तो क्षय रोग या टीबी को 2025 तक समाप्त करने के लिए ये अभियान है। UNDP United Nation Development Programme मानव विकास सूचकांक 1990 से जारी करता है। 2022 में जो इसने जारी किया है इसमें भारत की रैंकिंग पूछ सकता है तो 132वीं रैंक है भारत की। पिछले वर्ष 131वीं थी, एक रैंक नीचे गिर गया है। सितंबर 2022 भारत और जापान का टू प्लस टू वार्ता हुआ है। ध्यान रखिएगा, भारत, जापान, ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका और रूस के साथ, इन चार देशों के साथ टू प्लस टू वार्ता करता है। तो केवल क्वाड कंट्रीज़ के बीच नहीं होता है, बल्कि भारत और रसिया के बीच भी टू प्लस टू वार्ता कुछ समय पहले संपन्न हुई है। तो कहीं ना कहीं क्वाड से जो एक गलत संदेश रसिया को जा सकता था वो यहाँ से उसको नकार दिया गया, उसको यहाँ पर भारत ने नगण्य घोषित कर दिया एक प्रकार से रसिया के साथ करके। तो भारत जापान का टू प्लस टू वार्ता हुआ है सितंबर 2022 में। यही पूछेगा प्रश्न कि सितंबर 2022 में भारत और किस देश के साथ टू प्लस टू वार्ता हुआ है, तो जापान के साथ। वारंगल तेलंगाना का जो शहर है, इसके अलावा त्रिशूर और नीलांबर या नीलांबुर ये केरल के दो शहर हैं। इन तीनों शहरों को UNESCO global network of learning cities में शामिल किया गया है। ब्रिटेन में अभी हाल ही में सत्ता परिवर्तन हुआ, लिज ट्रस नई प्रधानमंत्री बनी हैं और सुएला ब्रेवरमैन जो कि भारतीय मूल की हैं गृह मंत्री बनाई गई हैं। दासपारा गांव त्रिपुरा में स्थित है, क्यों चर्चा में रहा? भारत का पहला जैव गांव घोषित किया गया है। ध्यान रखिएगा, भारत का पहला जैविक खेती वाला राज्य सिक्किम, भारत का पहला केंद्र शासित प्रदेश जैविक पूर्णतः जो राज्य है लक्षद्वीप है। और इस तरह से अगर देखा जाए तो भारत में अब तक दो राज्य या केंद्र शासित प्रदेश हैं जो पूर्णतः जैविक घोषित किए गए हैं, पहला सिक्किम है, दूसरा लक्षद्वीप है। उमंग ये क्या है? तो ई गवर्नेंस के लिए सरकारी पोर्टलों का संगम है, अर्थात एक ही पोर्टल पे जाएंगे आप, उमंग ऐप डाउनलोड करेंगे तो इसमें जितने भी सरकारी सेवाओं से जुड़े पोर्टल हैं वो आपको इसमें दिख जाएंगे। अलग-अलग ऐप आपको या पोर्टल या जो एप्लीकेशन है उसको डाउनलोड करने की आवश्यकता नहीं होगी। उमंग के बारे में अभी हाल ही में यूपी pcs मुख्य परीक्षा में भी सेकंड पेपर में जो है पूछा गया था कि उमंग जो कि ई गवर्नेंस से जुड़ी योजना है इसके बारे में बताइए। पीएम श्री योजना स्कूली शिक्षा से संबंधित है, ध्यान रखिएगा, पूछेगा डायरेक्ट पीएम श्री योजना किससे संबंधित है? स्कूली शिक्षा के उन्नयन से संबंधित है। 3 सितंबर 2022 को भारतीय नौसेना के नए ध्वज और भारत के पहले स्वदेशी विमान वाहक पोत आईएनएस विक्रांत को लॉन्च किया गया। प्रधानमंत्री ने लॉन्च किया कब? 3 सितंबर 2022 को। लंपी क्या है? यह त्वचा रोग है, हाल ही में काफ़ी चर्चा में रहा। मवेशियों को ये गंभीर एक तरह का जो है रोग हो जाता था और फैलता भी बहुत तेज़ी से था और हजारों मवेशियों की इसमें मृत्यु भी हो गई है। तो लंपी क्या है? त्वचा रोग है। कर्तव्य पथ, देखिए राजपथ जो है दिल्ली में, इसका नया नाम कर्तव्य पथ कर दिया गया है, याद रखिएगा। गांधीनगर गुजरात में जो स्थित है, डिफेंस एक्सपो 2022 का आयोजन गुजरात की राजधानी गांधीनगर में हुआ। रोशनी क्या है? तो भारत की खारे पानी से चलने वाली पहली लालटेन है। तो क्या नाम है इसका? रोशनी, भारत की खारे पानी से जलने वाली पहली लालटेन है। वायु गुणवत्ता व स्वास्थ्य रिपोर्ट ये हाल ही में जारी हुआ है। इसके अनुसार दुनिया का सबसे प्रदूषित शहर कौन है? नई दिल्ली है, भारत की राजधानी। अटल ब्रिज, प्रधानमंत्री द्वारा कहाँ पर अटल ब्रिज का उद्घाटन किया गया? अहमदाबाद में। किस नदी पर? साबरमती नदी पर। उत्तर प्रदेश एनसीआर दिल्ली के तर्ज पर राज्य राजधानी क्षेत्र लखनऊ के इर्द गिर्द राज्य राजधानी क्षेत्र के रूप में बनाने की घोषणा उत्तर प्रदेश की सरकार द्वारा किया गया है। Indore one nation one address के तहत सभी पते डिजिटल प्लेटफॉर्म पर उपलब्ध कराने वाला भारत का पहला और दुनिया का दूसरा शहर हो गया है। कौन? इंदौर, ठीक है, जबकि पहला कैलिफोर्निया है यूएसए का। छाता ये क्या है? उड़ीसा में वर्षा जल संचयन योजना है। क्या नाम है इसका? छाता। मध्य प्रदेश भारत का पहला भू पार्क कहाँ पर स्थापित किया जाएगा? मध्य प्रदेश में। इसकी घोषणा हाल ही में सरकार द्वारा की गई। राष्ट्रीय पोषण सप्ताह 1 से 7 सितंबर 2022 के बीच मनाया गया। थीम क्या थी? Celebrate world for flavour. New Delhi.
देश का पहला वर्चुअल स्कूल कहाँ पर लॉन्च किया गया? नई दिल्ली में, दिल्ली की सरकार के द्वारा। भारत ने हेल्थ केयर सेक्टर को 2025 तक 50 बिलियन डॉलर तक पहुँचाने का लक्ष्य रखा है। तो पूछेगा कि कितने बिलियन डॉलर तक पहुँचाने का लक्ष्य रखा है? 50 बिलियन डॉलर, या पूछेगा 50 बिलियन डॉलर तक पहुँचाने का लक्ष्य कब तक रखा है? 2025 तक। किसको? हेल्थ केयर सेक्टर को। भारत स्वच्छ सागर सुरक्षित सागर अभियान किसने चलाया? भारत ने सागर की सफाई, आसपास इर्द गिर्द की पर्यावरण की सुरक्षा के लिए स्वच्छ सागर सुरक्षित सागर। गया जो कि बिहार में स्थित है, देश के सबसे बड़े रबर डैम का उद्घाटन यहाँ पे किया गया। देश का सबसे बड़ा रबर डैम। भुज जो कि गुजरात में स्थित है और 2002 में यहाँ पे भूकंप आया था, भीषण भूकंप था, तो देश का पहला भूकंप संग्रहालय जो है वो गुजरात के भुज में बनाया जाएगा। प्रधानमंत्री के द्वारा इसका उद्घाटन किया गया। वरुण, ये भारत का पहला यात्री ड्रोन है। क्या नाम है इसका? वरुण। गोवा भारत का पहला हर घर जल प्रमाणित राज्य बन गया है। राशन मित्र, राशन कार्डों में नाम दर्ज करने के लिए राशन मित्र अभियान ये चलाया गया सरकार के द्वारा। पराग्वे विदेश, ये पराग्वे क्या है? दक्षिण अमेरिकी देश है। विदेश मंत्री जयशंकर ने, एस जयशंकर जी ने महात्मा गांधी की प्रतिमा का अनावरण यहाँ पर किया। पंजाब एशिया के सबसे बड़े संपीड़ित बायोगैस संयंत्र का उद्घाटन कहाँ पर किया गया? पंजाब में। एशिया के सबसे बड़े, ध्यान रखिएगा, टर्म्स आपको याद होने चाहिए। भारत का सबसे बड़ा, एशिया का सबसे बड़ा, या फिर वर्ल्ड का सबसे बड़ा, तो एशिया का सबसे बड़ा। Delhi make in India, make India number one अभियान शुरू किया, तो किस सरकार ने, कहाँ की सरकार ने मेक इंडिया नंबर वन अभियान शुरू किया? तो दिल्ली की सरकार ने, अरविंद केजरीवाल की सरकार ने। कोलकाता तेईसवें भारत अंतर्राष्ट्रीय समुद्री योजना शो का आयोजन 2023 में कहाँ पर होगा? कोलकाता में होगा। पंजाब के मोहाली में होमी भाभा कैंसर अस्पताल का उद्घाटन प्रधानमंत्री के द्वारा किया गया। पूछ सकता है जगह का नाम, तो मोहाली में। भारत के उनचासवें चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया कौन बने हैं? तो उदय उमेश ललित बने हैं, उनचासवें हैं। यानम विज्ञान पर आधारित संस्कृत भाषा की विश्व की पहली फिल्म है। क्या नाम है इसका? यानम है। मंगल यान पर ये आधारित फिल्म है। मंगलयान जो भारत का सफल अभियान, सफलतम अभियान में से एक है, भारत का गौरव कह सकते हैं। इंदौर शहरी जैव विविधता पर सम्मेलन कहाँ पर आयोजित हुआ हाल ही में? इंदौर में। वीके पाल कमेटी किसके ऊपर बनाई गई है? तो मंकी पॉक्स पर अध्ययन के लिए वीके पाल, डॉक्टर वीके पाल की अध्यक्षता में कमेटी बनाई गई है।
केरल ऑनलाइन सरकारी ई टैक्सी सेवा शुरू करने वाला पहला भारतीय राज्य बन गया है। चाबहार दिवस सम्मेलन ये कहाँ पर आयोजित हुआ? मुंबई में। पिंच ब्लैंक 2022 बहुपक्षीय वायुसेना अभ्यास है, कहाँ पर आयोजित हुआ? ऑस्ट्रेलिया में। भारत ने भी इसमें भाग लिया। वायुसेना अभ्यास है, ध्यान रखिएगा, और बहुपक्षीय अभ्यास है। एक अगस्त मुस्लिम महिला अधिकार दिवस के रूप में मनाने का निर्णय केंद्र सरकार के द्वारा लिया गया है। कब? एक अगस्त को। फरीदाबाद प्रधानमंत्री के द्वारा एशिया के सबसे बड़े निजी अस्पताल अमृत अस्पताल का उद्घाटन कहाँ पर किया गया? हरियाणा के फरीदाबाद में। सुपर वासुकी भारत की सबसे लंबी मालगाड़ी है, इसका नाम है सुपर वासुकी। कितनी लंबाई है? तीन दशमलव पाँच किलोमीटर। पंद्रह अगस्त 2022 को इसका ट्रायल किया गया। निदान पोर्टल गृह मंत्री के द्वारा इसको शुरू किया गया। किसके लिए है? ड्रग्स के विरुद्ध है। कुशियारा नदी भारत और बांग्लादेश के बीच कुशियारा नदी जल पे समझौता संपन्न हुआ। बारहवां भारतीय राष्ट्रीय विज्ञान फिल्म महोत्सव कहाँ पर आयोजित हुआ? मध्य प्रदेश में। इंडिया एनिमल हेल्थ समिट 2022 कहाँ पर आयोजित हुआ? नई दिल्ली में। विश्व जनसंख्या दिवस 2022 11 जुलाई को मनाया जाता है। 2022 में जो ये मनाया गया सम्मेलन, इसकी जो दिवस, इसकी थीम क्या थी? एट बिलियन की दुनिया। संयुक्त राष्ट्र के द्वारा भार ये एक रिपोर्ट में कहा गया कि भारत 2023 तक दुनिया का सर्वाधिक जनसंख्या वाला देश बन जाएगा। किसके द्वारा कहा गया? संयुक्त राष्ट्र का जो जनसंख्या कोष है उसके द्वारा। आईएमडी की विश्व प्रतिस्पर्धात्मकता सूचकांक 2022 में भारत की रैंक क्या है? सैंतीसवीं है, याद रखिएगा। वाराणसी प्रधानमंत्री के द्वारा अखिल भारतीय शिक्षा समागम का उद्घाटन कहाँ पर किया गया? वाराणसी में। सूरत में भारत की पहली छह लेन स्टील स्लैग सड़क का उद्घाटन किया गया। कहाँ? सूरत में। नई दिल्ली में औद्योगिक डीकार्बनाइजेशन समिट 2022 आयोजित हुआ। नमूना पंजीकरण प्रणाली एसआरएस के जो अभी हाल ही में आंकड़े आए हैं उसके अनुसार 2015 से 2019 के दौरान भारत में जन्म के समय जीवन प्रत्याशा कितनी हो गई? उनहत्तर दशमलव सात वर्ष। सर्वाधिक जीवन प्रत्याशा नई दिल्ली में है, सबसे कम छत्तीसगढ़ में है। पाँच जून 2022 को विश्व पर्यावरण दिवस के रूप में मनाया जाता है। इस बार की जो थीम रही ओनली वन अर्थ। प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा वैश्विक पहल इस अवसर पर शुरू किया गया, पर्यावरण के लिए जीवन शैली आंदोलन लाइफ। ये एक वैश्विक पहल है जो प्रधानमंत्री मोदी ने पाँच जून को शुरू किया। ईशा फाउंडेशन जो कि जग्गी वासुदेव का था है, आप अक्सर इनका इंटरव्यू सुनते होंगे विभिन्न प्लेटफॉर्म पे। इनके द्वारा मिट्टी बचाओ आंदोलन की शुरुआत की गई इस उपलक्ष्य में। पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक 2022 में भारत सबसे निचले पायदान पर है, 180वें पे। तो भारत ने इसको अस्वीकार कर दिया है पूरी तरीके से। ये सूचकांक येल विश्वविद्यालय के द्वारा जारी होता है। वैश्विक शांति सूचकांक 2022 में भारत की रैंकिंग 135वीं है। नवीकरणीय वैश्विक स्थिति रिपोर्ट 2022 में भारत वर्ष 2021 में तीसरे पायदान पर है। निपुण परियोजना किससे संबंधित है? ये निपुण भारत नहीं है, शिक्षा वाला निपुण परियोजना है। ये निर्माण श्रमिकों के कौशल प्रशिक्षण के लिए शुरू की गई योजना है। राहुल नार्वेकर क्यों चर्चा में रहे? महाराष्ट्र विधानसभा में स्पीकर बनाए गए हैं। देश के सबसे कम उम्र के स्पीकर हैं ये। उत्तराखंड तो नई शिक्षा नीति लागू करने वाला देश का पहला राज्य हो गया है। कौन? उत्तराखंड। एनएफएसए राज्य रैंकिंग सूचकांक 2022, एनएफएसए जो भूख का जो कानून बना, फूड सिक्योरिटी जो एक्ट हुआ, नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट, उसको सही ढंग से लागू करने के मामले में, प्रभावी ढंग से लागू करने के मामले में उड़ीसा शीर्ष पे है, दूसरे स्थान पे उत्तर प्रदेश है, तीसरे पे आंध्र प्रदेश है। टॉप 500 सुपर कंप्यूटर की अभी हाल ही में सूची जारी हुई है। ये उनसठवां संस्करण है इस सूची को जारी करने के क्रम में। पहले स्थान पे फ्रंटियर है यूएसए का, दूसरे पे फुगाकू है जापान का, तीसरे पे लूमी है फिनलैंड का। भारत का जो सर, सर्वश्रेष्ठ सुपर कंप्यूटर है, सबसे तेज, परम सिद्धि एआई है, 111वें स्थान पे है इस सूची में। अहमदाबाद प्रधानमंत्री के द्वारा भारतीय राष्ट्रीय अंतरिक्ष संवर्धन और प्राधिकरण केंद्र इन स्पेस के मुख्यालय का उद्घाटन कहाँ पर किया गया? अहमदाबाद में। देवस्थल उत्तराखंड में स्थित है। भारत का पहला और एशिया का सबसे बड़ा लिक्विड मिरर टेलीस्कोप यहाँ पे स्थापित किया गया है। भारत का पहला और एशिया का सबसे बड़ा। नई दिल्ली में गृह मंत्री के द्वारा राष्ट्रीय जनजातीय अनुसंधान संस्थान का उद्घाटन किया गया। कहाँ? नई दिल्ली में। भारतीय सेना द्वारा जोधपुर में सुरक्षा मंथन 2022 का आयोजन किया गया। कहाँ? जोधपुर, राजस्थान में। ऑपरेशन नार्कोस ये रेलवे सुरक्षा बल से संबंधित है, उसका चलाया हुआ अभियान है। कई काई चटनी ये उड़ीसा की एक विशेष चटनी है, जीआई टैग इसको प्रदान किया गया है। मयूरभंज जो जिला है वहाँ पर ये चटनी वहाँ की उत्पाद है। बेदती वर्धा नदी जोड़ो परियोजना ये कहाँ की योजना है, परियोजना है? कर्नाटक की। नई दिल्ली में जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 2023 आयोजित होगा। पीयूष गोयल की जगह अमिताभ कांत नए शेरपा बनाए गए हैं। संयुक्त राष्ट्र 2035 तक भारत की शहरी आबादी 675 मिलियन हो जाएगी, अर्थात सड़सठ दशमलव पाँच करोड़ आबादी भारत की 2035 तक शहरी जनसंख्या में शामिल होगी। ये संयुक्त राष्ट्र की एक रिपोर्ट में सामने आया है। एनकोवैक्स क्या है? जानवरों के लिए विकसित भारत का पहला कोविड रोधी टीका है। क्या नाम है? एनकोवैक्स। एक जुलाई 2022 सिंगल यूज प्लास्टिक पर भारत सरकार ने पूरी तरह से प्रतिबंध लगा दिया। कब? एक जुलाई 2022 को। गुजरात ड्रोन द्वारा इंडिया पोस्ट मेल करने वाला पहला राज्य बन गया है देश का, ड्रोन के द्वारा। कलोल गुजरात में स्थित है। प्रधानमंत्री के द्वारा कलोल में दुनिया के पहले नैनो यूरिया संयंत्र का शुभारंभ किया गया। नई दिल्ली तीसरा ग्लोबल ऑर्गेनिक एक्सपो 2022 आयोजित हुआ नई दिल्ली में। कठुआ जो कि जम्मू कश्मीर में स्थित है, उत्तर भारत का पहला औद्योगिक बायोटेक पार्क स्थापित हुआ। कहाँ का? पूरे भारत का नहीं, उत्तर भारत का केवल। 21 जून को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया जाता है। इस बार की जो थीम रही 2022 की क्या रही? मानवता के लिए योग। रिम ऑफ द पैसिफिक दुनिया का सबसे बड़ा युद्धाभ्यास है, यूएसए के द्वारा आयोजित हुआ, भारत भी इसमें शामिल हुआ। क्या नाम है? Rim of the Pacific. Blue Duke Sikkim की राज बटरफ्लाई इसको घोषित किया गया है। नारी को नमन योजना हिमाचल प्रदेश के द्वारा ये योजना नारी सशक्तिकरण के लिए स्टार्ट की गई है। The India way strategy strategies for an uncertain world S Jaishankar के द्वारा ये पुस्तक लिखी गई है। अग्निपथ योजना देखिए ध्यान रखिएगा, चार वर्ष के लिए इसमें भर्ती होगी, जो भर्ती होंगे उनको अग्निवीर कहा जाएगा। उम्र सत्रह दशमलव पाँच से इक्कीस वर्ष रहेगी, लेकिन पहली बार छूट दी गई है कोविड की वजह से। तेईस वर्ष तक के लोग इस बार भर सकते हैं। मिताली एक्सप्रेस न्यू जलपाईगुड़ी जो कि भारत में स्थित है और ढाका जो कि बांग्लादेश की राजधानी है, इन दोनों को जोड़ने के लिए ये एक्सप्रेस चलाई गई है। इसके पहले भी भारत बांग्लादेश के बीच मैत्री और बंधन एक्सप्रेस चलाए जा चुके हैं। राजस्थान यूरेनियम भंडार की खोज राजस्थान में हाल ही में की गई है। झार और इसके साथ ही वहाँ पे खुदाई भी शुरू हो गई। झारखंड और आंध्र प्रदेश के बाद यूरेनियम खनन में प्रवेश करने वाला ये तीसरा राज्य बन गया है। लाल बहादुर शास्त्री बाबतपुर जो अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है वाराणसी का, संस्कृत में अनाउंसमेंट करने वाला या फिर घोषणा करने वाला दुनिया का पहला हवाई अड्डा बन गया है। गांधीनगर गुजरात की जो राजधानी है, प्रधानमंत्री के द्वारा डिजिटल भारत सप्ताह 2022 का शुभारंभ यहाँ पे किया गया। बेंगलुरु प्रधानमंत्री के द्वारा B R Ambedkar school of economics का उद्घाटन बेंगलुरु में किया गया। विश्व प्रेस फ्रीडम इंडेक्स 2022 नॉर्वे पहले स्थान पे, दूसरे पे डेनमार्क, तीसरे पे स्वीडन है। रिपोर्ट विदाउट बॉर्डर्स के द्वारा ये जारी होता है, 180 देशों के लिए जारी हुआ है। भारत पिछली बार इस रैंकिंग में 142वें स्थान पे था, वहीं इस बार 150वें स्थान पे खिसक गया है। भारत की बात करें तो हिंदी भाषा के उत्थान के लिए संयुक्त राष्ट्र में आठ लाख डॉलर का योगदान या आठ सौ हजार डॉलर का योगदान भारत करेगा। उड़ीसा भारत की पहली आदिवासी स्वास्थ्य वेधशाला का जो की स्थापना कहाँ पर की जा रही है? उड़ीसा में भारत की पहली आदिवासी स्वास्थ्य वेधशाला। हैदराबाद भारत का पहला फ्लो केमिस्ट्री टेक्नोलॉजी हब यहाँ पे स्थापित किया गया। कहाँ? हैदराबाद में। एन एफ एच एस फाइव जो आंकड़े आए हैं उसके अनुसार भारत की टी एफ आर कितनी हो गई? टोटल फर्टिलिटी रेट 2.0 हो गई है, पहले 2.2 थी। देव सहायम पिल्लई वेटिकन में संत की उपाधि पाने वाले पहले मूलतः हिंदू भारतीय हैं, अर्थात मूलतः हिंदू थे, बाद में इन्होंने क्रिश्चियन धर्म अपनाया, तो पहले मूलतः हिंदू भारतीय हैं। तृतीय जल पुरस्कार 2022 की घोषणा हुई, जिसमें प्रथम स्थान उत्तर प्रदेश को प्राप्त हुआ। गांधीनगर गुजरात में भारत के पहले पोर्टेबल सोलर रूफटॉप सिस्टम का उद्घाटन किया गया है स्वामी अक्षरधाम मंदिर परिसर में। राजस्थान निर्बाध इंटरनेट प्रदान करने के लिए एल रूट सर्वर स्थापित करने वाला भारत का पहला राज्य है। कौन? राजस्थान। मुंबई खराब भोजन से बना देश का पहला इलेक्ट्रिक व्हीकल चार्जिंग स्टेशन कहाँ पर लगाया गया है? मुंबई में। मुंबई में ही भारत की पहली पूर्णतः डिजिटल बस सेवा शुरू की गई है। ऊर्जा प्रवाह क्या है? भारतीय तट रक्षक पोत है जिसको लॉन्च किया गया है। पल्ली गांव ये सांबा जिला जम्मू कश्मीर में स्थित है। भारत की पहली कार्बन न्यूट्रल पंचायत घोषित किया गया है इसे। दूधवाणी क्या है? पशुपालन को समर्पित भारत की पहली सामुदायिक रेडियो सेवा है दूधवाणी। 5 अक्टूबर को राष्ट्रीय डॉल्फिन दिवस के रूप में मनाया जाएगा, इसकी घोषणा की गई है। I N S Valsura ये प्रेसिडेंट कॉलर अवार्ड इसको प्रदान किया गया रामनाथ कोविंद जी के द्वारा। सिपरी के द्वारा हाल ही में जो रिपोर्ट आई उसके अनुसार भारत सैन्य खर्च के मामले में यूएसए और चीन के बाद दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा देश है। महाराष्ट्र की बात करें तो भारत का पहला जीन बैंक कार्यक्रम किस राज्य ने घोषित किया? महाराष्ट्र ने। अटल सुरंग सर्वश्रेष्ठ बुनियादी ढांचा परियोजना पुरस्कार किसको प्रदान किया गया? अटल सुरंग को।
जोरहाट जो कि असम में स्थित है, ऑयल इंडिया लिमिटेड द्वारा भारत का पहला ग्रीन हाइड्रोजन पायलट प्लांट की शुरुआत यहाँ पर की गई है। डिब्रूगढ़ असम में जो कि स्थित है, जल मार्ग कॉन्क्लेव 2022 का आयोजन यहाँ पर किया गया। खांडा सॉरी रवांडा, देखिए रवांडा की राजधानी किगाली में 26वां राष्ट्रमंडल शिखर सम्मेलन आयोजित हुआ। गैबोन और टोगो को इसमें सदस्यता प्रदान की गई। किसको? गैबोन और टोगो को। 16 सितंबर को विश्व ओजोन दिवस के रूप में मनाया जाता है। 2022 की जो थीम रही मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल एट 35, पृथ्वी पर जीवन की रक्षा के लिए वैश्विक सहयोग। जलवायु विज्ञान स्पष्ट है, हम गलत दिशा में जा रहे हैं नामक रिपोर्ट किसने जारी की? विश्व मौसम विज्ञान संगठन ने। यहाँ विश्व मौसम विज्ञान संगठन का मुख्यालय कहाँ है? जेनेवा में है, स्विट्जरलैंड में। उत्तर कोरिया स्वयं को परमाणु संपन्न राष्ट्र हाल ही में घोषित किया है। ऑपरेशन लंदन ब्रिज क्या है? ब्रिटेन की दिवंगत महारानी के अंतिम संस्कार, एलिजाबेथ द्वितीय, अभी हाल ही में मृत्यु हुई उनकी, उनके अंतिम संस्कार के लिए कार्यक्रम का नाम दिया गया था ऑपरेशन लंदन ब्रिज। भारतीय राष्ट्रपति भी इसमें शामिल हुई। समरकंद जोगी उज्बेकिस्तान में स्थित है। बाईसवां एससीओ शिखर सम्मेलन आयोजित हुआ। तेईसवां जो एससीओ शिखर सम्मेलन होगा ये भारत में आयोजित होगा 2023 में। किंग चार्ल्स तृतीय ब्रिटेन के नए राजा घोषित किए गए हैं। जेपोरिजिया परमाणु संयंत्र यूक्रेन में स्थित है, हाल ही में चर्चा में रहा। डांस ऑफ लाइट चीन में गगनचुंबी इमारत का नाम है dance of light. Saudi Arab दुनिया की पहली वर्टिकल सिटी द लाइन का निर्माण करने वाला ये देश है, दुनिया का पहला। खय्याम ईरान का उपग्रह है, रूस द्वारा इसको प्रमोचित किया गया है। सुकुराजिमा ज्वालामुखी विस्फोट, हाल ही में इस ज्वालामुखी में विस्फोट हुआ है, कहाँ पर स्थित है? जापान के क्यूशु द्वीप पे। मिलान इटली का शहर है। एलएनजी पर केंद्रित गैस टेक 2022 सम्मेलन यहाँ पर आयोजित हुआ। वोल्कर तुर्क ऑस्ट्रिया के हैं, ध्यान रखिएगा। मानवाधिकारों के लिए संयुक्त राष्ट्र का उच्चायुक्त इनको नियुक्त किया गया है। द लाइट वी कैरी पुस्तक किसकी है? मिशेल ओबामा की। द नूरी ये क्या है? दक्षिण कोरिया का चंद्र ऑर्बिट मिशन है, पहला स्वदेशी उपग्रह है। कुटैसी जॉर्जिया में स्थित शहर है कुटैसी। खगोल विज्ञान पर खगोल भौतिकी और खगोल विज्ञान पर पंद्रहवां अंतर्राष्ट्रीय ओलंपियाड यहाँ पर आयोजित हुआ। ओलंपियाड में भारत तीसरे स्थान पर रहा। विश्व जल सप्ताह 23 अगस्त से 1 सितंबर 2022 तक मनाया गया। इसकी थीम क्या रही? Seeing the unseen the value of water. दक्षिण कोरिया दुनिया का सबसे कम प्रजनन दर वाला देश घोषित हुआ है, 0.81 प्रजनन दर है यहाँ की।
Ulchi freedom shield USA America और दक्षिण कोरिया के मध्य युद्धाभ्यास रहा, काफ़ी चर्चा में रहा। हंगरी, रूस द्वारा दो परमाणु संयंत्र स्थापित किया जाएगा, कहाँ पे? हंगरी में। पाकिस्तान, यहाँ पे भयंकर बाढ़ आई, साढ़े तीन करोड़, लगभग तीन दशमलव तीन करोड़ लोग विस्थापित हुए, जिसके कारण दस अरब डॉलर का नुकसान हुआ पाकिस्तान को। मिखाइल गोर्बाचोव सोवियत संघ के अंतिम राष्ट्रपति थे और इनका हाल ही में निधन हो गया। दुबई होम्योपैथी के लिए प्रथम विश्व स्वास्थ्य शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित हुआ? दुबई में। द लुलो रोज, ये क्या है? तो अंगोला में खोजा गया गुलाबी हीरा है। क्या नाम है? द लुलो रोज। जून 2022 में चौदहवां ब्रिक्स शिखर सम्मेलन चीन में आयोजित हुआ। थीम क्या थी? Faster high quality BRICS partnership usher in a new era for global development. Fujian चीन का सबसे उन्नत और पूर्णतः स्वदेशी नौसैनिक पोत है। इसका क्या नाम है? फुजियान। पासिडोनिया ऑस्ट्रेलिया, यह विश्व का सबसे बड़ा पौधा है जिसको ऑस्ट्रेलिया में खोजा गया, इसीलिए इसका नाम पासिडोनिया ऑस्ट्रेलिया रखा गया है। आरती प्रभाकर यूएसए के राष्ट्रपति बाइडेन की वैज्ञानिक सलाहकार बनी है। 420 मिलियन, ये 420 मिलियन क्या है? तो state of world forest report 2022 के अनुसार वनों की कटाई के कारण वर्ष 1990 और 2020 के बीच इस 420 मिलियन वन क्षेत्र जो है नष्ट हो गए हैं। शिंजो अबे ये पूर्व जापानी प्रधानमंत्री थे, इनकी हाल ही में हत्या कर दी गई। स्पेन की राजधानी मैड्रिड में बत्तीसवां नाटो शिखर सम्मेलन आयोजित हुआ। वियना ऑस्ट्रिया की राजधानी है। वैश्विक लिवेबिलिटी इंडेक्स में दुनिया का सबसे रहने योग्य शहर इसको घोषित किया गया है। रूस सिपरी द्वारा जो रिपोर्ट आई है उसके अनुसार विश्व में सर्वाधिक जो परमाणु हथियार वाला राष्ट्र है नौ राष्ट्रों में रूस है। Geneva world summit of information society कहाँ पर आयोजित हुआ? जिनेवा, स्विट्जरलैंड में। संयुक्त राष्ट्र महासागर सम्मेलन ये केन्या और पुर्तगाल की मेजबानी में आयोजित हुआ। 5 जून 2022 विश्व पर्यावरण दिवस के रूप में मनाया जाता है। थीम क्या रही? वनली वन अर्थ। मेजबान कौन रहा? स्वीडन रहा। इस बार हर बार एक मेजबान देश घोषित किया गया, इस बार स्वीडन, स्वीडन जो है मेजबान देश रहा। कसाबा कोरोसी जो कि हंगरी के हैं, सतहत्तरवें संयुक्त राष्ट्र महासभा सत्र के अध्यक्ष इनको बनाया गया था, अभी हाल ही में जो संपन्न हुआ।
क्वाड द्वितीय शिखर बैठक कहाँ पर आयोजित हुआ? टोक्यो में, जापान में। पहला कहाँ आयोजित हुआ था? वाशिंगटन डीसी में। कैपस्टोन अंतरिक्ष यान नासा का चाँद पर पुनः अंतरिक्ष यात्री भेजने का कदम है एक, क्या नाम था इसका? कैपस्टोन अंतरिक्ष यान। 2021 tree city of the world किसको घोषित किया गया है? मुंबई और हैदराबाद को। ग्वाडलजारा जो कि मैक्सिको का शहर है, विश्व पुस्तक राजधानी इसको घोषित किया गया है 2022 के लिए, मैक्सिको की राजधानी है। 22 अप्रैल 2022 को विश्व पृथ्वी दिवस के रूप में मनाया गया। थीम क्या थी? Invest in our planet. Gujarat Ahmedabad के पास देश का पहला सेमीकंडक्टर संयंत्र स्थापित किया जा रहा है। कहाँ? गुजरात में। भारत ब्रिटेन को पछाड़कर विश्व की पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन गया है। सूरत देश के पहले अंतर्राष्ट्रीय बुलियन एक्सचेंज का उद्घाटन कहाँ किया गया है? गुजरात के सूरत में। विद्युत मंत्रालय ने हाल ही में आंकड़े जारी किए गए, इसके अनुसार कुल विद्युत स्थापित क्षमता भारत की कितनी है? चार लाख तीन हजार सात सौ साठ मेगावाट। जीवाश्म ईंधन का जो प्रतिशत है अट्ठावन दशमलव पाँच प्रतिशत है, इसमें कोयला सर्वाधिक है पचास दशमलव सात प्रतिशत। गैर जीवाश्म ईंधन का हिस्सा इकतालीस दशमलव पाँच परसेंट है, जिसमें सौर ऊर्जा सर्वाधिक है चौदह दशमलव तीन परसेंट, उसके बाद जल, उसके बाद पवन और फिर नाभिकीय ऊर्जा। ठीक है, वहीं अगर क्षेत्रों के क्रम में देखें तो निजी क्षेत्र का सर्वाधिक हिस्सा है उनचास दशमलव पाँच परसेंट, फिर राज्यों का हिस्सा है छब्बीस परसेंट और उसके बाद केंद्र का हिस्सा है चौबीस दशमलव छः परसेंट। एफ डी I देखें वैश्विक संदर्भ में और भारत के संदर्भ में, तो विश्व के संदर्भ में देखें तो सबसे ज़्यादा एफ डी I किसको प्राप्त होती है? पहले स्थान पे यूएसए, फिर चीन, फिर हांगकांग, उसके बाद सिंगापुर, फिर पांचवा कनाडा। भारत इस मामले में बहुत पीछे नहीं है, सातवें स्थान पे एफडीआई प्राप्त करने वाले में। सर्वाधिक निर्गत अर्थात सर्वाधिक एफडीआई करने वाले जो देश हैं यूएसए, फिर जर्मनी, फिर जापान, चौथे पे चीन, पांचवें पे यूके है। भारत के संदर्भ देखें तो सबसे ज़्यादा एफडीआई भारत को सिंगापुर से प्राप्त हुआ, फिर यूएसए और उसके बाद मॉरिशस। किस क्षेत्र में प्राप्त हुआ सर्वाधिक एफडीआई? तो कंप्यूटर सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर के क्षेत्र में, उसके बाद सेवा क्षेत्र, उसके बाद ऑटोमोबाइल क्षेत्र में। किस राज्य में सर्वाधिक एफडीआई प्राप्त हुआ? तो कर्नाटक में, फिर उसके बाद महाराष्ट्र, उसके बाद दिल्ली। यूनिकॉर्न की बात करें तो भारत की पहली कंपनी जो यूनिकॉर्न बनी थी 2011 में इनमोबी कंपनी थी। भारत की सौवीं यूनिकॉर्न कौन बनी? ओपन।
एबीजान सिटी, देखिए एक सौ एकवीं भी पूछ सकता है, अलख पांडे का जो फिजिक्स वाला है वो बना है। Abidjan city, Ivory the Coast, the Ivoire जिसको कहते हैं, उसमें यूएनसीसीडी का पंद्रहवां को पंद्रहवां कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज आयोजन हुआ। चौदहवां कहाँ आयोजित हुआ था? ग्रेटर नोएडा में, भारत में। थीम इसकी क्या रही पंद्रहवें कोप की? तो लैंड लाइफ लीगेसी। भोपाल में अड़तालीसवां अखिल भारतीय पुलिस कांग्रेस आयोजित हुआ। कहाँ? भोपाल में। विभिन्न पुस्तकें हैं। अंबेडकर एंड मोदी किसने लिखी? इलैया राजा ने। The ten trillion dollar dream ये सुभाष गर्ग की पुस्तक है। Resolved United Nations in a divided world Ban Ki moon की पुस्तक है। A new India selected writings 2014 से 2019 अरुण जेटली जी के चयनित लेखों पर आधारित ये पुस्तक है। The girl in a room 105 Chetan Bhagat की पुस्तक है। लीडरशिप हेनरी किसिंजर की पुस्तक है। नो स्पिन शेन वार्न जो कि दिवंगत हो गए अब, और मार्क निकोलस की पुस्तक है। गोल्डन बॉय नीरज चोपड़ा नवदीप गिल ने पुस्तक लिखी है। फ्री फॉल ये मल्लिका साराभाई की पुस्तक है। State of terror Hillary Clinton की पुस्तक है। The hero of Tiger Hill Yogendra Yadav की पुस्तक है जो कि परमवीर चक्र विजेता है। Not just a night watchman Vinod Rai की पुस्तक है, पूर्व कैग हैं भारत के। ममता बियॉन्ड 2021 जयंत घोषाल की पुस्तक है। The monk who transformed Uttar Pradesh Shantanu Gupta की पुस्तक है। इनडोमिटेबल अरुंधति भट्टाचार्य की पुस्तक है। विभिन्न पुरस्कार, इकतीसवां व्यास पुरस्कार डॉक्टर असगर वजाहत को मिला, महाबली इनकी रचना इनके लिए। फेमिना मिस इंडिया 2022 सिनी शेट्टी को मिला, कर्नाटक की हैं। इकतीसवां सरस्वती पुरस्कार 2022 रामदरस मिश्रा को मिला, मैं तो यहाँ हूँ के लिए। सड़सठवें फिल्म फेयर पुरस्कार 2022 2021 की फिल्मों के लिए जो प्रदान किए गए। सर्वश्रेष्ठ अभिनेता रणवीर सिंह फिल्म शेरशाह, अभिनेत्री कृति सेनन और निर्देशक विष्णुवर्धन शेरशाह मूवी के लिए। अड़सठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार 2022 जो कि 2020 की फिल्मों के लिए प्रोवाइड किए गए हैं। सर्वश्रेष्ठ फिल्म का सुगरई पोट्टू, लोकप्रिय फिल्म का तान्हाजी, हिंदी फिल्म सर्वश्रेष्ठ तुलसीदास जूनियर, सर्वश्रेष्ठ निर्देशक सच्चिदानंद के आर, सर्वश्रेष्ठ अभिनेता अजय देवगन और सूर्या, सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री अपर्णा बालमुरली, सर्वश्रेष्ठ film friendly state Madhya Pradesh. Chameli Devi Jain पुरस्कार 2021 आरिफ जौहरी को दिया गया। रमन मैग्सेसे पुरस्कार 2022 चार लोगों को प्रदान किए गए, सोथियारा छिम, तदाशी हतोरी, बर्नाडेट मैड्रिड और गैरी बेंचिजी।
वैश्विक ऊर्जा पुरस्कार 2022 कौशिक राजशेखर को प्रदान किया गया। दलाई लामा को लद्दाख का सर्वोच्च नागरिक सम्मान प्रदान किया गया। शशि थरूर को फ्रांस का सर्वोच्च नागरिक सम्मान Chevalier de la Legion d'honneur पुरस्कार प्रदान किया गया। एंजेला मर्केल को यूनेस्को पीस प्राइज पुरस्कार दिया गया। व्लादिमीर जेलेंस्की को, जो कि यूक्रेन के राष्ट्रपति हैं, द लिबर्टी मेडल 2022 यूएसए के द्वारा प्रदान किया गया। बुकर अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार 2022 गीतांजलि श्री को, रेत समाधि इनकी हिंदी रचना थी, जिसका अंग्रेजी अनुवाद टॉम्ब ऑफ सैंड है, डेजी रॉकवेल ने इसका अनुवाद किया है, इसके लिए प्रदान किया गया और यह पुरस्कार प्राप्त करने वाली यह पहली हिंदी रचना है। पुलित्जर पुरस्कार 2022 चार भारतीय पत्रकारों को दिया गया, जिनमें एक दिवंगत दानिश सिद्दीकी भी थे। इसके अलावा अदनान आबिदी, सना मट्टू और अमित दवे को। टेम्पल्टन पुरस्कार 2022 फ्रैंक विलजेक को दिया गया। डॉक्टर सिंथिया रोसेनज्वेग को विश्व खाद्य पुरस्कार 2022 प्रदान किया गया। UNEP champions of the earth lifetime achievement award David Attenborough को प्रदान किया गया। फाल्गुनी नायर को Ernst and Young world entrepreneur of the year award पुरस्कार दिया गया। एबेल पुरस्कार 2022 जो कि गणित का नोबेल भी कहा जाता है, डेनिस पार्नेल सुलिवान को। खेल के क्षेत्र में देखें तो सेरेना विलियम्स यूएसए की टेनिस खिलाड़ी थी, संन्यास इन्होंने ले लिया। तेईस ग्रैंड स्लैम एकल और चौदह ग्रैंड स्लैम युगल इन्होंने जीते हैं। एकल की बात करें तो सात ऑस्ट्रेलियन ओपन, छः यूएस ओपन, तीन फ्रेंच ओपन और सात विंबलडन ओपन इन्होंने जीते हैं। रोजर फेडरर भी स्विट्जरलैंड के जो कि टेनिस खिलाड़ी थे, इन्होंने संन्यास ले लिया। लेवर कप जो कि लंदन में खेला गया, इनका आखिरी मुकाबला था। बीस ग्रैंड स्लैम जीते हैं और बीस ग्रैंड स्लैम जीतने वाले दुनिया के तीसरे खिलाड़ी हैं। इन छः बीस ग्रैंड स्लैम में छः ऑस्ट्रेलियन ओपन, एक फ्रेंच ओपन, आठ विंबलडन और पाँच यूएस ओपन उन्होंने जीते हैं। इन्होंने अपने पूरे करियर में 103 पुरुष एकल खिताब जो अंतर्राष्ट्रीय खिताब हैं उन्होंने जीते हैं। लिंथोई चनम्बम भारतीय जूडो खिलाड़ी हैं, इन्होंने अभी हाल ही में इतिहास रच दिया जब इन्होंने विश्व कैडेट जूडो चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीता। मिताली राज क्रिकेटर थी, भारत की सबसे महान महिला क्रिकेटर कह सकते हैं, संन्यास इन्होंने ले लिया। पहला मैच इन्होंने 1999 में आयरलैंड के खिलाफ खेला था, वनडे मैच। इन्होंने कुल 12 टेस्ट, 232 वनडे और नवासी टी ट्वेंटी मैच खेले हैं। तीनों में ही इन्होंने कप्तानी की है। एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय में सर्वाधिक रन बनाने वाली पूरे विश्व में महिला खिलाड़ी हैं ये, सात हज़ार आठ सौ पाँच रन इन्होंने बनाए हैं।
एशिया कप 2022 क्रिकेट टूर्नामेंट पंद्रहवां संस्करण था, यूएई में खेला गया। छह टीमों ने हिस्सा लिया, इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश, श्रीलंका, अफगानिस्तान और हांगकांग ने। श्रीलंका ने पाकिस्तान को फाइनल में हराकर छठी बार ये टूर्नामेंट जीत लिया। हालांकि भारत ने सर्वाधिक सात बार ये टूर्नामेंट जीता है। रणजी ट्रॉफी 2021-22 मध्य प्रदेश ने मुंबई को हरा करके पहली बार ये टूर्नामेंट जीत लिया। महिला वनडे विश्व कप 2025 भारत में आयोजित होगा। चेन्नई ओपन टेनिस 2022 टूर्नामेंट किसने जीता? लिंडा फोर्तिनोवा ने, चेक रिपब्लिक की हैं। ग्रैंड स्लैम जो प्रतियोगिताएं हैं चारों, यूएस ओपन कार्लोस अल्कराज ने जीता, पुरुष खिलाड़ी हैं स्पेन के। ईगा स्विटेक महिला खिलाड़ी हैं पोलैंड की। इन्होंने महिलाओं एकल में और कार्लोस अल्कराज ने पुरुष एकल में जीता। विंबलडन ओपन नोवाक जोकोविच ने पुरुष एकल में सर्बिया के हैं। वहीं एलेना रिबाकिना ने फीमेल कैटेगरी में कजाकिस्तान की हैं, इन्होंने जीता। फ्रेंच ओपन राफेल नडाल ने चौदहवीं बार फ्रेंच ओपन जीता है, इस बंदे ने, ध्यान रखिएगा, स्पेन के खिलाड़ी हैं। वहीं ईगा स्वियाटेक पोलैंड की महिला खिलाड़ी हैं, इन्होंने जीता। ऑस्ट्रेलियन ओपन पुरुषों में स्पेन के राफेल नडाल ने और एस्ले बार्टी महिलाओं में ऑस्ट्रेलिया की हैं, इन्होंने जीता। डूरंड कप फुटबॉल 2022 बेंगलुरु एफसी ने मुंबई को हराकर जीता। कल्याण चौबे अखिल भारतीय फुटबॉल संघ के अध्यक्ष हैं और पहले खिलाड़ी बने हैं इसके अध्यक्ष बनने वाले। पचहत्तरवां Santosh trophy football tournament Kerala ने पश्चिम बंगाल को हराकर जीता। विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप 2022 अमेरिका के ओरेगन के यूजीन में आयोजित हुआ। रूस और बेलारूस इसमें प्रतिबंधित कर दिए गए युद्ध के कारण। पहला स्थान इसमें पदक तालिका में यूएसए को मिला, तैंतीस पदक जीता। दूसरा स्थान इथियोपिया इथियोपिया को। भारत की बात करें तो 19 वर्षों के बाद भारत ने इसमें कोई पदक जीता है और कुल मिलाकर दूसरा पदक जीता है। कौन सा पदक मिला? रजत पदक, पहली बार रजत पदक जीता नीरज चोपड़ा ने भाला फेंक में। अंजू बॉबी जॉर्ज 2003 में कांस्य जीता था उन्होंने। इसके बाद 19 वर्षों का इंतजार करना पड़ा भारत को। खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2022 चौथा ये संस्करण था, हरियाणा में पंचकुला में खेला गया। पहले स्थान पे पदक तालिका में हरियाणा रहा, दूसरे पे महाराष्ट्र रहा, यूपी जो है बारहवें स्थान पे रहा। खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स 2022 बेंगलुरु में आयोजित हुआ। जैन विश्वविद्यालय पहले स्थान पे, दूसरे पे लवली प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी, तीसरे पे पंजाब विश्वविद्यालय। बाईसवां राष्ट्रमंडल खेल 2022 बर्मिंघम इंग्लैंड में आयोजित हुआ। महिला क्रिकेट को पहली बार इसमें शामिल किया गया।
हालांकि भारतीय महिला क्रिकेट टीम जो है उसने रजत पदक जीता, फाइनल में हार का सामना करना पड़ा। ऑस्ट्रेलिया पहली बार जो है, सॉरी ऑस्ट्रेलिया इसमें पहले स्थान पे रहा, दूसरे पे इंग्लैंड रहा, तीसरे पे कनाडा, चौथे पे भारत रहा। इसमें ध्यान रखिएगा, चौथे पे कौन रहा? भारत रहा। भारत 22 स्वर्ण, 16 रजत और 23 कांस्य के साथ कुल 61 पदक जीतने में कामयाब रहा। पेरिस इन खेलों का शुभंकर था। इस बार ध्यान देने वाली बात है, निशानेबाजी शामिल नहीं था। निशानेबाजी में भारत कम से कम 15 से 20 पदक जीत सकता था। तो इस तरह से अगर देखें, और स्वर्ण जीत सकता था, 15 स्वर्ण कम से कम जीतता। तो इस तरह से भारत पदक तालिका में तीसरे स्थान पे या दूसरे स्थान पे भी आ सकता था। ध्यान रखिएगा कि उद्घाटन समारोह में ध्वजवाहक भारत की तरफ से पीवी सिंधु और मनप्रीत सिंह थे। समापन समारोह में ध्वजवाहक शरद कमल और निखत जरीन थे। थॉमस कप 2022 भारत ने इंडोनेशिया को, जो कि गत चैंपियन था, उसको हराकर पहली बार ये कप जीत लिया। बैडमिंटन जो का सबसे बड़ा कप माना जाता है, और भारत थॉमस कप जीतने वाला छठा देश बन गया। तो केवल छह देशों ने ही थॉमस कप आज तक जीता है। तो ये महत्वपूर्ण current affairs थे, इनको आप कई बार दोहरा लीजिएगा। इनका पीडीएफ आपको हम नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम ग्रुप का लिंक दिया हुआ है, उसमें प्रोवाइड करवा दे रहे हैं। डेली current affairs देखना ना भूलें। UP pcs 2022, R O R O, B O और एल टी ग्रेड अन्य परीक्षाओं के लिए और जीएस की विशेष तैयारी के लिए आप हमसे जुड़ सकते हैं हमारे टेलीग्राम कार्यक्रम से। Nine four five three double seven five zero three nine पे संपर्क करके, व्हाट्सएप करके। हमारे कार्यक्रम प्रीलिम्स और मुख्य परीक्षा दोनों के लिए उपलब्ध हैं। इसके अलावा वैकल्पिक विषय भी लोक प्रशासन, समाजशास्त्र, इतिहास आपको उपलब्ध हैं। बहुत बहुत धन्यवाद। आज है 31 अक्टूबर 2022 और पूरे मंथ के current affairs को आज रिवाइज करेंगे। 31 अक्टूबर को राष्ट्रीय एकता दिवस के रूप में मनाते हैं, सरदार वल्लभ भाई पटेल की जयंती। 31 अक्टूबर 1875 को जन्म हुआ था। इस वर्ष 145वीं जयंती मनाई जा रही है। आपको पता है राष्ट्रीय एकता दिवस का जो मुख्य वेन्यू रहता है, मुख्य स्थल रहता है, जिस तरीके से कर्तव्य पथ, पूर्व में जिसे राजपथ कहा जाता था, वो गणतंत्र दिवस के लिए, वहीं स्वतंत्रता दिवस के लिए लाल किले की पहचान है। इसी तरह राष्ट्रीय एकता दिवस के लिए जो स्टैच्यू ऑफ यूनिटी है वो मुख्य वेन्यू रहता है। तो आठवीं बार मनाया जा रहा है इस बार, 2014 में पहली बार मनाया गया था राष्ट्रीय एकता दिवस के रूप में। इतनी बातें आप याद रखिए। 31 अक्टूबर 1875 को नाडियाड गुजरात में लौह पुरुष का जन्म हुआ था। उत्तर प्रदेश, यहाँ पे केंद्र द्वारा तराई हाथी रिजर्व को मंजूरी मिली है। तो अभी प्रश्न पूछ सकता है किस राज्य में मंजूरी मिली है, तो उत्तर प्रदेश में।
हरियाणा ने पालतू कुत्तों का पंजीकरण अनिवार्य किया है। तो किस राज्य ने हाल ही में पालतू कुत्तों का पंजीकरण अनिवार्य कर दिया है? तो हरियाणा में। एक अक्टूबर को आर वेंकट रमणी भारत के नए महान्यायवादी बनाए गए। आपको पता है कि पूर्व जो महान्यायवादी थे मुकुल रोहतगी, उनको ऑफर किया गया था, लेकिन उन्होंने ठुकरा दिया था अंततः। इसके बाद आर वेंकट रमणी को भारत का महा न्यायवादी नया बनाया गया। संविधान के अनुच्छेद छिहत्तर में महान्यायवादी के बारे में प्रावधान है। आईएसएसएफ राइफल पिस्टल विश्व चैंपियनशिप 2022 सीनियर और जूनियर दोनों ही एक साथ आयोजित हुई थी और एक ही पदक तालिका दोनों के लिए बनाई गई थी, अलग-अलग नहीं बनाई गई थी। कहाँ पर आयोजित हुआ ये? मिस्र की राजधानी काहिरा में। चीन ने सर्वाधिक अट्ठावन पदक, जिसमें 27 गोल्ड, 16 सिल्वर और 15 ब्रॉन्ज थे, हासिल करके पदक तालिका में पहला स्थान बनाया। वहीं भारत दूसरे स्थान पर रहा, कुल 34 पदकों के साथ, जिसमें 12 स्वर्ण, 9 रजत और 13 कांस्य रहे। इसके साथ ही जो पेरिस में ओलंपिक होने वाला है अगला, उसके लिए दो कोटा भी हासिल किया गया भारत के द्वारा। एक रुद्रांश पाटिल को मिला, दूसरा स्वप्निल कुसाले को। तो रुद्रांश जो पाटिल है, 10 मीटर एयर राइफल में स्वर्ण पदक इन्होंने जीता और इसके साथ ओलंपिक कोटा प्राप्त किया। वहीं स्वप्निल कुसाले कोई पदक नहीं जीते व्यक्तिगत प्रतिस्पर्धा में, लेकिन टीम प्रतिस्पर्धा में इन्होंने काफ़ी अच्छा प्रदर्शन किया, इसलिए 50 मीटर राइफल में इनको दूसरा कोटा मिला। तो दोनों का नाम याद रखिएगा, पूछ सकता है किस खेल से संबंधित हैं। जहाज़ों की बात कल हमने की थी। समुद्री क्षमता परिप्रेक्ष्य योजना के अनुसार 2027 तक भारत के पास लगभग 200 जहाज होने चाहिए, ठीक है, अपनी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए, महाशक्ति के रूप में अपने आप को कायम करने के लिए, अपनी सुरक्षा को मजबूत बनाने के लिए। लेकिन वर्तमान में भारत के पास हैं केवल 150 जहाज और पनडुब्बी। तो इस क्षेत्र में काफ़ी तेज़ी से और काफ़ी चपलता से, काफ़ी प्रभावी ढंग से काम करने की आवश्यकता है। ग्लाइफोसेट क्या है, हाल ही में चर्चा में रहा, तो ये एक शाकनाशी है। अवांछित घास और खरपतवारों को हटाने के लिए, नष्ट करने के लिए प्रयोग होता है। भारत में इसका बहुतायत कृषि और वृक्षारोपण में प्रयोग किया जाता रहा है। हाल ही में केंद्र सरकार द्वारा नियंत्रित उपयोग के आदेश इसको दिए गए हैं, सीमित इसके उपयोग को कर दिया गया है। कारण है कई देशों में प्रतिबंधित इसको किया गया है क्योंकि यह कार्सिनोजेनिक कैंसर जैसी गंभीर बीमारी पैदा कर सकता है। अलमित्र एच पटेल बनाम भारत संघ वाद उन्नीस सौ छियानवे, ये वाद क्यों चर्चा में रहा, किससे संबंधित है? तो यह ठोस अपशिष्ट व सीवेज के वैज्ञानिक उपचार और प्रबंधन संबंधी दिशा निर्देश जो सुप्रीम कोर्ट ने दिए थे उससे संबंधित है। उत्सर्जन अंतराल रिपोर्ट 2022, देखिए यहाँ पर बहुत ज़्यादा डिटेल नहीं जाएंगे क्योंकि डेली हम आप लोगों को ये खबरें डिटेल में बताते हैं, तो केवल मुख्य मुख्य बिंदुओं पर चर्चा करेंगे। उत्सर्जन अंतराल रिपोर्ट 2022 संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम द्वारा ये जारी होता है। इस बार तेरहवां इस कड़ी में रिपोर्ट था। शीर्ष सात उत्सर्जक जो विश्व में है, चीन, यूरोपियन यूनियन के 27 देश, भारत, इंडोनेशिया, ब्राजील, रूसी संघ और यूएसए। वैश्विक ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन का 55 प्रतिशत ये अकेले सात देश करते हैं। इन देशों का ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन वर्ष 2021 में पुनः बढ़ गया, जो पूर्व महामारी स्तर अर्थात कोरोना के पहले से भी ज़्यादा हो गया है। इसके अलावा जो अन्य निष्कर्ष है, वर्ष 2020 में औसत प्रति व्यक्ति वैश्विक ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन 6.3 टन थी, अर्थात 6.3 कार्बन डाइऑक्साइड के समतुल्य थी। वहीं भारत काफ़ी नीचे है, अगर औसत देखा जाए मात्र 2.4 प्रति व्यक्ति उत्सर्जन है ग्रीन हाउस गैस का। इसका कारण भी भारत एक बड़ी जनसंख्या वाला देश है, इसमें काफ़ी असमानताएं विद्यमान हैं। वडोदरा गुजरात में प्रधानमंत्री के द्वारा भारतीय वायुसेना के लिए पहली निजी परिवहन विमान परियोजना C two nine five M W की आधारशिला रखी गई। तो ये निजी पहला ऐसा केंद्र होगा जहां पर वायुसेना के लिए परिवहन विमान की का निर्माण किया जाएगा। मालाबार ये क्या है? तो एक स्वर्णकार कंपनी है। C E P A comprehensive comprehensive economic partnership agreement के तहत भारत और यूएई के बीच जो एग्रीमेंट हुआ उसके तहत स्वर्ण आयात करने वाला पहला भारतीय स्वर्णकार बना है। 25 किलो इसने स्वर्ण ईयू सॉरी यूएई से आयात किया है। बोगोर इंडोनेशिया का शहर है, यहाँ पर पहला एशियान भारत स्टार्टअप फेस्टिवल का उद्घाटन हुआ। गरुण क्या है? तो यह नौसैन्य अभ्यास, वायुसैन्य अभ्यास है भारत और फ्रांस के बीच। सातवां संस्करण हाल ही में जोधपुर में आयोजित हुआ। नई दिल्ली, यहाँ पे केंद्रीय मंत्री फग्गन सिंह द्वारा सरस फूड फेस्टिवल 2022 का उद्घाटन किया गया। कहाँ पे? नई दिल्ली में सरस फूड फेस्टिवल। केंद्रीय ग्रामीण विकास मंत्रालय के द्वारा इसका आयोजन किया गया महिला सशक्तिकरण को, जो एसएसजीज हैं उनको बढ़ावा देने के लिए। नोबेल पुरस्कार समारोह से रूस और बेलारूस को पहले ही निष्कासित किया गया था, ईरान को भी प्रतिबंधित कर दिया गया, प्रतिबंधित सॉरी निष्कासित नहीं। जर्मनी मनोरंजन प्रयोजनों के लिए भांग के उपयोग को मंजूरी देने वाला हाल ही में कौन राष्ट्र बना? तो जर्मनी। एनआईए तो आपको पता है राष्ट्रीय जांच एजेंसी विधेयक 2008, इस अधिनियम के द्वारा, इस विधेयक के द्वारा राष्ट्रीय जांच एजेंसी 2009 में एनआईए का गठन हुआ। नई दिल्ली में इसका मुख्यालय है। अभी हाल ही में इसने अपना एक लक्ष्य बताया कि 2024 तक सभी राज्यों में कार्यालय ये खोलेगा, सभी राज्यों में, ताकि आतंकवादी गतिविधियों पर लगाम लगाई जा सके। COP 27 U N F triple C United Nation Framework Convention on Climate Change का जो 27वीं बैठक हो जा रही हो रही है इनके कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज की, मिस्र के शर्म अल शेख में हो रही है। बीसीसीआई जो भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड है, महिला खिलाड़ी को पुरुष खिलाड़ियों के समान वेतन देने की घोषणा हाल ही में की है। ऐश कार्टर, इनका निधन हो गया, कौन है? ये यूएसए के रक्षा मंत्री थे 2015 से 2017 के बीच। 29 अक्टूबर 2022 की जो खबरें थी, WHO विश्व स्वास्थ्य संगठन, इसने विश्व टीबी रिपोर्ट 2022 हाल ही में जारी की। कोविड महामारी में नकारात्मक प्रभाव देखा गया है, ध्यान रखिएगा टीबी नियंत्रण में। दूसरी बात जो इसकी निष्कर्ष थी, 2021 में 10.6 मिलियन नए मामले सामने आए, जो 2020 से 4% अधिक हैं। यूएनएफ ट्रिपल सी ने एनडीसी संश्लेषण रिपोर्ट जारी किया। तो याद रखिएगा बस इतना ही कि एनडीसी संश्लेषण रिपोर्ट हाल ही में किस संस्था ने जारी किया है, तो यूएनएफ ट्रिपल सी ने। सिम्बैक्स क्या है, तो नौसैन्य अभ्यास है, तो भारत और सिंगापुर की सेनाओं का, नौसेनाओं का यह अभ्यास है। अभी हाल ही में विशाखापट्टनम में आयोजित हुआ। ट्विटर, एलन मस्क द्वारा 44 बिलियन डॉलर में ट्विटर का अधिग्रहण कर लिया गया। फिजी की राजधानी आपको पता है सुआ है। फिजी जो है यहाँ पर 12वां विश्व हिंदी सम्मेलन की मेजबानी होगी, अर्थात फिजी 12वें विश्व हिंदी सम्मेलन की मेजबानी फरवरी 2023 में करेगा और ऐसा करने वाला प्रशांत क्षेत्र का पहला देश बन जाएगा। OAG नामक एक संस्था ने एक रिपोर्ट जारी की है, इसके अनुसार दिल्ली हवाई अड्डा दुनिया का 10वां व्यस्ततम हवाई अड्डा बन गया है, जो कि 14वें स्थान पर था पिछले वर्ष। इसके साथ ही दुनिया का सबसे व्यस्ततम हवाई अड्डा, सबसे ज़्यादा व्यस्त हवाई अड्डा कौन सा है, तो हर्ट्सफील्ड जैक्सन अटलांटा हवाई अड्डा यूएसए का। Indian Institute of Geomagnetism Mumbai के वैज्ञानिकों ने एक स्वदेशी ओवरहॉसर मैग्नोमीटर, मैग्नेटोमीटर जो चुंबकीय क्षेत्र चुंबकीय तीव्रता की पहचान करता है, विकसित किया है, जिसे अलीबाग चुंबकीय वेधशाला महाराष्ट्र में जो अलीबाग चुंबकीय वेधशाला है मुंबई में, यहाँ स्थापित किया गया है। ये भारत का पहला स्वदेशी ओवरहॉसर मैग्नोमीटर होगा। शेफाली जुनेजा क्यों चर्चा में रही? संयुक्त राष्ट्र की वायु परिवहन समिति की अध्यक्ष निर्वाचित हो गई हैं। आईसीएओ में भारत का प्रतिनिधित्व करने वाली ये पहली महिला भी हैं। ठीक है, आईसीएओ इसका गठन 1947 में मॉन्ट्रियल कनाडा में इसका मुख्यालय है। ए के गोयल ये आईबीए भारतीय बैंक संघ के पुनः अध्यक्ष बन गए हैं। भारतीय बैंक संघ की स्थापना 1946 में हुई थी, मुंबई में इसका मुख्यालय है। 28 अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय एनिमेशन दिवस मनाया जाता है। जीएम सरसों आनुवांशिक इंजीनियरिंग मूल्यांकन कमेटी ने व्यावसायिक खेती को अनुमति दे दी, किसके? जीएम सरसों के। तो ध्यान रखिएगा, इसके पहले केवल मात्र एक बीटी कपास था जिसको अनुमति मिली थी 2006 में। 16 वर्षों बाद किसी फसल को, जीएम फसल को अनुमति मिली है। ये कौन है? जीएम सरसों। लक्षद्वीप के मिनिकाय थुंडी समुद्री तट और कदमत समुद्री तट को ब्लू फ्लैग प्रमाणन मिल गया है। ब्लू फ्लैग ये तट घोषित कर दिए गए हैं। तो अब कुल भारत में 12 ब्लू फ्लैग प्रमाणन तट हो गए हैं। डेनमार्क स्थित NGO foundation for environmental education के द्वारा विभिन्न मानकों पर पहचान की जाती है, ब्लू फ्लैग प्रमाणन दिया जाता है। मुंबई और दिल्ली यूएनएससी की आतंकवादी रोधी बैठक कहाँ पर हुई? मुंबई और दिल्ली में हुई। नोट करने वाली बात है कि भारत वर्तमान में यूएनएससी के आतंकवाद रोधी कमेटी का अध्यक्ष है। यही कारण है कि भारत में दो शहरों में ये, अर्थात भारत में ये आयोजन हुआ। सूरजकुंड हरियाणा में राज्यों के गृह मंत्रियों तथा डीजीपीज के, जो डीजीपी हैं विभिन्न राज्यों के और विभिन्न जो सशस्त्र बलों के हैं, उनका चिंतन शिविर हाल ही में आयोजित हुआ। मुख्यमंत्रियों ने भी भाग लिया। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री माननीय योगी आदित्यनाथ ने भी इसमें जब भाग लिया है, आपने देखा होगा। गुजरात जल जीवन मिशन के तहत 100 प्रतिशत पाइप्ड कनेक्शन वाला राज्य बन गया। कौन? गुजरात। इसके पहले जो अन्य 100 प्रतिशत पाइप कनेक्शन वाले राज्य हैं, हरियाणा, गोवा, तेलंगाना, दादर नगर नगर हवेली, दमन दीव, पुदुचेरी, अंडमान निकोबार। अभी कौन बन गया नया? गुजरात बन गया। आपको पता है जल जीवन मिशन 2019 में इसकी घोषणा हुई थी, स्टार्ट हुआ था, लॉन्च हुआ था। 2024 तक ये इसको अपने लक्ष्य प्राप्त करने हैं। खांग खुई गुफा, ये मणिपुर में स्थित गुफा है। चर्चा में क्यों रही? क्योंकि पर्यटन पर्पस के लिए चमगादड़ों को बाहर निकाला गया। कौन से चमगादड़? घोड़े की नाल वाले। इनके जो कान हैं वो घोड़े की नाल की तरह दिखाई पड़ते हैं। ट्रिपल आर ये मूवी है। सैटर्न अवार्ड 2022 में सर्वश्रेष्ठ अंतर्राष्ट्रीय फिल्म का पुरस्कार इसने जीता। लॉस एंजल्स यूएसए में ये पुरस्कार दिए गए। इसके साथ ही इसकी दावेदारी मजबूत हो गई किसमें? ऑस्कर अवार्ड्स में। बेस्तु वर्ष, गुजराती नौ वर्ष को बेस्तु वर्ष कहते हैं। 26 अक्टूबर 2022 को मनाया गया। ध्यातव्य है कि विक्रम संवत सत्तावन ईस्वी फिफ्टी सेवन ईस्वी को मनाया जाता है, तो उस अनुसार दो हज़ार उन्यासीवां ये विक्रम संवत वाला वर्ष है। ठीक है। ईमानदारी की दुकान या हॉनेस्टी शॉप हाल ही में काफ़ी चर्चा में रही। एर्नाकुलम एर्नाकुलम केरल में स्कूली छात्रों के लिए शुरू की गई एक पहल है। तो इस पहल में क्या होगा, एक दुकान होगी, खाली दुकान, कोई इसमें दुकानदार नहीं होगा। बच्चों को जाकर के वहाँ से सामान लेना है, उसका जो प्राइस है वो रख देना है। इस तरह से इसको हॉनेस्टी शॉप नाम दिया गया, ईमानदारी की जो प्रवृत्ति है उसको बढ़ा बढ़ाने के लिए, उसको डेवलप करने के लिए। समृद्धि 2022-23 ये दिल्ली के उपराज्यपाल के द्वारा शुरू संपत्ति कर माफी योजना है। क्या नाम है? समृद्धि 2022-23। युवराज सिंह भारत में दिसंबर 2022 में होने जा रहे तीसरे नेत्रहीनों के टी ट्वेंटी विश्व कप के ब्रांड एम्बेसडर बनाए गए हैं। 24 अक्टूबर 2022 को विश्व पोलियो दिवस के रूप में मनाया गया, जिसकी थीम क्या थी? A healthier future for mothers and children.
कुंजप ये क्या है? तो ये केरल द्वारा या केरल की राज्य सरकार द्वारा बच्चों के खिलाफ साइबर अपराध रोकने के लिए जारी किया गया एक पोर्टल है। From dependence to self reliance ये पुस्तक है विमल जालान की, जो कि पूर्व आरबीआई गवर्नर है। The Corbett papers ये भी पुस्तक है, इसको अक्षय शाह व स्टीफन अल्टर ने लिखा है। जम्मू कश्मीर, जम्मू में जलवायु परिवर्तन पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन हाल ही में आयोजित किया गया। डर्टी बम अभी हाल ही में चर्चा में रहा। ये पारंपरिक और रेडियोधर्मी मिश्रण होता है, जो कि जो पारंपरिक हथियार हैं, पारंपरिक बम है, उससे ज़्यादा प्रदूषण और उससे घातक माना जाता है। इसके बारे में हमने पूरी चर्चा की थी जिस दिन का ये वीडियो था। सितारंग ये चक्रवात है, बांग्लादेश में ये चक्रवात सबसे पहले आया, बंगाल की खाड़ी में उत्पन्न हुआ। उड़ीसा, पश्चिम बंगाल और उत्तर पूर्वी भारत इससे प्रभावित रहे। थाईलैंड द्वारा ये सितारंग नाम दिया गया था। टाइगर ट्रंप क्या है? तो भारत और यूएसए की मानवीय सहायता अभ्यास है, विशाखापट्टनम में आयोजित हुई। अमन सहरावत अंडर 23 कुश्ती चैंपियनशिप, जो विश्व कुश्ती चैंपियंस थी चैंपियनशिप हुई, इसमें स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले भारतीय बने। क्या नाम है? अमन सहरावत। म्यांमार को फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स ने ब्लैक लिस्ट में शामिल कर लिया, तो अब ये ब्लैक लिस्ट में शामिल तीसरा देश बन गया है उत्तर कोरिया और ईरान के बाद। क्या? म्यांमार। अभी हाल ही में पाकिस्तान को भी ग्रे लिस्ट से बाहर कर दिया गया था। फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स, इसका मुख्यालय पेरिस फ्रांस में है। उन्नीस सौ नवासी में जी सेवन की पहल पर इसकी स्थापना हुई थी। शुरुआत में मनी लॉन्ड्रिंग के अगेंस्ट काम करता था, लेकिन जब अमेरिका में परमाणु हमला होता है तो आतंकवाद भी इसका एक मुख्य केंद्र बन जाता है। Pather Panchali international federation of film critics द्वारा अब तक की सर्वश्रेष्ठ भारतीय फिल्म इसको घोषित किया गया है। 1955 में ये रिलीज हुई थी मूवी। इसके निर्माता सत्यजीत रे थे। सत्यजीत रे को उन्नीस सौ बानवे में भारत रत्न दिया गया है। 24 अक्टूबर 2022 संयुक्त राष्ट्र दिवस के रूप में 24 अक्टूबर को मनाया जाता है, क्योंकि 24 अक्टूबर 1945 को संयुक्त राष्ट्र की स्थापना हुई थी। इसकी थीम इस बार क्या थी दिवस की? Building back together for peace and prosperity. L M V three launch vehicle mark three अभी हाल ही में इसरो द्वारा अपने इस सबसे भारी रॉकेट लॉन्च व्हीकल का सफलतापूर्वक लॉन्चिंग किया गया पाँच हज़ार सात सौ छियानवे किलोग्राम के पेलोड के साथ। इसमें 36 यूनाइटेड किंगडम के उपग्रहों को एल ई ओ में लोअर अर्थ ऑर्बिट में स्थापित किया गया। ये इसरो का अर्थात एल एम वी थ्री का जो सर्वाधिक सबसे भारी रॉकेट है, लॉन्चर है, पहला वाणिज्यिक प्रक्षेपण भी था। इसको जब इसरो स्वदेशी कोई प्रक्षेपण करता है, राष्ट्रीय या राजकीय प्रक्षेपण करता है, तब एल एम वी थ्री का नाम क्या होता है? G S L V mark three.
जियोर्जियो मेलोनी इटली की पहली महिला प्रधानमंत्री बनी है। क्या नाम है? जियोर्जियो मेलोनी। तेईस अक्टूबर को सातवां आयुर्वेद दिवस मनाया गया। थीम क्या थी? हर दिन हर घर आयुर्वेद। दिल्ली में red light on car off अभियान शुरू किया गया। शी जिनपिंग तीसरी बार चीन के राष्ट्रपति बने। कौन? Xi Jinping. अयोध्या में दीपोत्सव पर पंद्रह लाख छिहत्तर हजार दिए जलाए गए। सितरंग चक्रवात है, बांग्लादेश में आया है। ऋषि सुनक भारतीय मूल के पहले व्यक्ति हैं जो ब्रिटेन के प्रधानमंत्री बने। भूत कोला, ये कांतारा फिल्म में इसका प्रदर्शन हुआ है। ये एक प्रकार का उत्सव है। भू, भूत कोला एक परंपरा है। कर्नाटक में प्रचलित विशेष अनुष्ठान के रूप में इसकी पहचान होती है। यक्षगान जो कि कर्नाटक का लोक रंगमंच है, इस पर भी इसका प्रभाव देखा जाता है। हाल ही में चर्चा में रहा, पूछा जा सकता है। ग्रीन पटाखे, चंडीगढ़ ने ग्रीन पटाखों के उपयोग को हाल ही में अनुमति दी है। ग्रीन पटाखे पारंपरिक पटाखों से 30% तक कम वायु प्रदूषित करते हैं। प्रश्न आ चुका है, उसमें लिखा था कि शून्य प्रदूषण होता है, वो गलत है। ग्रीन पटाखे प्रदूषण फैलाते हैं, लेकिन जो पारंपरिक पटाखे हैं उनसे 30% तक कम प्रदूषण करते हैं। इसमें बेरियम नाइट्रेट जैसे हानिकारक तत्व नहीं होते हैं। सी एस I R द्वारा तीन प्रकार के ग्रीन पटाखों का विकास किया गया है। इनका नाम याद रखना है, श्वास, स्टार और सफल। श्वास सेफ वाटर रिलीजर जिसमें भाप का प्रयोग होता है, स्टार जिसमें थर्माइट का प्रयोग होता है, सेफ थर्माइट क्रैकर इसका फुल फॉर्म है, और सफल सेफ मिनिमल एल्युमिनियम, कम मात्रा में एल्युमिनियम का प्रयोग इसमें होता है। टी वन वन थ्री क्या है? रणथंभौर टाइगर रिजर्व का एक बाघ है जिसे सरिस्का बाघ अभ्यारण्य में स्थानांतरित किया गया। डीबीयू डिजिटल बैंक यूनिट्स, अभी हाल ही में प्रधानमंत्री ने 75 डिजिटल बैंक इकाइयां राष्ट्र को समर्पित की। बजट 2022-23 में ही इसकी घोषणा की गई थी। जो डिजिटल बैंकिंग यूनिट्स है, डिजिटल जो पेमेंट्स है उसको बढ़ावा देने वाली इकाइयाँ होती हैं, डिजिटल सुरक्षा के क्षेत्र में काम करने वाली इकाइयाँ होती हैं। इसमें RBI, reserve bank of India, भारतीय बैंक संघ और बैंक, जिस बैंक का ये डिजिटल बैंक यूनिट होता है, ये इस ये बैंक जो है उसमें प्रतिभागी होता है। तो तीन प्रतिभागी होते हैं किसी भी डिजिटल बैंकिंग यूनिट में। बहुआयामी गरीबी सूचकांक 2022 हाल ही में यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम और ओपीएचआई द्वारा जारी किए गए। 2010 से ही यह सूचकांक जारी किया जाता है। शीर्षक इस बार का क्या था? Unpacking deprivation bundles to reduce MPR multi जो डायमेंशनल पॉवर्टी रिपोर्ट है, ये इसका फुल फॉर्म है।
परिणाम निष्कर्ष क्या क्या रहे? दुनिया भर में एक दशमलव दो अरब लोग बहुआयामी गरीब हैं। सबसे ज़्यादा संख्या में अगर बहुआयामी गरीब हैं तो भारत में है, दूसरे स्थान पर नाइजीरिया है। बच्चों में गरीबी तेज़ी से कम हुई है, ये निष्कर्ष में सामने आया है कि विश्व में सबसे ज़्यादा तेज़ी से किसमें गरीबी कम हुई तो बच्चों में। 2005 से 2020 में अर्थात इन 15 वर्षों में गरीबी पचपन दशमलव एक परसेंट से घट करके सोलह दशमलव चार परसेंट रह गई है। लगभग इक्कीस दशमलव दो प्रतिशत गरीब ग्रामीण क्षेत्रों से आते हैं, वहीं पाँच दशमलव पाँच प्रतिशत शहरों में रहते हैं। भारत में गरीबों की संख्या में 2005 से 2020 अर्थात 15 वर्षों में 415 मिलियन की गिरावट आई है। इकतालीस दशमलव पाँच करोड़ लोग गरीबी गरीबी से बाहर निकले हैं। मेडेन फार्मा लिमिटेड भारतीय फार्मा कंपनी है। अभी हाल ही में चर्चा में रही जब दूषित कफ सिरप जो इसने गाम्बिया में निर्यात किया था, उसके सेवन से गाम्बिया में काफ़ी मौतें हो गई। डब्ल्यू एच ओ द्वारा इस पर गहन जांच की जा रही है। विदेशी मुद्रा भंडार भारत का आपको पता है कि आरबीआई के कुछ बाजार गतिविधियों के कारण जरूरत जरूरत के अनुसार बाजार गतिविधियां उसने की और काफ़ी घट गया था। सितंबर 2022 में 530 अरब डॉलर तक पहुंच गया, जबकि सितंबर 2021 में अगर देखा जाए तो छः छः सौ बयालीस अरब डॉलर, एक वर्ष पहले 642 अरब डॉलर तक पहुंच गया था। Hyderabad international association of horticulture producers के वर्ल्ड ग्रीन सिटी अवार्ड समारोह 2022 जो कि जेजू दक्षिण कोरिया में आयोजित हुआ, हैदराबाद को वर्ल्ड ग्रीन सिटी अवार्ड 2022 अ, इसने हैदराबाद ने जीता। तो वर्ल्ड ग्रीन सिटी अवार्ड 2022 किसको मिला? हैदराबाद को। मुख्यमंत्री अमृतम, ये आयुष्मान भारत के अंतर्गत गुजरात सरकार की योजना है। इसमें आयुष्मान कार्ड वितरित वितरित किया जाएगा लोगों को। गूगल भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग द्वारा 1338 करोड़ रुपए का जुर्माना गूगल पे लगाया गया। अभी हाल ही में दोबारा गूगल पे जुर्माना लगाया गया है। मोटा मेटावर्स, ये इंटरपोल के द्वारा नब्बेवीं महासभा जो नई दिल्ली में आयोजित हुई उसमें मेटावर्स लॉन्च किया गया। डब्ल्यू ई एफ के साथ साझेदारी में पहला मेटावर्स लॉन्च किया गया। इसमें वैश्विक साझेदारी, वैश्विक भागीदारी जो पुलिस के बीच है वो बढ़ावा इसको दिया जाएगा। वैश्विक जो कानून है उनकी समीक्षा की जाएगी और प्रयास किया जाएगा कि जो वैश्विक मुद्दे हैं जिस पे इंटरपोल काम करता है उन कानूनों का एकीकरण किया जाए, उसमें समानता लाई जाए। लिज ट्रस ब्रिटेन की प्रधानमंत्री थी, उन्होंने इस्तीफा दे दिया था।
अब तक की सबसे न्यूनतम अवधि अर्थात 45 दिन तक रहने वाली प्रधानमंत्री ये बनी हैं। शिव नादर, हुरून रिपोर्ट के अनुसार एचसीएल के ये संस्थापक जो हैं शिव नादर, इनको भारत के सबसे उदार या सबसे दानी व्यक्ति के रूप में इनको घोषित किया गया है। आईआईटी मद्रास राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा पुरस्कार 2021 और 2022 किसको मिला? आईआईटी मद्रास को। पुनीत राजकुमार अभिनेता थे, मृत्यु हो गई थी, मरणोपरांत इनको कर्नाटक रत्न पुरस्कार दिया गया। असम आठ जिलों में अफस्पा का असम ने विस्तार किया। पूछ सकता है किस राज्य ने हाल ही में आठ जिलों में अफस्पा का विस्तार किया, तो असम ने। वहीं पश्चिमी कार्बी आंगलांग से असम ने अफस्पा को हटाने का भी फैसला किया। निहोंशु ये एक मादक पेय है जिसको जापान द्वारा जीआई टैग देने की मांग की गई है। 21 अक्टूबर को पुलिस स्मृति दिवस के रूप में मनाया जाता है। 21 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को सीआरपीएफ के जवानों की भारत तिब्बत सीमा पर कुर्बानी की याद में इस दिवस को मनाया जाता है। डीपी मनु जेवलिन थ्रोअर हैं भारत के, इन्होंने नेशनल ओपन एथलेटिक चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीता। इंडिया गेट ये एक बासमती चावल का ब्रांड है, इसको विश्व का नंबर वन बासमती चावल ब्रांड घोषित किया गया है। एच टी टी फोर्टी ये एच एल का स्वदेशी ट्रेनर विमान है, प्रधानमंत्री के द्वारा इसका अनावरण हाल ही में किया गया है। मल्लिकार्जुन खड़गे हाल ही में कांग्रेस के नए अध्यक्ष बनाए गए हैं। Gujarat national maritime heritage complex खोला जा रहा है गुजरात में, कहाँ पे? लोथल में, जो कि हड़प्पा सभ्यता का ये गोदी बाड़ा था, बंदरगाह था। गुजरात प्रधानमंत्री द्वारा मिशन स्कूल फॉर एक्सीलेंस का शुभारंभ कहाँ किया गया? गुजरात में। पुणे में ओमिक्रॉन का सब वेरिएंट बी क्यू पॉइंट वन का पहला मामला सामने आया। यूएसए भारत को 307 पुरावशेष हाल ही में किसने लौटाया? यूएसए ने। दिशा हवाई क्षेत्र या दीसा हवाई क्षेत्र कहाँ पर है? गुजरात में। प्रधानमंत्री के द्वारा इसकी आधारशिला हाल ही में रखी गई। मुंबई वर्ल्ड स्पाइस कांग्रेस का चौदहवां संस्करण कहाँ आयोजित हुआ? मुंबई, महाराष्ट्र में। संगरूर पंजाब का शहर है, यहाँ पे पराली जलाने को कम करने के लिए प्रोजेक्ट वायु अमृत लॉन्च किया गया। माइकल लिनो ये विश्व बैंक द्वारा सिंधु जल संधि आर्बिट्रेशन के अध्यक्ष इनको नियुक्त किया गया। प्रधानमंत्री भारतीय जन उर्वरक योजना का शुभारंभ प्रधानमंत्री के द्वारा किया गया। इसका नारा है एक राष्ट्र एक उर्वरक। 17 अक्टूबर 2022 को प्रधानमंत्री के जन्मदिन पे इसका शुभारंभ किया गया। सभी, सॉरी, 17 सितंबर को उनका जन्मदिन होता है। ये भारतीय प्रधानमंत्री के द्वारा 17 अक्टूबर 2022 को शुरू शुरू किया गया। सभी कंपनियां एक ही ब्रांड नाम भारत के तहत इसमें उर्वरक का विपणन करेंगी। कोफ माउ ये central organisation for modernisation of workshops भारतीय रेलवे की एक कंपनी है। उन्नीस सौ उन्यासी नई दिल्ली में इसका मुख्यालय था। उन्नीस सौ उन्यासी को स्थापना हुई थी। भारतीय रेलवे के द्वारा इसको बंद करने की घोषणा हाल ही में की गई है। UIDAI 28 जनवरी 2009 को इसकी स्थापना हुई थी। नई दिल्ली में इसका मुख्यालय है। D P R D A R P G अर्थात प्रशासनिक सुधार व लोक शिकायत विभाग, जिसकी स्थापना 1 अगस्त 1970 को हुई थी, नई दिल्ली में मुख्यालय है। इसके द्वारा जारी शिकायत निवारण सूचकांक में UIDAI को शीर्ष स्थान पर रखा गया है। अर्थात UIDAI शिकायत निवारण बहुत ही अच्छे तरीके से कर रहा है, सबसे अच्छे तरीके से कर रहा है, ये घोषित किया गया DARPG के द्वारा। तो UIDAI unique identification authority of India, ध्यान रखिएगा 12 अंकों का जो आधार कार्ड है यही जारी करता है। 20 अक्टूबर 2022 विश्व सांख्यिकी दिवस के रूप में मनाया गया। प्रत्येक पाँच वर्ष में ये, सॉरी, 20 अक्टूबर को विश्व सांख्यिकी दिवस के रूप में मनाया जाता है। प्रत्येक पाँच वर्ष में इस दिवस को मनाते हैं। पहली बार 2010 मनाया गया था, दूसरी बार इसको 2015 में मनाया गया, तीसरी बार 2020 में, अब चौथी बार 2025 में मनाया जाएगा। लेकिन 20 अक्टूबर जिक्र था तो इसलिए हमने आपको बता दिया। राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस उल्लेखनीय है कि प्रतिवर्ष 29 जून को मनाया जाता है। तो राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस प्रतिवर्ष 29 जून को, विश्व सांख्यिकी दिवस प्रत्येक पाँच वर्ष में मनाया जाता है। पहली बार 2010 मनाया गया था। ISA अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन, इसकी पांचवी महासभा नई दिल्ली में आयोजित हुई। अध्यक्ष कौन है? आर के सिंह भारत के। सह अध्यक्ष किसोला जोचारोपोलू फ्रांस के हैं। ध्यान रखिएगा कि भारत और फ्रांस पुनः इस सम्मेलन में अध्यक्ष और सह अध्यक्ष के रूप में निर्वाचित हुए। Durgavati tiger reserve Panna tiger reserve का एक भाग है। नए बाघ अभ्यारण्य के रूप में इसको मध्य प्रदेश सरकार ने मंजूरी दी है। दुबई 22वां विश्व ब्लॉकचेन शिखर सम्मेलन 2022 ये दुबई में आयोजित हुआ। अगला जो आयोजित होगा बैंकॉक में आयोजित होगा 2022 दिसंबर में। गांधीनगर यहाँ बारहवां डिफेंस एक्सपो आरंभ हुआ है। इसकी थीम पाथ टू प्राइड रही। बारबरा मेटकॉफ एएमयू द्वारा अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी द्वारा सर सैयद उत्कृष्टता पुरस्कार 2022 इनको प्रदान किया गया। खुलना ये बांग्लादेश में स्थित है। यहाँ पर वैश्विक युवा जलवायु शिखर सम्मेलन 2022 का आयोजन हुआ।
भविष्य यह क्या है? तो सरकार द्वारा जारी एक पोर्टल है, किसके लिए? पेंशन भोगियों के लिए एकीकृत पोर्टल है। संगरूर पंजाब का शहर है। यहाँ केंद्रीय मंत्री हरदीप सिंह पुरी द्वारा एशिया के सबसे बड़े कंप्रेस्ड बायोगैस संयंत्र का उद्घाटन, सीबीजी का उद्घाटन हुआ। डोनारुम्मा गुकेश ये मैग्नस कार्लसन को हराने वाले सबसे कम उम्र के भारतीय बन गए हैं, 16 वर्ष के मात्र हैं। बॉब डायलॉग या the philosophy of modern song, इन्होंने इसकी रचना की। क्या नाम है इसका? Bob Dylan. The philosophy of modern song नामक पुस्तक की रचना इन्होंने की। शेहान करुणातिलक ये श्रीलंका के लेखक हैं। इनको the seven moons of Maali Almeida इसके लिए 2022 के लिए बुकर पुरस्कार प्रदान किया गया। उड़ीसा, यहाँ संविदा भर्ती को किस राज्य ने हाल ही में समाप्त कर दिया? तो उड़ीसा सरकार ने जो संविदा कर्मी थे उनको परमानेंट करने की घोषणा की। गरीबी, अभी आपको पता है गरीबी संबंधित आंकड़े संयुक्त राष्ट्र द्वारा जो बहुआयामी गरीबी सूचकांक आया उसके अनुसार 2005 से 2019 के बीच भारत में गरीबों की संख्या 415 मिलियन घट गई है। रोजर बिन्नी बीसीसीआई के 36वें अध्यक्ष बन गए हैं। उल्फ क्रिस्टरसन स्वीडन के नए प्रधानमंत्री बने हैं। स्टीड फास्ट नून ये बेल्जियम में नाटो के 30 में से 14 सदस्यों का वार्षिक परमाणु अभ्यास है। क्या नाम है इसका? Steadfast noon. Doctor Dilip Mahalanobis ये ओरल रिहाइड्रेशन थेरेपी ORS चिकित्सा का विकास इन्होंने किया था, इसके जनक थे। हाल ही में इनका निधन हो गया। एंटोनियो गुटेरेस संयुक्त राष्ट्र के महासचिव हैं, 18 से 20 अक्टूबर के दौरान भारत दौरे पर रहे। सौरभ गांगुली बंधन बैंक के ब्रांड एम्बेसडर बन गए। स्थापना बंधन बैंक की 2015 में हुई थी, हेडक्वार्टर कोलकाता में है। संस्थापक कौन है बंधन बैंक के? चंद्रशेखर घोष। गुजरात के राजकोट में 3 दिवसीय इंडियन अर्बन हाउसिंग कॉन्क्लेव का आयोजन किया गया। C R I I I O for good ये आईसीसी द्वारा यूएन आईसीईएफ अर्थात यूनिसेफ का महिलाओं तथा लड़कियों को सशक्त बनाने के लिए साझेदारी की गई है आईसीसी और यूनिसेफ के द्वारा। इसमें आईसीसी क्रिकेट आयोजनों के माध्यम से महिलाओं को सशक्तिकरण को बढ़ावा देगी। भुवनेश्वर रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव के द्वारा भुवनेश्वर उड़ीसा की राजधानी में भुवनेश्वर रेलवे स्टेशन पर भारत के पहले एल्यूमिनियम फ्रेट रैक का उद्घाटन किया गया। नई दिल्ली में इंटरपोल अंतर्राष्ट्रीय आपराधिक पुलिस संगठन की 90वीं महासभा का आयोजन हुआ। ध्यान रखिएगा, इसके पहले भारत ने उन्नीस सौ सत्तानवे में इंटरपोल की अध्यक्षता की थी, इंटरपोल का की मेजबानी की थी इसके महासभा की।
भारत उन्नीस सौ उनचास में इंटरपोल का सदस्य बना था। इंटरपोल की जो स्थापना हुई थी 1923 में हुई थी। लियोन फ्रांस में इसका मुख्यालय है। यूएन का ये विशिष्ट निकाय है, यूएन से जुड़ी संस्था है। मेघालय, मेघा कयाक या कयाक महोत्सव का आयोजन मेघालय में हुआ। इसका ये पांचवां संस्करण था। प्रधानमंत्री किसान सम्मान सम्मेलन 2022 का आयोजन कहाँ हुआ? नई दिल्ली में हुआ। गोवा में नौवें विश्व आयुर्वेद कांग्रेस व आरोग्य एक्सपो का आयोजन हुआ। कहाँ? गोवा में। आईआईएससी बेंगलुरु का क्यों चर्चा में रहा? द जो संस्था है इसके द्वारा विश्व यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2023 में भारत की तरफ से शीर्ष पर है। ये टॉप ती, 300 जो इंस्टीट्यूशंस हैं इस रैंकिंग में, इसमें एकमात्र भारतीय संस्थान है। भारत के कुल 75 संस्थानों को हजार से भी ज़्यादा जो संस्थानों की ये रैंकिंग है इसमें स्थान मिला हुआ है, लेकिन सब निचले हैं। 300 में भी अगर देखिए तो एकमात्र भारतीय संस्थान आईआईएससी बेंगलुरु है। ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय पहले स्थान पे है, दूसरे पे हार्वर्ड विश्वविद्यालय है और तीसरे पे कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय है। विश्व खाद्य दिवस 16 अक्टूबर को मनाया जाता है। 1981 से प्रतिवर्ष इसको मनाया जा रहा है। 16 अक्टूबर 1945 को संयुक्त राष्ट्र के द्वारा एफएओ खाद्य एवं कृषि संगठन की स्थापना हुई थी। इसके उपलक्ष्य में ही विश्व खाद्य दिवस के रूप में मनाया जाता है। एफएओ का मुख्यालय कहाँ है? रोम में है। नोट करने वाली बात है कि 7 जून को विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस के रूप में मनाया जाता है, तो दोनों में अंतर करिएगा। 2022 की जो विश्व खाद्य दिवस की थीम है वो है लीव नो वन बिहाइंड, कोई पीछे न छूटे। सितंबर दो हजार, सितंबर उन्नीस सौ तिरानवे में शिकागो धर्म संसद में 11 से 27 सितंबर के दौरान स्वामी विवेकानंद ने 6 बार संबोधित किया था, जिसमें चौथे संबोधन में उन्होंने कहा था कि पूरब की दुनिया की सबसे बड़ी जरूरत धर्म नहीं बल्कि रोटी है। भूख से मरती जनता को धर्म का उपदेश देना उसका अपमान है। वैश्विक भुखमरी सूचकांक 2022 हाल ही में जारी हुआ, जिसमें भारत को 121 देशों में एक से एक सौ सातवें स्थान पर रखा गया है, गंभीर की श्रेणी में रखा गया है। भारत का स्कोर 29.1 था। इसमें 2021 में भारत 116 देशों में 101वें पायदान पे था, तो 6 स्थान लुढ़क गया है इसमें। ध्यान रखिएगा, वैश्विक भुखमरी सूचकांक को अब कंसर्न वर्ल्ड वाइड आयरलैंड की संस्था है और वेल्ट हैंगर हेल्प जो कि जर्मनी की संस्था है जारी करती है। 0 सबसे अच्छा स्कोर माना जाता है, 100 सबसे खराब स्कोर माना जाता है। 4 संकेतकों के आधार पर यह सूचकांक जारी होता है: अल्पपोषण, चाइल्ड वेस्टिंग, चाइल्ड स्टंटिंग और बाल मृत्यु दर।
ये एक वार्षिक रिपोर्ट है, लेकिन पाँच वर्षों के आंकड़ों पर आधारित रहता है। 2022 में अन्य जो महत्वपूर्ण बातें हैं, वैश्विक स्कोर 18.2 रहा, जो कि बताता है कि विश्व मध्यम स्तर से गुजर रहा है भूख के। 2014 में 19.1 के स्तर से ये घटा है। पहले स्थान पे बेलारूस है, पहले स्थान पे कोई नहीं, शीर्ष पे कह सकते हैं कि शीर्ष पे 18 देश हैं। बेलारूस, बोस्निया, हर्जेगोविना, चिली, चीन, क्रोएशिया जैसे देश इसमें सम्मिलित हैं। चौठवें, चौसठवें स्थान पे श्रीलंका है, जो भारत के सीमावर्ती देश हैं, उसमें श्रीलंका, नेपाल, बांग्लादेश, पाकिस्तान और म्यांमार भारत से ऊपर हैं। रैंकिंग क्रमशः श्रीलंका की चौसठ, नेपाल की इक्यासवीं, बांग्लादेश की चौरासी, पाकिस्तान की निन्यानवे है और इकहत्तरवीं है म्यांमार की। अफगानिस्तान एकमात्र सीमावर्ती देश है भारत का, जो कि रैंकिंग में भारत से बुरी स्थिति में है, एक सौ नौवें स्थान पे है। वहीं पूरे रैंकिंग में सबसे निचले पायदान पे सोमालिया है। सत्रह अक्टूबर को गरीबी उन्मूलन के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस के रूप में मनाया जाता है। यूएनजीए संयुक्त राष्ट्र की महासभा के द्वारा उन्नीस सौ बानवे में इसको मनाने की घोषणा की गई थी। इसकी थीम क्या है 2022 की? Dignity for all in practice. Bharat महिला एशिया कप 2022 में श्रीलंका को हराकर इसने सातवां खिताब जीत लिया। महिला एशिया कप ध्यान रखिएगा, ये बांग्लादेश में आयोजित हुआ था। रेणुका सिंह को प्लेयर ऑफ द मैच घोषित किया गया था। अब्दुल लतीफ़ राशिद इराक के नए राष्ट्रपति बने हैं। कौन? अब्दुल लतीफ़ राशिद। परम कामरूप ये आईआईटी गुवाहाटी में राष्ट्रपति के द्वारा सुपर कंप्यूटर सुविधा स्थापित की गई है। परम कामरूप ये पूर्वोत्तर क्षेत्र का एकमात्र सुपर कंप्यूटर है। डब्ल्यू डब्ल्यू एफ ये लिविंग प्लेनेट रिपोर्ट हाल ही में वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड के द्वारा, फंड फॉर नेचर के द्वारा जारी हुआ। एक द्विवार्षिक रिपोर्ट है। डब्ल्यू डब्ल्यू एफ एक अंत अंतरराज्यीय गैर सरकारी संगठन है, एनजीओ है। 1961 में इसकी स्थापना हुई थी। इस रिपोर्ट में जो 2022 में जारी हुई है, 1970 से 2018 के मध्य वन्यजीव आबादी जो कि निगरानी की जाने वाली होती हैं, उनमें उनहत्तर प्रतिशत की भारी गिरावट आई है, इसका जिक्र किया है। इसके अलावा मीठे पानी की आबादी में तिरासी प्रतिशत, अफ्रीका में छाछठ प्रतिशत और एशिया प्रशांत में पचपन प्रतिशत गिरावट आई है वन्य जीव आबादी में। इंदौर सत्रहवां प्रवासी भारतीय दिवस सम्मेलन कहाँ आयोजित होगा? होगा इंदौर में, ठीक है, जनवरी 2023 में। पहला कहाँ हुआ था? 2003 में नई दिल्ली में। सोलहवां कहाँ हुआ था? इसके पहले वाला जनवरी 2019 में वाराणसी में हुआ था। तब से अभी तक इसका आयोजन नहीं हुआ है। माँ भारती के सपूत तीनों सेनाओं के शहीदों के परिवारों के लिए सहायता देने के लिए वेबसाइट रक्षा मंत्री ने हाल ही में लॉन्च किया है। हनोई वियतनाम की राजधानी है।
पूर्वी एशिया शिखर सम्मेलन हाल ही में आयोजित हुआ। यहाँ शिक्षा मंत्रियों की बैठक में भारत ने भी भाग लिया। वाडा एथलीट जैविक पासपोर्ट संगोष्ठी कहाँ आयोजित हुई? नई दिल्ली में। मेघालय पहली बार मानसिक स्वास्थ्य व सामाजिक देखभाल नीति की घोषणा किसने की अभी हाल ही में? मेघालय सर। चौदह अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय मानक दिवस वर्ल्ड स्टैंडर्ड्स डे के रूप में मनाया जाता है। आईएसएसएफ विश्व चैंपियनशिप ये ऑसीजेक क्रोएशिया में संपन्न हुए। इटली पहले स्थान पे, दूसरे पे ब्रिटेन, तीसरे पे यूएसए रहा। भारत एक स्वर्ण, एक रजत और दो कांस्य, कुल चार पदकों के साथ पाँचवें स्थान पर रहा इस टूर्नामेंट में। छत्तीसवें राष्ट्रीय खेल गुजरात में हाल ही में संपन्न हुए। इसमें सर्वश्रेष्ठ पहला स्थान, दूसरा स्थान महाराष्ट्र को मिला। हर्षिका रामचंद्रन सर्वश्रेष्ठ महिला खिलाड़ी, साजन प्रकाश सर्वश्रेष्ठ पुरुष खिलाड़ी, दोनों तैराक हैं, चुने गए। पैंतीसवां इसके पहले जो आयोजन हुआ था राष्ट्रीय खेल का केरल में हुआ था 2015 में। सैंतीसवां जो 2023 में होगा गोवा में होगा। पीएम डिवाइन योजना, प्रधानमंत्री development initiative in north east, पूर्वोत्तर क्षेत्र के विकास के लिए योजना है। इसका, इसकी घोषणा बजट 2022-23 में हुई थी। 2022 से 2026 तक की अवधि के लिए चार वर्षों के लिए छाछठ सौ करोड़ रुपए इसमें खर्च किए जाएंगे। कुआफू वन, चीन ने अपनी पहली सौर वेधशाला लॉन्च की है, इसका नाम क्या है? कुआफू वन। स्लेंडर लॉरिस, जिसको पतला लॉरिस भी कहते हैं, भारत का पहला स्लेंडर लॉरिस अभ्यारण्य तमिलनाडु में करूर और डिंडीगुल जिलों में कडावूर अभ्यारण्य में खोला जा रहा है। ठीक है, स्लेंडर लॉरिस को वन्यजीव अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर अनुसूची वन में संरक्षित किया गया है। धारा छाछठ है जो कि हाल ही में चर्चा में रही, सूचना प्रौद्योगिकी की अधिनियम की धारा है, जिसको कुछ समय पहले सुप्रीम कोर्ट ने असंवैधानिक घोषित कर दिया था, लेकिन फिर भी राज्य इसके आधार पर तमाम केस कर रहे थे। तो सुप्रीम कोर्ट के द्वारा कड़ाई से ये कहा गया कि जितनी कार्रवाइयां छाछठ ए के तहत चल रही हैं वो असंवैधानिक है, इसलिए तुरंत इस पर रोक लगाई जाए। साल्ट प्रोजेक्ट विश्व बैंक के द्वारा राज्य की शिक्षा प्रणाली में बदलाव के लिए ये लॉन्च किया गया है साल्ट प्रोजेक्ट। यहाँ पे आंध्र प्रदेश लिखा नहीं है, किस राज्य में पूछेगा तो आंध्र प्रदेश में, ठीक है, ये हम लिख कर आपको दे देंगे। तो आंध्र प्रदेश में राज्य की जो शिक्षा प्रणाली है उसमें बदलाव के लिए लोन ढाई सौ अरब डॉलर का, मिलियन डॉलर का लोन ये दिया, दे रहा है विश्व बैंक इस प्रोजेक्ट के लिए। इंटरपोल जो इंटरनेशनल क्रिमिनल पुलिस ऑर्गेनाइजेशन है, हाल ही में चर्चा में रहा।
सीबीआई जो भारत की संस्था है वो प्रतिनिधि संस्था है इंटरपोल में। क्यों चर्चा में रहा? तो भारत द्वारा खालिस्तानी आतंकी गुरपतवंत सिंह पन्नू के खिलाफ रेड नोटिस जारी करने की प्रार्थना को इंटरपोल ने खारिज कर दिया। सीएसटीओ सामूहिक सुरक्षा संधि संगठन, ये यूरेशिया का अंतर सरकारी संगठन है। इसमें छह देश सम्मिलित हैं, आर्मेनिया, बेलारूस, कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, रूस और तजाकिस्तान। किर्गिस्तान में सैन्य अभ्यास आयोजित होना था, जिसको किर्गिस्तान ने रद्द कर दिया। बैंक रन, जब कई ग्राहक बैंक से अपना पैसा निकालने लगते हैं क्योंकि उन्हें लगता है कि निकट भविष्य में बैंक कार्य करना बंद कर देगा या बैंक दिवालिया हो जाएगा, तो ऐसी स्थिति में लोग पैसा निकालने लगते हैं बैंक से। इस स्थिति को बैंक रन कहा जाता है। इसका अध्ययन करने के लिए हाल ही में अर्थशास्त्र के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार दिए गए। टेलीमानस, ये चौबीस इंटू सेवन, चौबीस दिन सात घंटे चलने वाला कॉल सेंटर है। इसमें टेली मेंटल हेल्थ असिस्टेंस प्रोवाइड करवाया जाएगा। ये एक प्रकार का टेलीमेडिसिन सुविधा है। मानसिक स्वास्थ्य देखभाल के लिए स्वास्थ्य मंत्रालय की एक पहल है। क्या नाम है? टेलीमानस। ग्रीन वॉश, ये शब्द काफी चर्चा में रहा हाल ही में। इसमें ये एक ऐसी अवधारणा है जिसमें कोई पर्यावरण को नुकसान पहुंचाने वाली कंपनी अपने आप को इस तरह दर्शाती है कि वो पर्यावरण अनुकूल कार्य कर रही है। तो इस तरह से पर्यावरण अनुकूल होने का गलत दावा इसमें किया जाता है। हाल ही में चर्चा में इसलिए रहा क्योंकि यूएनएफसीसीसी का जो कोप 27 का आयोजन मिस्र के शर्म अल शेख में आयोजित हो रहा है, इसकी स्पॉन्सरशिप कोका कोला कंपनी को दे दी गई थी, जो कि दुनिया की सबसे बड़ी प्लास्टिक प्रदूषकों में से एक मानी जाती है। ठीक है, इसकी आलोचना इस आधार पर की गई कि यह एक प्रकार की ग्रीन वॉशिंग है। जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ भारत के पचासवें सीजेआई बन रहे हैं। इनके पिता जस्टिस why we Chandrachud Bharat के सोलहवें मुख्य न्यायाधीश थे और अब तक सर्वाधिक अवधि वाले मुख्य न्यायाधीश भी हैं। सात वर्ष से अधिक का इनका कार्यकाल रहा था। एक और कारण से justice V D Y Chandrachud की चर्चा हो रही है, वो इसलिए क्योंकि सामान्यतः पांच जजों का कॉलेजियम जो मुख्य न्यायाधीश, अगले मुख्य न्यायाधीश के नाम की सिफारिश करता है, लेकिन इस बार पांच जजों नहीं बल्कि छह जजों की कॉलेजियम ने इसका प्रस्ताव रखा है। ये एक असाधारण कॉलेजियम है। ऐसा इसलिए है कि पांच जजों में जो पांच जज बैठते हैं कॉलेजियम, उसमें एक ऐसा वरिष्ठ जज रहता है जो कि अगला मुख्य न्यायाधीश बन, बनेगा। लेकिन इन चार जजों में एक तो मुख्य न्यायाधीश हैं ही जो रिटायर हो रहे हैं, इसके यू यू ललित जी, इसके अलावा जो चार जज हैं उनमें कोई भी ऐसा वरिष्ठ जज नहीं है जो डी वाई चंद्रचूड़ के रिटायरमेंट के बाद मुख्य न्यायाधीश बने। सबका कार्यकाल समाप्त हो जाएगा, सब रिटायर हो जाएंगे। इसलिए एक एक्स्ट्रा जज को इसमें सम्मिलित किया गया।
हैदराबाद दूसरा संयुक्त राष्ट्र भू, और अगर आपको डिटेल में इस चीज़ को जानना है, इस, इन सब चर्चाओं को देखना है तो उक्त दिन के आप परीक्षा खबरी वीडियो को देख सकते हैं। हमने टेलीग्राम ग्रुप पे सारे वीडियो शेयर कर रखे हैं और ये पीडीएफ भी टेलीग्राम ग्रुप पे शेयर कर दी जाएगी। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, आप लोग ले सकते हैं। हैदराबाद दूसरा संयुक्त राष्ट्र भूस्थानिक कांग्रेस हैदराबाद में आयोजित हुआ। प्रधानमंत्री के द्वारा इसका उद्घाटन किया गया। डार्ट एक मिशन है जो कि नासा का क्षुद्र ग्रहों की दिशा बदलने के लिए पहला वैश्विक मिशन के रूप में इसकी पहचान की गई है। सफल हुआ हाल ही में, इसके सफलता की घोषणा नासा के द्वारा की गई। तो डार्ट मिशन क्षुद्र ग्रहों की दिशा बदलने के लिए पहला वैश्विक मिशन है। इब्सामार भारत, ब्राजील और दक्षिण अफ्रीका की संयुक्त जो नौ नौसैन्य अभ्यास है, सातवां नौसैन्य अभ्यास अभ्यास है, ये हाल ही में आयोजित हुआ। आईएनएस तरकस ने इसमें भाग लिया। उड़ीसा फुटबॉल फॉर ऑल अभियान हाल ही में किस राज्य के द्वारा लॉन्च किया गया फुटबॉल को बढ़ावा देने के लिए? उड़ीसा। असम पुलिस अधीक्षकों का सम्मेलन हाल ही में कहाँ आयोजित हुआ? असम में। गृह मंत्री ने इस सम्मेलन में संबोधन दिया। पाकिस्तान डब्ल्यू एच ओ के द्वारा भारत से 6 लाख मच्छरदानी खरीद कर भेजने की घोषणा की गई। तो डब्ल्यू एच ओ भारत से 6 लाख मच्छरदानी खरीदेगा और पाकिस्तान में भेजेगा। क्रिस्टियानो रोनाल्डो क्लब फुटबॉल में 700 गोल दागने वाले पहले फुटबॉलर बन गए। टॉम क्रूज अंतरिक्ष में मूवी शूट करने वाले पहले अभिनेता बनेंगे। बिहार गृह मंत्री अमित शाह द्वारा लोकनायक जयप्रकाश नारायण की 15 फीट ऊंची प्रतिमा का अनावरण सिताब दियारा गांव, जो कि पैतृक गांव है इनका, छपरा जिला में स्थित है, यहाँ पर किया गया। 121वीं जयंती इस बार लोकनायक जयप्रकाश नारायण की थी। उच्च न्यायालय में हाल ही में मुख्य न्यायाधीशों की नियुक्तियां हुई हैं, जिसमें कर्नाटक में प्रसन्ना वी वर्ले, राजस्थान में पंकज मित्तल, जम्मू कश्मीर एवं लद्दाख में ए एम मागरे। विश्व बैंक गरीबी व साझा समृद्धि रिपोर्ट किसने जारी की? विश्व बैंक ने। यूनिसेफ म्यांमार से 10 लाख लोग विस्थापित हुए, अपनी रिपोर्ट में इसने कहा है। न्यायमूर्ति के जी बालाकृष्णन की अध्यक्षता में धर्मांतरित दलितों के जो एससी शेड्यूल कास्ट की जो स्थिति है वो क्या होनी चाहिए, उसकी जांच के लिए इनकी अध्यक्षता में आयोग का गठन किया गया है। 12 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे को राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग की स्थापना हुई थी। इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है। प्रथम अध्यक्ष न्यायमूर्ति रंगनाथ मिश्रा थे।
समिति एक बनती है प्रधानमंत्री, लोकसभा स्पीकर। लोकसभा अगर स्पीकर नहीं है तो लोकसभा के उपाध्यक्ष रहेंगे उसमें। राज्यसभा के जो सभा सभापति रहते हैं वो तो उपराष्ट्रपति रहते हैं, वो सम्मिलित नहीं रहते हैं, बल्कि राज्यसभा के उप सभापति या उपाध्यक्ष, गृह मंत्री और दोनों सदनों के विपक्षी नेता, इनसे मिलकर एक समिति बनती है जो कि नाम की सिफारिश करती है, जिस पर राष्ट्रपति इनकी नियुक्ति करता है। इस आयोग में एक अध्यक्ष और छह सदस्य रहते हैं। इसका कार्यकाल पहले पाँच वर्ष या सत्तर वर्ष जो पहले पूर्ण हो वह था, लेकिन 2019 में इसमें संशोधन हुआ, तीन वर्ष या सत्तर वर्ष का कार्यकाल जो पहले पूर्ण हो ये अब कर दिया गया है। पुनर्नियुक्ति भी हो सकती है। ये राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत कार्य करते हैं, अर्थात राष्ट्रपति जब चाहे इनको हटा सकता है। नोट करने वाली बात है कि पहले जो अध्यक्ष होता था सेवानिवृत्त सुप्रीम कोर्ट का मुख्य न्यायाधीश होता था, लेकिन अब कोई भी सेवानिवृत्त सुप्रीम कोर्ट का न्यायाधीश भी इनके इसका अध्यक्ष बन सकता है। इजराइल ने लेबनान के साथ समुद्री विवाद पर ऐतिहासिक समझौता किया है। किसके साथ? लेबनान के साथ। 11 अक्टूबर को फीफा अंडर 17 महिला विश्व कप फुटबॉल भुवनेश्वर के कलिंगा स्टेडियम में शुरू हुआ। इसमें 16 टीमें भाग ले रही हैं। भुवनेश्वर के अलावा मुंबई के डी वाई पाटिल स्टेडियम तथा गोवा के पीजेएन स्टेडियम में इसका आयोजन हुआ। नई दिल्ली, नितिन गडकरी ने भारत की पहली फ्लेक्स फ्यूल इथेनॉल से चलने वाली कार लॉन्च की। इसको जापान की टोयोटा कंपनी ने बनाया है। हरमनप्रीत कौर भारतीय क्रिकेट कप्तान है महिला क्रिकेट की। आईसीसी प्लेयर ऑफ मंथ बनने वाली पहली भारतीय महिला बनी अक्टूबर में, सितंबर मंथ का जो आया था उसके लिए। लखनऊ, नितिन गडकरी द्वारा इंडिया रोड कांग्रेस का उद्घाटन कहां पर किया गया? लखनऊ में। इंडोनेशिया जावा द्वीप के मलंग में कंजरूहान स्टेडियम में फुटबॉल मैच के दौरान हिंसा में सैकड़ों लोगों की मौत हो गई। अर्थशास्त्र का नोबेल हाल ही में किसे किसे दिया गया? Ben S Bernanke, Douglas W Diamond और फिलिप एच डायबविग तीनों ही अमेरिकी अर्थशास्त्री हैं। मुलायम सिंह यादव जी का हाल ही में निधन हो गया। 10 अक्टूबर 2022 को इनका निधन हुआ। उन्नीस सौ सड़सठ में पहली बार ये विधायक बने थे, 10 बार विधायक, 7 बार सांसद रहे हैं। तीन बार उत्तर प्रदेश के चीफ मिनिस्टर रहे हैं, 1988 से उन्नीस सौ इक्यानवे, उन्नीस सौ तिरानवे से उन्नीस सौ पंचानवे और 2003 से 2007 तक। वहीं उन्नीस सौ छियानवे से उन्नीस सौ अट्ठानवे तक भारत के रक्षा मंत्री भी रह चुके हैं। एंटी डस्ट अभियान दिल्ली सरकार द्वारा वायु प्रदूषण से निपटने के लिए शुरू किया गया। स्मार्ट वायर सुविधा ये आईसीआईसीआई बैंक द्वारा ये सुविधा लॉन्च की गई, स्मार्ट वायर सुविधा।
राजस्थान गौतम अडानी के द्वारा पैंसठ हजार करोड़ रुपए निवेश की घोषणा राजस्थान में की गई। एनआईटी श्रीनगर, यहाँ भारत की पहली हरित प्रौद्योगिकी उष्मायन सुविधा का उद्घाटन किया गया। जकार्ता जी ट्वेंटी संसद अध्यक्षों का आठवां शिखर सम्मेलन हाल ही में इंडोनेशिया के जकार्ता में आयोजित हुआ। ऑकलैंड विदेश मंत्री जयशंकर के द्वारा Modi at twenty dreams meet delivery पुस्तक लॉन्च किया गया। गुजरात एमएसएमई मंत्रालय द्वारा एससी एसटी हब कॉन्क्लेव यहाँ पर आयोजित किया गया। पीएम गति शक्ति पोर्टल लॉन्च करने वाला गुजरात पहला राज्य बना। जीजे गुजरात के मोढेरा गांव में, जीजे मतलब गुजरात, इसके मोढेरा गांव में जो, जो कि मेहसाणा जिला में पड़ता है गुजरात में, देश का पहला 24 घंटे सौर ऊर्जा संचालित इसको गांव घोषित किया गया प्रधानमंत्री के द्वारा। सूर्य मंदिर मोढेरा में ही स्थित है, आपको पता है। चालुक्य शासक भीम प्रथम ने 1026 से 27 ईसा पूर्व में इसका निर्माण करवाया था। अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन की पांचवी महासभा ये कहाँ पर आयोजित हुई? नई दिल्ली में। 8 अक्टूबर को विश्व प्रवासी पक्षी दिवस के रूप में मनाया गया। थीम क्या थी? प्रकाश प्रदूषण। भारतीय वायुसेना दिवस भी 8 अक्टूबर को मनाया जाता है। भारतीय वायुसेना की स्थापना 8 अक्टूबर 1932 को हुई थी। महाराष्ट्र में छाछठवां धम्म चक्र प्रवर्तन दिवस का आयोजन किया गया। ग्राहम रीड भारतीय पुरुष हॉकी कोच, इनको एफआईएच के सर्वश्रेष्ठ कोच के रूप में पुरस्कृत किया गया। वहीं योनके शॉपमैन जो कि भारतीय महिला हॉकी कोच हैं, इनको एफआईएच के सर्वश्रेष्ठ महिला कोच के रूप में सम्मानित किया गया। नोबेल पुरस्कार 2022 जिसमें एक करोड़ क्रोनर का पुरस्कार दिया जाता है हर एक पुरस्कार श्रेणी में। अल्फ्रेड बर्नार्ड नोबेल की याद में ये पुरस्कार प्रदान किए जाते हैं। अठारह सौ पंचानवे इन्होंने एक वसीयत लिखी थी जिसमें जो बैंक में इनके पैसा, इनका जो पैसा था स्वीडिश बैंक में, उसके ब्याज के पैसों से पुरस्कार देने की बात की गई थी। चिकित्सा, भौतिकी, रसायन, साहित्य और शांति पांच श्रेणियों में पुरस्कार दिए जाते थे। उन्नीस सौ अड़सठ से एक नई श्रेणी अर्थशास्त्र में भी ये पुरस्कार प्रारंभ हो गए। The Royal Swedish Academy of Sciences भौतिक, रसायन और अर्थशास्त्र के क्षेत्र में नोबेल देती है। द नोबल असेंबली चिकित्सा के क्षेत्र में पुरस्कार देती है। द स्वीडिश एकेडमी साहित्य के क्षेत्र में पुरस्कार देती है। ये सभी स्वीडिश संस्थाएं हैं जो पुरस्कार देती हैं, लेकिन नॉर्वे नोबेल कमेटी एकमात्र स्वीडन के बाहर का निकाय है जो कि शांति का नोबेल पुरस्कार देता है।
जो 2022 का पुरस्कार मिला चिकित्सा के क्षेत्र में स्वांतो पाबो, स्वीडन के हैं ये। इनको विलुप्त मानव प्रजाति तथा मानव उद्भव संबंधी जीनोम की खोज के लिए पुरस्कार प्रदान किया गया। भौतिकी के क्षेत्र में तीन वैज्ञानिकों को एलेन एस्पेक्ट फ्रांस के हैं, जॉन क्लॉजर यूएसए के हैं, एंटोन जिलिंगर ये आ, एटोन जिलंगर जो है ये क्वांटम फोटॉन्स पर शोध, इन तीनों को क्वांटम व फोटॉन्स पर शोध के लिए पुरस्कार दिया गया। इनका एंटोन जिलिंगर दोस्तों ऑस्ट्रिया के हैं, ठीक है ना, ऑस्ट्रिया के हैं, ये ऑस्ट्रिया के हैं, अभी हम लिख कर दे देंगे बगल में, ठीक है। रसायन के क्षेत्र में कैरोलिन बर्टो जिक को जो यूएसए के हैं, मोर्टेन मेल्डल डेनमार्क के हैं और बेरी शार्पलेस यूएसए के हैं। इनको क्लिक केमिस्ट्री व बायोकेमिस्ट्री में विकास के लिए इसमें कार्य के लिए दिया गया। साहित्य का नोबेल एनी एर्नॉक्स को दिया गया, फ्रांस के हैं। शांति के क्षेत्र में बेलारूस के मानव मानवाधिकार कार्यकर्ता एलेस बियालियास्की और सॉरी रूसी मानवाधिकार संस्था मेमोरियल और यूक्रेन का मानवाधिकार संगठन सेंटर फॉर सिविल लिबर्टीज, इन तीन संस्थाओं को दिया गया। अर्थशास्त्र का हमने बता ही दिया आपको। इयान चक्रवात था क्यूबा में, इसके कारण आपातकाल की घोषणा कर दी गई। ये क्यूबा में आया और दक्षिण पश्चिमी जो अमेरिकी तट है वहां पर आया। Uttar Pradesh solar rooftop project का प्रारंभ हाल ही में उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा दिया किया गया। दिल्ली में आईटी मंत्रियों का तीन दिवसीय डिजिटल इंडिया सम्मेलन आयोजित हुआ। हर स्टार्ट, ये क्या है, महिला उद्यमियों के लिए स्टार्टअप पोर्टल है, राष्ट्रपति के द्वारा लॉन्च किया गया। मुमताज खान विश्व हॉकी की वार्षिक स्टार खिलाड़ी इनको चुना गया। चीनी अक्टूबर 2022 तक भारत सबसे बड़ा चीनी उत्पादक देश बन गया। एफआईएच पुरुष, ये हालांकि भारत लगातार चीनी का सबसे सर्वाधिक अग्रणी उत्पादक रहा है। अभी अक्टूबर 2022 में जो रिपोर्ट रिपोर्ट आई है उसमें भारत सबसे बड़ा उत्पादक चीनी का बना हुआ है। एफआईएच इसने जो अवार्ड दिए इसमें पुरुष गोलकीपर ऑफ द ईयर का पीआर श्रीजेश को, महिला गोलकीपर ऑफ द ईयर का सविता पुनिया को। स्तन कैंसर जागरूकता माह 1 से 31 अक्टूबर 2022 तक ये माह मनाया गया, 1 से 31 अक्टूबर 2022 अर्थात आज तक। नितिन मेनन विश्व कप में अंपायर पैनल में शामिल होने वाले पहले भारतीय कौन बने? नितिन मेनन। ए के अनिल कुमार अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष यात्री महासंघ के उपाध्यक्ष बने। क्या नाम है इनका? A K Anil Kumar. Crew five mission क्या है? स्पेस एक्स का अंतरिक्ष अभियान है। निकोल मान भी इस क्रू फाइव सम्मेलन में मिशन में शामिल हैं, जो कि पहली मूल अमेरिकी महिला हैं इस अभियान में सम्मिलित होने वाली। एफआईएच अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ जिसको कहा जाता है, 1924 में इसकी स्थापना हुई। लुसाने स्विट्जरलैंड में इसका मुख्यालय है।
दो का तो आपने नाम पढ़ ही लिया, ठीक है, किसका किसका? पुरुष goalkeeper of the year PR Sreejesh, महिला goalkeeper of the year Savita Punia. इसके अलावा चार अन्य को, गुरजीत कौर वर्ष की सर्वश्रेष्ठ महिला खिलाड़ी, हरमनप्रीत सिंह वर्ष के सर्वश्रेष्ठ पुरुष खिलाड़ी, शर्मिला देवी सर्वश्रेष्ठ नवोदित महिला, विवेक प्रसाद सर्वश्रेष्ठ नवोदित पुरुष। इसके अलावा दो कोचों, जो महिला कोच का है और सर्वश्रेष्ठ महिला पुरुष कोच का भी अवार्ड भारत के ही हाथ में आया। तो ये कुल आठ अवार्ड भारत ने जीते इसमें। 6 अक्टूबर 2022, 5 अक्टूबर को प्रथम राष्ट्रीय डॉल्फिन दिवस के रूप में मनाया गया। पिछले वर्ष इसकी घोषणा की गई थी, पूछा भी गया था आपके pcs के एग्जाम में। ये ईरानी ट्रॉफी ये क्रिकेट टूर्नामेंट है। रेस्ट ऑफ इंडिया ने सौराष्ट्र को हराकर ईरानी ट्रॉफी जीत लिया। गुजरात भारत की पहली राष्ट्रीय तट रक्षक पुलिस एकेडमी ये कहाँ पर स्थापित की गई? गुजरात में। उत्तर प्रदेश में भारत की सबसे लंबी एलिवेटेड रोड ये बनाई गई है, कहाँ पे? उत्तर प्रदेश में। भारत की सबसे लंबी एलिवेटेड रोड कहाँ पर बनाई गई? उत्तर प्रदेश में। ये एलिवेटेड रोड का उद्घाटन किसने किया पूछ सकता है, तो मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने किया। इससे गाजियाबाद और दिल्ली के बीच जो यात्रा है पंद्रह मिनट में ही की जा सकेगी। दस दशमलव तीन जीरो किलोमीटर लंबी, अर्थात दस किलोमीटर तीन सौ मीटर लंबी ये एलिवेटेड रोड है, जो कि भारत की सबसे लंबी एलिवेटेड रोड है। सिक्स लेन ये रोड है। सूरत सौ प्रतिशत सौर ऊर्जा संचालित स्वास्थ्य केंद्रों वाला पहला भारतीय जिला कौन बना? सूरत बना। फीबा महिला बास्केटबॉल विश्व कप जो कि सिडनी में आयोजित हुआ, यूएसए ने चीन को हराकर ये टूर्नामेंट जीत लिया। यूएसए का लगातार चौथा और कुल ग्यारहवां खिताब ये बास्केट बास्केटबॉल विश्व कप का है। नोबेल पुरस्कार 2022 ये तो हमने आपको बता ही दिया। शास्त्र रामानुजन पुरस्कार 2022 युन किंग टैंग यूएसए के हैं, इनको प्राप्त हुआ। प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत निर्मित ग्रामीण घरों में उनहत्तर प्रतिशत स्वामित्व महिलाओं के पास है, यह अभी सरकार ने घोषणा की। सातवां स्वच्छ सर्वेक्षण शहरी पुरस्कार 2022 की घोषणा हुई आवास व शहरी मंत्रालय के द्वारा। इंदौर को लगातार छठवें वर्ष शीर्ष स्थान मिला। ये भारत का पहला सात सेवन स्टार कचरा मुक्त शहर भी घोषित किया गया। इस बार 4355 शहरों ने इस सर्वेक्षण में भाग लिया। एक लाख से अधिक आबादी के शहरों में पहले स्थान पे इंदौर, दूसरे पे सूरत, तीसरे पे नवी मुंबई, चौथे पे वाइजैग, पांचवें विशाखापट्टनम है, बारहवें नंबर पे गाजियाबाद है उत्तर प्रदेश का, ठीक है, याद रखिएगा। एक लाख से अधिक शहरों में, एक लाख से कम वाले शहरों में पहले स्थान पे पंचगनी महाराष्ट्र का, दूसरे पे पाटन है छत्तीसगढ़ का, तीसरे पे कराड़ है, पांचवें पे नोएडा है उत्तर प्रदेश का। सफाई मित्र सुरक्षा, ये इस श्रेणी में तिरुपति पहले स्थान पे, सर्वश्रेष्ठ गंगा शहर Haridwar, fast moving city Shivamogga, five star स्वच्छ शहर कौन कौन है? सूरत, भोपाल, मैसूर, नवी मुंबई, विशाखापट्टनम और तिरुपति, ये फाइव स्टार स्वच्छ शहर घोषित किए गए हैं। एकमात्र सेवन स्टार स्वच्छ शहर कौन सा है? इंदौर है। सौ से अधिक नगरीय स्थानीय निकाय वाले राज्यों में पहले स्थान पे मध्य प्रदेश है, दूसरे पे छत्तीसगढ़, तीसरे पे महाराष्ट्र है। सौ से कम नगरीय स्थानीय निकाय वाले राज्यों में पहले स्थान पे त्रिपुरा है, दूसरे पे झारखंड, तीसरे पे उत्तराखंड। दोनों ही स्थानों पे अगर देखें तो छत्तीसगढ़ इसके पहले पहले स्थान पे था और झारखंड इसके पहले पहले स्थान पे था, दोनों दूसरे स्थान पे आ गए हैं। मध्य प्रदेश सर्वश्रेष्ठ राज्य का इसको पुरस्कार मिला। ओवरऑल कैटेगरी में देखा जाए तो मध्य प्रदेश सर्वश्रेष्ठ राज्य के रूप में घोषित हुआ। एक लाख से अधिक आबादी में सबसे निचले पायदान पे आगरा रहा सौवें पे, और निन्यानवें पे वापी गुजरात का। एक लाख से नीचे की आबादी में अगर देखें तो सबसे निचले पायदान पे ग्वादरवारा मध्य प्रदेश का रहा और सनावट जो है मध्य प्रदेश का वो निन्यानवेवें स्थान पे। Noida best self sustainable medium city पुरस्कार किसको मिला? इसमें नोएडा को मिला। स्वच्छ सर्वेक्षण ग्रामीण 2022, इसमें बड़े राज्यों में तेलंगाना पहले स्थान पे, दूसरे स्थान पे हरियाणा, तीसरे स्थान पे तमिलनाडु रहा। छोटे राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों की श्रेणी में अंडमान निकोबार पहले स्थान पे, दूसरे पे दमन दीव और दादरा नगर हवेली, तीसरे पे सिक्किम। यहाँ पे भिवानी जिला जो कि हरियाणा में है वो टॉप पे रहा पूरे श्रेणी में, ठीक है। स्वच्छ सर्वेक्षण ग्रामीण में सर्वाधिक जो जिला है, जिलों में टॉप पर हरियाणा रहा, अच्छा सॉरी भिवानी जिला हरियाणा का रहा। राज्यों में कौन रहा? तेलंगाना रहा। Golden pen of freedom award Gazeta by Borja को मिला, golden pen of freedom award. Lata Mangeshkar पुरस्कार 2021 मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा जो प्रदान किया गया, किसे प्रदान किया गया? कुमार सानू को। 5G ये प्रधानमंत्री के द्वारा 16 शहरों में हाल ही में 5G launch किया गया। अंबेडकर अ लाइफ ये पुस्तक शशि थरूर ने लिखी। पुल्लमपारा केरल का आ, ये पंचायत है केरल की, देश की पहली डिजिटली साक्षर पंचायत इसको घोषित किया गया है। सामंथा क्रिस्टोफेरेटी ये अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन की कमान संभालने वाली पहली यूरोपीय महिला बनी है। बत्तीसवां बिहारी पुरस्कार डॉक्टर माधव हरदा को दिया गया। यूएन एसडीजी चेंज मेकर पुरस्कार सृष्टि बख्शी को दिया गया।
पाँच अक्टूबर को विश्व शिक्षक दिवस के रूप में मनाया गया। इसकी थीम क्या थी? The transformation of education begins with teachers. Angela Merkel Germany की पूर्व चांसलर थी। नानसेन पुरस्कार 2022 संयुक्त राष्ट्र के द्वारा इनको प्रदान किया गया। छत्तीसवां राष्ट्रीय खेल ये गुजरात में आयोजित हुआ, जिसमें सर्वश्रेष्ठ पहले स्थान पे, दूसरे पे हरियाणा और तीसरे पे महाराष्ट्र रहे। तो ये पूरे मंथ के अक्टूबर के current affairs थे। आप लोग इनके पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं टेलीग्राम ग्रुप पे, हमारे नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है।
इस वीडियो में पूरे महीने के अर्थात नवंबर माह के current affairs देखेंगे। प्लेलिस्ट में आप लोग पर मंथ की current affairs पूरी देख सकते हैं। इस पीडीएफ को प्राप्त करने के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, Jai Ho Study टेलीग्राम ग्रुप का, या फिर direct Jai Ho study Telegram group type करके आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं टेलीग्राम पे हमें, वहाँ पे पीडीएफ प्राप्त हो जाएगी आपको। तो विश्व ऊर्जा आउटलुक 2022 जो जारी हुआ आईईए के द्वारा, इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी के द्वारा जारी होता है और प्रतिवर्ष जारी होता है। आईईए की बात करें तो 1974 में इसकी स्थापना हुई थी ओईसीडी के द्वारा। वर्तमान में 30 सदस्य इस, इसमें है आईईए में। French Open super 750, French Open के नाम से ग्रैंड स्लैम टेनिस टूर्नामेंट भी होता है, वो ये नहीं है, ये बैडमिंटन टूर्नामेंट है। यहाँ से प्रश्न आ सकता है, भारत के सात्विक साईराज और चिराग शेट्टी ने पुरुष युगल खिताब यहाँ पर जीत लिया है। सिंगल्स में विक्टर एक्सेलसेन इसमें विजेता रहे। Luiz Inacio Lula da Silva Brazil के नए राष्ट्रपति बन गए हैं। तीसरी बार ये ब्राजील के राष्ट्रपति बने हैं, ध्यान रखिएगा। 2003 से 2011 तक ये इसके पहले भी दो दो लगातार कार्यकालों के लिए राष्ट्रपति रह चुके हैं। फुटबॉल फॉर स्कूल भारत में इस पहल के लिए फीफा और ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन के मध्य समझौता हुआ है। सुल्तान जोहोर कप 2022 ये जो हॉकी टूर्नामेंट है भारत ने जीत लिया। मलेशिया में ये आयोजित हुआ था। किसको हरा कर जीता? ऑस्ट्रेलिया को हरा करके। और तीसरी बार जीता भारत ने, तीसरी बार ये टूर्नामेंट जीत लिया। एम अमृतानंदमयी जी ट्वेंटी के आधिकारिक, आपको पता है जी ट्वेंटी का 2023 में भारत में सम्मेलन होने वाला है, भारत ने अध्यक्षता ग्रहण कर ली, इंडोनेशिया में इस बार आयोजित हुआ था। तो इसका एक आधार आधिकारिक समूह जो सी ट्वेंटी है, नागरिक ट्वेंटी है, इसकी अध्यक्ष नियुक्त किया गया है एम अमृतानंदमयी को। गुजरात काफी चर्चा में है, चुनाव है वहां पर। समान नागरिक संहिता लागू करने के लिए एक समिति का गठन कर दिया गया है यहाँ पे। इसके साथ ही एक और घटना के कारण काफी चर्चा में रहा, इस पुल का नाम पूछ सकता है, मोरबी पुल या मोरबी जिला में एक ब्रिज था, बहुत आ, आ, पुराना ब्रिज था, ठीक है, केबल ब्रिज था, जो कि मच्छू नदी पर, किस नदी पे था? मच्छू नदी पर था। तो इस ये केबल ब्रिज टूट गया जिससे काफी लोगों की मृत्यु हो गई। अठारह सौ उन्यासी में मोरबी के राजा वाघजी राव जी द्वारा ब्रिटिश इंजीनियरों के माध्यम से इसको बनाया गया था।
इकतीस अक्टूबर को राष्ट्रीय एकता दिवस के रूप में मनाया जाता है। पहली बार 2014 में मनाया गया था। इकतीस अक्टूबर 1875 में सरदार वल्लभ भाई पटेल का जन्म हुआ था। उन्हीं की याद में इस दिन को राष्ट्रीय एकता दिवस के रूप में मनाया जाता है, क्योंकि स्वतंत्रता के बाद देसी रियासतों के एकीकरण में, भारत को एक करने में आज जो भारत का स्वरूप दिख रहा है, अखंड भारत का, इसका यह स्वरूप जो है उसमें वो बहुत बड़ी then है सरदार पटेल की नीतियों की। ठीक है, नाडियाड गुजरात में इनका जन्म हुआ था। 2022 में इनका एक जन्म दिवस मनाया जा रहा है। पहली बार 2014 में यह राष्ट्रीय एकता दिवस के रूप में घोषित हुआ था। उत्तर प्रदेश ने के, उत्तर प्रदेश में केंद्र द्वारा तराई हाथी रिजर्व को मंजूरी मिल गई है। किस राज्य में पूछेगा? उत्तर प्रदेश में। हरियाणा में पालतू कुत्तों का पंजीकरण अनिवार्य कर दिया गया है। एक अक्टूबर को आर वेंकट रमणी भारत के नए महान्यायवादी बन गए हैं। संविधान के अनुच्छेद सेवन सिक्स छिहत्तर के अधीन, अनुच्छेद छिहत्तर में ही महान्यायवादी के जिक्र पद का जिक्र है। ये महान्यायवादी का पद राष्ट्रपति द्वारा ये नियुक्त होता है और राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत ही कार्य करता है। आईएसएसएफ राइफल या पिस्टल विश्व चैंपियनशिप 2022, सबसे महत्वपूर्ण बात है कि इसमें रुद्रांश पाटिल काफी चर्चा में रहे। कहां पर यह आयोजित हुआ था? काहिरा मिस्र में आयोजित हुआ था, मिस्र की राजधानी में, यह भी पूछ सकता है। एक साथ सीनियर और जूनियर की ये प्रतिस्पर्धा थी, अर्थात सीनियर लेवल जूनियर लेवल पदक तालिका एक ही थी। ये इस टूर्नामेंट की महत्वपूर्ण बात थी। सबसे ज्यादा पदक चीन ने जीते, अट्ठावन पदक कुल जीते, जिसमें 27 गोल्ड, 16 सिल्वर और 15 ब्रॉन्ज थे। भारत ने कुल 34 पदक जीते, दूसरे स्थान पर रहा भारत, 12 स्वर्ण, 9 रजत और 13 कांस्य के साथ। इसमें रुद्रांश पाटिल काफी चर्चा में रहे। 10 मीटर एयर राइफल में स्वर्ण जीतकर ओलंपिक कोटा इन्होंने प्राप्त कर लिया। इसके अलावा भी स्वप्निल कुसाले ने स्वप्निल कुसाले ने 50 मीटर राइफल में दूसरा कोटा भी, ओलंपिक वाला जो दो कोटा था उसमें एक तो रुद्रांश पाटिल ने जीतकर प्राप्त किया, दूसरा स्वप्निल कुसाले ने। हालांकि स्वप्निल कुसाले व्यक्तिगत प्रतिस्पर्धा में तो इतना कमाल नहीं कर सके, लेकिन टीम प्रतिस्पर्धा में जो उनका प्रदर्शन रहा उसके आधार पर उनको कोटा दिया गया। ये जो तराई हाथी रिजर्व की मंजूरी मिली है केंद्र सरकार द्वारा उत्तर प्रदेश में, इसके बारे में थोड़ा जान लें कि केंद्र ने उत्तर प्रदेश के दुधवा पीलीभीत में, अर्थात दुधवा और पीलीभीत जो दो बाघ अभ्यारण्य हैं, इनमें स्थापना को मंजूरी दी है। इनके संयुक्त क्षेत्र में भारत का यह तैंतीसवां हाथी रिजर्व होगा, याद रखिएगा। तमिलनाडु तथा असम में सर्वाधिक हाथी रिजर्व है, पाँच पाँच। हाल ही में लेमरू जो छत्तीसगढ़ में है, अगस्तमलाई जो कि तमिलनाडु में है, नए हाथी रिजर्व घोषित हुए। इसके बाद ही तमिलनाडु और असम में पाँच पाँच हाथी रिजर्व हो गए। उन्नीस सौ बानवे में हाथी परियोजना भारत में शुरू हुई थी हाथियों के संरक्षण के लिए।
वन्य जीव अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर के अनुसूची वन के तहत इनको रखा गया है संरक्षित में। साइट्स के परिशिष्ट वन में हाथियों को रखा गया है। 31 अक्टूबर 2022 को एक और बात ध्यान रखिएगा कि विश्व शहर दिवस के रूप में भी मनाया जाता है, ठीक है, विश्व शहर दिवस के रूप में इस दिन को मनाया जाता है। इस बार की जो थीम रही 31 अक्टूबर 2022 की, act local to go global, ठीक है, ये नौवीं बार है जब विश्व शहर दिवस मनाया जा रहा है। पहली बार 2014 में मनाया गया था संयुक्त राष्ट्र के द्वारा, ठीक। इस बार कौन सा शहर मेजबान शहर है? हर बार कोई शहर को मेजबान शहर मना, बनाया जाता है इसमें, तो शंघाई जो है वो इस बार का मेजबान शहर है। नए शहरी एजेंडा को बढ़ावा देने के लिए 2014 में यूएन हैबिटेट द्वारा अर्बन अक्टूबर की शुरुआत की गई थी। तो अर्बन अक्टूबर अर्थात अक्टूबर के अंतिम दिन, अर्थात इस दिन की समाप्ति के दिन ही विश्व शहर दिवस के रूप में मनाया जाता है। यूएन हैबिटेट की बात करें, संयुक्त राष्ट्र पर्यावास जिसको कहते हैं हिंदी में, सतत शहरी विकास व मानव बस्तियों के लिए यूनाइटेड नेशंस का एक निकाय है, जिसे 1976 में कनाडा के वैंकूवर में आयोजित मानव बस्तियों तथा सतत शहरी विकास पर पहले संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन, जिसको हैबिटेट वन के नाम से भी जाना जाता है, इसके परिणाम स्वरूप 1978 में स्थापित किया गया था। इसका हेडक्वार्टर जो है यूएन हैबिटेट का नैरोबी में है, केन्या में। यूनाइटेड नेशंस के अनुसार 2050 तक दुनिया में हर 10 में से 7 लोग शहरों में रहेंगे, जो अभी ताजा रिपोर्ट आई है यूनाइटेड नेशंस की। अब आपसे एक प्रश्न मैंने पूछा था इस दिन की एसडीजी लक्ष्य संख्या क्या है सतत शहरी विकास के संदर्भ में। आज भी आप लोग आ, हमको जो टिकाऊ शहर वाला आ, जो रखा गया है लक्ष्य, वो किस एसडीजी में रखा गया है, आज पुनः आप लोग कमेंट बॉक्स में बताएंगे। मेंगाटियन मॉड्यूल ये क्या है? तो चीन ने अपने स्थायी अंतरिक्ष स्टेशन तियानगोंग के अंतिम घटक को लॉन्च किया, इसका नाम क्या है? मेगाटियन मॉडल। तो चर्चा में था इसलिए पूछ सकता है। हरित आयकर पहल, ये प्रत्यक्ष कर बोर्ड द्वारा इस पहल को लॉन्च किया अभी हाल ही में। आयकर विभाग के ढांचों में सूक्ष्म वन लगाना इसका लक्ष्य रहेगा इस अभियान का, इस पहल का। पहला सूक्ष्म वन अटारी सीमा पंजाब के पास इस तरह का लगाया गया है। सूक्ष्म वन की बात करें तो जो ऐसे स्थान हैं जिसका कोई यूज नहीं है, वहां पर वृक्ष लगाने का और इस तरीके से शहरीकरण, शहर में वन लगाने का और पर्यावरण को संरक्षण देने का एक उपाय जो खोजा था मियावाकी जो है जापान के थे, इन्होंने खोजा था, इसीलिए इसको मियावाकी पद्धति भी कहा जाता है।
रानीपुर टाइगर रिजर्व जो कि उत्तर प्रदेश के चित्रकूट में है, उत्तर प्रदेश का चौथा और देश का तिरपनवा टाइगर रिजर्व घोषित हुआ और बुंदेलखंड क्षेत्र का ये पहला टाइगर रिजर्व है। क्या नाम है? रानीपुर टाइगर रिजर्व। इसके अलावा उत्तर प्रदेश में तीन अन्य जो हैं, दुधवा, अमनगढ़ और पीलीभीत। टू फिंगर टेस्ट अभी हाल ही में काफी चर्चा में रहा। यौन उत्पीड़न से जो पीड़ित महिलाएँ होती हैं उनका अक्सर टू फिंगर टेस्ट किया जाता है, ये पता लगाने के लिए कि क्या इनका यौन शोषण हुआ है या बलात्कार हुआ है अथवा नहीं हुआ है। तो सुप्रीम कोर्ट द्वारा हाल ही में कहा गया कि बलात्कार पीड़िता पर टू या थ्री फिंगर परीक्षण करने वाला कदाचार का दोषी होगा, अर्थात इस पर रोक लगाई, न सिर्फ रोक लगाई बल्कि ये भी कहा कि जो ऐसा करेगा वो कदाचार का दोषी होगा। साथ ही इसे मेडिकल शिक्षा पाठ्यक्रम से भी हटाने का आदेश दे दिया। जमशेद जे ईरानी, ये भारत की स्टील मैन भी कहा जाता है इनको, जमशेदपुर में इनका निधन हो गया। टाटा स्टील के ये अधिकारी थे। भारत जल सप्ताह 2022 में सातवां संस्करण भारत जल सप्ताह का मनाया गया। एक से पाँच नवंबर 2022 तक, ध्यान रखिएगा, एक से पाँच नवंबर 2022 तक। ग्रेटर नोएडा उत्तर प्रदेश में राष्ट्रपति के द्वारा इस भारत जल सप्ताह का उद्घाटन किया गया। कहाँ पे? यूपी में, ग्रेटर नोएडा में। इसकी थीम क्या रही? Water security for sustainable development and equity. पूछेगा, ध्यान रखिएगा। फीफा अंडर 17 महिला विश्व कप 2022, इसका सातवां संस्करण भारत में आयोजित हुआ। इसमें स्पेन ने कोलंबिया को हरा करके दूसरी बार इस खिताब को जीत लिया। फाइनल कहाँ हुआ? मुंबई के डी वाई पाटिल स्टेडियम में हुआ। पहला मैच कहाँ हुआ था? तो ये भुवनेश्वर में हुआ था, कलिंगा स्टेडियम में। Vicky Lopez player of the tournament रहे, कहाँ? स्पेन की हैं। काला सागर अनाज सौदा हाल ही काफी चर्चा में रहा। यूएन तुर्की और यूक्रेन में इसके लिए सहमति बनी। यूएन मतलब यूनाइटेड नेशंस, तुर्की और यूक्रेन में सहमति मिली, सहमति बनी। कुछ समय पहले रसिया ने अपने आप को इससे अलग कर लिया था। यह पहल दो जुलाई 2022 में रूस, तुर्की, यूक्रेन और यूएन द्वारा शुरू की गई थी। बाद में रूस इससे अलग हो गया था। काला सागर के माध्यम से यूक्रेन से अनाजों का आना जाना बाधित न हो, सुरक्षित तरीके से हो सके, इसके लिए ये व्यवस्था की गई। योट्टा डी वन उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के द्वारा ग्रेटर नोएडा में, कहा? ग्रेटर नोएडा में प्रदेश के पहले hyper scale data centre Yotta D one का उद्घाटन हुआ। आपको मैं बता दूँ, ये प्रदेश का तो पहला है, लेकिन भारत का सबसे बड़ा हाइपर स्केल डाटा सेंटर है। क्या नाम है? योट्टा डी वन। कुल छह डेटा सेंटर इसके अंतर्गत स्थापित होंगे। कोलकाता में चौथा बांग्लादेश फिल्म महोत्सव आयोजित हुआ। कहाँ? कोलकाता में। आईआईटी रुड़की, यहाँ DRDO industry academia centre of excellence की स्थापना की गई है। कहाँ पर? आईआईटी रुड़की में। डायरेक्ट प्रश्न पूछेगा।
ट्रैक एशिया कप 2022 का की मेजबानी किस राज्य ने की? तो केरल ने की। Track Asia cup. Mangarh Dham हाल ही में का, काफी चर्चा में रहा, कहाँ पे है? राजस्थान में है। प्रधानमंत्री के द्वारा राष्ट्रीय स्मारक इसको घोषित किया गया मानगढ़ धाम को। 1913 में यहाँ पर ब्रिटिश सेना के द्वारा लगभग 1500 आदिवासियों की हत्या कर दी गई थी, शहीद हो गए थे ये। इनकी याद में ही ये धाम मानगढ़ धाम के नाम से जाना जाता है, इसको राष्ट्रीय स्मारक घोषित किया गया। ठीक है। लक्ष्मीर भंडार योजना पश्चिम बंगाल सरकार की योजना है। 2022 का स्कॉच अवार्ड इसके लिए पश्चिम बंगाल को मिला। 11 दिसंबर को विश्वविद्यालय अनुदान आयोग, ध्यान रखिएगा, द्वारा प्रतिवर्ष भारतीय भाषा दिवस मनाने का निर्देश दिया गया है। कब? 11 दिसंबर को। तो विश्वविद्यालय अनुदान आयोग यूजीसी द्वारा प्रतिवर्ष भारतीय भाषा दिवस इंडियन लैंग्वेज डे मनाने का निर्देश दिया गया है। 11 दिसंबर को ही क्यों चुना गया? तो आधुनिक तमिल कविता के अग्रदूत कवि सुब्रमण्यम भारती की जयंती के अवसर पर यह मनाया जाए, ऐसा विचार यूजीसी ने दिया। यूजीसी की स्थापना 1956 में हुई थी, दिल्ली में इसका मुख्यालय है। Rene Naba, Rene Naba nuclearisation of Asia नामक इन्होंने प्रसिद्ध पुस्तक लिखी है, इसलिए ये चर्चा में रहे। इनकी पुस्तक न्यूक्लियराइजेशन ऑफ एशिया ये हाल ही में लॉन्च हुई है। फ्रांसीसी लेखक हैं ये। इनकी अन्य अन्य जो पुस्तक है जो फेमस है, Pakistan facing the challenge of post western world. Kerala ने केंद्र के जो केंद्र सरकार देती है, भारत सरकार देती है पद्म पुरस्कार, उसकी तर्ज पर केरला पुरस्कारंगल की घोषणा की है। इसके तहत केरल ज्योति पुरस्कार से एम टी वासुदेवन नायर और केरल प्रभा नामक पुरस्कार से आ, आ, सॉरी केरल प्रभा नामक पुरस्कार और तीसरा जो केरल श्री पुरस्कार है, ये तीन पुरस्कार इन्होंने घोषित किए हैं। तो केरल ज्योति पुरस्कार, केरल प्रभा और केरल श्री, ये तीन पुरस्कार जो पद्म पुरस्कारों की तर्ज पर इन्होंने घोषित किया है केरल गवर्नमेंट ने। जीरो अरुणाचल प्रदेश में जो है सुबनसिरी जिले में, ध्यान रखिएगा जीरो क्या है, अरुणाचल प्रदेश में सुबनसिरी जिले में भारत सरकार ने भारत का पहला एकीकृत एक्वा पार्क इसको स्थापित करने की मंजूरी दे दी। तो जीरो क्या है, ये एकीकृत एक्वा पार्क है जो कि अरुणाचल प्रदेश में सुबनसिरी जिले में ये बनाया जा रहा है, खोला जा रहा है। ठीक है, क्या नाम है जीरो स्थान का। डब्ल्यू एच ओ ये जीरो है, Z Z I R O है, जेड ई आर ओ नहीं है। ठीक, डब्ल्यू एच ओ विश्व में पाँच दशमलव आठ मिलियन टीबी रोगी हैं, डब्ल्यू एच ओ ने अपने एक आंकड़े में कहा। यूएसए संयुक्त राज्य अमेरिका ये जीएचजी ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन में सर्वाधिक योगदान देने वाला देश बन गया है प्रति व्यक्ति उत्सर्जन के मामले में देखा जाए तो। ग्रेटर नोएडा उत्तर प्रदेश उत्तर भारत का पहला डाटा सेंटर यहाँ पर स्थापित किया गया, मैंने आपको बताया अभी उसके बारे में, योट्टा डी वन।
देश का सबसे बड़ा डाटा सेंटर भी है ये। उत्तर प्रदेश सरकार और हीरानंदानी ग्रुप के द्वारा इसके लिए समझौता हुआ था। केरल में urban mobility India conference and expo का पंद्रहवां संस्करण आरंभ हुआ। तो कहाँ पर आयोजित हुआ पूछ लेगा, केरल में आयोजित हुआ। परफॉर्मेंस ग्रेडिंग इंडेक्स जो चौथा संस्करण है, हाल ही में शिक्षा मंत्रालय के द्वारा 2020-21 की अवधि के लिए जारी किया गया। कुल 10 कैटेगरी इसमें है, जिसमें पहली में कोई राज्य शामिल नहीं है, दूसरी कैटेगरी में सात राज्य हैं और सात राज्य के अलावा केंद्र शासित प्रदेश हैं। ठीक है, आ, ये जो सात राज्य और केंद्र शासित प्रदेश हैं कौन कौन से हैं, एकदम नाम रट लीजिएगा। केरल, पंजाब, चंडीगढ़, महाराष्ट्र, गुजरात, आंध्र प्रदेश और राजस्थान। गुजरात, आंध्र प्रदेश और राजस्थान को पहली बार इस कैटेगरी में शामिल किया गया है। ए डी वन क्या है, तो बैलिस्टिक मिसाइल डिफेंस इंटरसेप्टर है। डीआरडीओ के द्वारा इसका सफल परीक्षण किया गया। डीआरडीओ के अध्यक्ष कौन है? डॉक्टर समीर वी कामत हैं। सूर्य कुमार यादव दुनिया के नंबर वन टी ट्वेंटी बल्लेबाज बन गए विश्व कप के दौरान। इला भट्ट जो है स्वराज स्वरोजगार महिला संघ सेवा की संस्थापक हैं, इनका निधन हो गया। 1985 में पद्मश्री, 1986 में पद्म भूषण मिला है, इनको पद्म विभूषण नहीं मिला है, याद रखिएगा यही चीज। इंडियन इंडिया केम 2022 ये बारहवां द्विवार्षिक रासायनिक व उर्वरक प्रदर्शनी है, इसका नाम इंडिया केम 2022 है। नई दिल्ली में इसका आयोजन किया गया, बारहवीं बार यह आयोजन हुआ है, ध्यान रखिएगा। शिल्प समागम 2022 ये नई दिल्ली में आयोजित किया गया। पूछेगा शिल्प समागम 2022 का आयोजन कहाँ? नई दिल्ली में। रायपुर छत्तीसगढ़ की जो कि राजधानी है, यहाँ पे तीन दिवसीय राष्ट्रीय जनजातीय नृत्य महोत्सव का आरंभ हुआ, अर्थात यहाँ पर आयोजित हुआ। मध्य प्रदेश में लाडली लक्ष्मी जो योजना थी उसी के तर्ज पर, अर्थात उसको आगे बढ़ाने के लिए, एक स्टेप आगे करने के लिए लाडली लक्ष्मी 2.0 योजना आरंभ हुई है। 2007 में लाडली लक्ष्मी योजना को प्रारंभ किया गया था। एमपी के जो लोग परीक्षा देने जा रहे हैं इस बात को याद रखिएगा। स्टेच्यू ऑफ बिलीफ हाल ही में काफी चर्चा में रहा। 29 अक्टूबर 2022 को नाथ द्वारा राजस्थान में ये शिव जी की मूर्ति है। 29 अक्टूबर 2022 को इसको जो है इस प्रतिमा का अनावरण किया गया। राजसमंद जिला में है, ध्यान रखिएगा नाथद्वारा जो है विश्व की चौथी सबसे भी ऊंची प्रतिमा भी है ये, और शिव जी की अभी तक की सबसे ऊंची प्रतिमा है। कितनी है? तीन सौ उनहत्तर फीट ऊंचाई है इसकी, अर्थात लगभग 112 मीटर। इसके अलावा अन्य जो स्टैच्यूज काफी चर्चा में है उनमें स्टैच्यू ऑफ पीस जो है जैनाचार्य विजय वल्लभ की है, 2020 में स्थापित की गई, अर्थात अनावरण किया गया था। पाली राजस्थान में ये 27 फीट है, छोटी है मतलब है। स्टैच्यू ऑफ इक्वलिटी जगत गुरु रामानुजाचार्य 216 फीट की ऊँची प्रतिमा है। प्रधानमंत्री ने स्वयं इसका अनावरण किया था। शमशाबाद तेलंगाना में, अर्थात हैदराबाद में ये स्थित है। स्टैच्यू ऑफ यूनिटी हर कोई जानता है, 2018 में सरदार पटेल की ये प्रतिमा है और विश्व की वर्तमान में सबसे ऊँची प्रतिमा है, पाँच सौ सत्तानवे फीट अर्थात एक सौ बयासी मीटर लगभग। कहाँ स्थित है? कावड़िया, गुजरात में, भरूच जिले में। दुनिया की बात करें तो पहले स्थान पे जो सब सबसे ऊँची प्रतिमा है, सबसे ऊँची मूर्ति है स्टैचू ऑफ यूनिटी की है, 122 मीटर, एक सौ बयासी मीटर। स्प्रिंग टेंपल उसके बाद स्थान आता है, चीन का है, एक सौ तिरपन मीटर। फिर लेक्यून सेक्ट यार, ये बुद्ध की प्रतिमा है, ये भी एक सौ पंद्रह दशमलव आठ मीटर म्यांमार में। और स्टैचू ऑफ बिलीफ 112 मीटर भारत में, ये चौथे स्थान पे है, शिव जी की जो प्रतिमा है। रणवीर सिंह को जो है फीफा 2022 भारत के जो भारत तरफ से ये ब्रांड एम्बेसडर है। होलोंगी ग्रीन फील्ड हवाई अड्डा, ये ईटानगर अरुणाचल प्रदेश में इस हवाई अड्डे का शुभारंभ किया गया। डोनी पोलो हवाई अड्डे के रूप में इसका नाम पुनर्नाम को नामकरण किया गया, शुभारंभ नहीं सॉरी, डोनी पोलो हवाई अड्डे के रूप में अब ये जाना जाएगा होलोंगी ग्रीनफील्ड हवाई अड्डे को। गिरिधर अरमाने भारत के नए रक्षा सचिव बनाए गए हैं। कौन? गिरिधर अरमाने। परिधीयकरण, पेरीफेरलाइजेशन, ये शब्द काफी चर्चा में रहा, पूछ सकता है। अनियोजित बस्तियों का विकास को परिधीकरण या पेरीफेरलाइजेशन के रूप में जाना जाता है। नई दिल्ली के संदर्भ में हाल ही में यह चर्चा में रहा। कोरोनल होल्स, जिस तरीके से आप देख रहे हैं कि सूर्य का कोरोना है और इस तरीके से होल्स बन जाते हैं कि एक इमोजी हंसता हुआ सूर्य दिखाई पड़ रहा है, तो इसी को कोरोनल होल्स के नाम से जो होल्स आप देख रहे हैं जाना जाता है। नासा द्वारा हाल ही में सूर्य के एक चित्र में सूर्य मुस्कुराते हुए प्रतीत हो रहा है। सौर कोरोना में अपेक्षाकृत शांत और कम घने प्लाज्मा का अस्थायी क्षेत्र, जो अस्थायी मतलब कुछ समय के लिए जो बन जाता है, इस तरीके से दिखाई पड़ता है, इसको ही कोरोनल होल्स बोलते हैं। सेन्ना स्पेक्टाबिलस एक आक्रामक प्रजाति का पौधा है जिसे सजावटी उपयोग के लिए दक्षिण अमेरिका से भारत लाया गया था। ध्यान रखिएगा, सेन्ना स्पेक्टाबिलस पूछ सकता है क्या है, एक आक्रामक प्रजाति का, आक्रामक मतलब जहाँ जाता है वहाँ की अन्य वनस्पतियों को नुकसान पहुंचाता है, कब्जा पूरी तरीके से कर लेता है और इस तरह से वहाँ पर इसका पूरी तरीके से राज हो जाता है। तो पर्यावरण की दृष्टि से ये काफी नुकसानदेह होता है। ठीक, तो मुदुमलाई टाइगर रिजर्व जो है, एमटीआर जो है, तमिलनाडु के नीलगिरी जिले में कर्नाटक, केरल और तमिलनाडु के जंक्शन पर जो कि स्थित है। यहाँ पर एक रिपोर्ट आई कि सिगुर पठार के पास 800 से 1200 हेक्टेयर भूमि पर सेन्ना स्पेक्टाबिलस का कब्जा हो चुका है। ठीक है, वहाँ पर काफी इसने नुकसान पहुँचाया है।
अमूर बाज, मणिपुर में इसका शिकार, हत्या और बिक्री पर प्रतिबंध लगा दिया गया है अमूर बाज के। ठीक, स्थानीय रूप से इसको अखुई पुइना के नाम से भी जानते हैं। चीन, मंगोलिया और रूस से ये प्रवास पर भारत आते हैं उत्तर पूर्वी राज्यों में। आमूर बाज की बात करें तो इसको आईयूसीएन रेड डाटा की सूची में लीस्ट कंसर्न के अंतर्गत रखा गया है। मणिपुर में शिकार, हत्या और बिक्री पर प्रतिबंध हाल ही में लगा दिया गया है। 3 नवंबर 2022 को पहला अंतरराष्ट्रीय बायोस्फीयर रिजर्व डे मनाया गया। कब? 3 नवंबर 2022 को। यूनेस्को के द्वारा 2021 में इसकी घोषणा की गई थी कि 3 नवंबर को मनाया जाएगा और पहली बार मनाया कब गया? इस बार, अर्थात 3 नवंबर 2022 को। विश्व network of biosphere reserve W N B R जो है 1971 में स्थापित हुआ था। यही इसके लिए नोडल होगा इसको मनाने के लिए। पी के सरकार ने रबी सीजन के लिए फास्फेटिक व पोटासिक उर्वरक सब्सिडी को दोगुना कर दिया गया। तो एन इसमें शामिल नहीं है, याद रहेगा। नाइट्रोजन इसमें शामिल नहीं है, फास्फोरस और पोटास है। तो सरकार ने रबी सीजन के लिए फास्फेटिक और पोटासिक उर्वरक सब्सिडी को दोगुना किया। नोट करने वाली बात है कि भारत का लक्ष्य 2025 से यूरिया आयात को समाप्त करना है। कब से? 2025 से। स्क्वैश, दक्षिण कोरिया में आयोजित फाइनल में कुवैत को हराकर भारत ने एशियाई स्क्वैश टीम चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीता और ये ऐसा पहली बार हुआ है कि भारत ने इसमें स्वर्ण पदक जीता है। परमा क्राइसिस, कोलिंस डिक्शनरी का वर्ड ऑफ द ईयर 2022 घोषित हुआ। अस्थिरता व असुरक्षा का काल के रूप में इसको परिभाषित किया जाता है। बेंजामिन नेतन्याहू इजराइल के नए प्रधानमंत्री बन गए हैं। ये इसके पहले भी थे, लेकिन बीच में नेफ्ताली बेनेट आ गए थे, फिर से ये बेंजामिन नेतन्याहू बन गए हैं। मुंद्रा जो कि गुजरात में स्थित है, अडानी ग्रुप द्वारा देश के सबसे बड़े पवन टरबाइन की स्थापना यहाँ पर की गई है। 200 मीटर लंबा यह टरबाइन है। अरुणाचल प्रदेश पूर्वोत्तर का पहला मत्स्य संग्रहालय कहाँ बनेगा? अरुणाचल प्रदेश में बनेगा। भोपाल शहर के रास्तों का नाम न सिर्फ भोपाल का बल्कि भोपाल सहित बावन जिलों में पहला भोपाल यहाँ मैंने लिखा क्योंकि पहला शहर भोपाल रहा जहाँ पे शहर के रास्तों का नाम प्रदेश की लाडली लक्ष्मी के नाम पर होगा। एक लाडली लक्ष्मी पथ सभी शहरों में होगा। तो भोपाल में इस तरह से एक शहर, एक सड़क को लाडली लक्ष्मी पथ घोषित किया गया। इस तरह से बावन जिलों में ये किया गया। श्रीनगर भारत का पहला तैरता वित्तीय साक्षरता शिविर कहाँ पे? श्रीनगर में ये आयोजित किया गया। प्रोफेसर रमेश अरोड़ा पहला डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद पुरस्कार इनको प्राप्त हुआ, प्रोफेसर रमेश अरोड़ा को। एशियाई महाद्वीप शतरंज चैंपियनशिप पुरुष वर्ग में आर प्रज्ञानंद ने जीता और महिला वर्ग में पी वी नंदिथा ने। धारा मस्टर्ड हाइब्रिड टू डीएमएच sorry eleven DMH eleven सरसों की आनुवंशिक रूप से तैयार प्रजाति है। हाल ही में जेनेटिक इंजीनियरिंग मूल्यांकन कमेटी के द्वारा इसको, इसके प्रयोग को अनुमति दे दी गई। तो बीटी कपास के बाद ये दूसरी फसल हो गई है अनुमति प्राप्त करने वाली। बोनालू उत्सव, बोनालू त्योहार, ये तेलंगाना का पारंपरिक उत्सव है। महाकाली की इसमें पूजा की जाती है। पोथाराजू काली के भाई इसमें एक चर्चित पात्र होता है। बांग्ला नृत्य द हंड्रेड ड्रम्स भी इसको कहते हैं, द हंड्रेड ड्रम्स के नाम से भी जानते हैं इस नृत्य को। गारो जनजाति के द्वारा मेघालय, नागालैंड और असम में ये मनाया जाता है, ये नृत्य किया जाता है। ट्विन ट्रांजिशन, जुड़वा संक्रमण, अर्थात पर्यावरण का लक्ष्य निर्धारित करना और उसके अनुसार जो है तकनीकी सुधार करना, ये दोनों चीजें इसमें शामिल हैं। डब्ल्यू ई एफ विश्व आर्थिक मंच के द्वारा सतत विकास की कुंजी के रूप में इसका प्रतिपादन किया गया है। ट्विन ट्रांजिशन पूछ सकता है यूपीएससी में विशेषकर। कार्डी गोल्ड नैनो पार्टिकल्स भारतीय वैज्ञानिकों द्वारा विकसित ये औषधि है। हाल ही में जर्मनी से अंतरराष्ट्रीय पेटेंट इसको प्राप्त हुआ है। अनुकूलन अंतराल एडॉप्टेशन गैप रिपोर्ट यूएनईपी संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम के द्वारा इसको जारी किया गया। 2014 में ये पहली बार जारी हुआ था, इतना याद रखिए। ई के जानकी अम्मल 125वीं जयंती इनकी मनाई गई, केरल में जो है इनका जन्म हुआ था। वनस्पति विज्ञान बॉटनी में पीएचडी करने वाली पहली भारतीय महिला थी ई के जानकी अम्मल। गन्ने का संकर, सेव द साइलेंट वैली आंदोलन, इन सब चीजों से जुड़ी हुई थी। स्विट्जरलैंड रेटियन रेलवे द्वारा दुनिया की सबसे लंबी यात्री ट्रेन चालित की गई। 1910 मीटर की ये यात्री ट्रेन है, 100 कोच इसमें लगे हुए हैं। विराट कोहली टी ट्वेंटी विश्व कप में लगातार तीन मैचों में अर्धशतक बनाने वाले अर्थात हैट्रिक लगाने वाले पहले खिलाड़ी बन गए हैं। अरुणा साईराम फ्रांसीसी सरकार द्वारा शेवेलियर पुरस्कार इनको प्रदान किया गया, अरुणा साईराम को। श्याम सरन नेगी किन्नौर हिमाचल प्रदेश में एक सौ छह वर्ष की आयु में इनका निधन हो गया। भारत के ये पहले मतदाता थे, ठीक है, उन्नीस सौ बावन के आम चुनाव में इन्होंने मतदान किया था। शुभ्रकांत पंडा फिक्की के नए अध्यक्ष होंगे, संजीव मेहता का यह स्थान लेंगे। Federation of Indian chamber of commerce के रूप में फिक्की को जाना जाता है। गैर सरकारी व्यापार संघ है। 1927 में गांधी जी की सलाह पर घनश्याम दास बिड़ला और पी डी टंडन के द्वारा इसकी स्थापना की गई थी। हेडक्वार्टर इसका नई दिल्ली में है। <clears throat> सात नवंबर को राष्ट्रीय कैंसर जागरूकता दिवस के रूप में मनाया जाता है, 2014 से मनाया जाता है ये। पोलैंड यूएसए की साझा साझेदारी में पहला परमाणु ऊर्जा संयंत्र बनाएगा। कौन? पोलैंड। पुष्पांजलि समारोह भारतीय सेना के द्वारा श्रीनगर में आयोजित हुआ। भूपेंद्र यादव कोप 27 में भारत से नेतृत्व इन्होंने किया, भारत तरफ से। शर्म अल शेख में, मिस्र के शर्म अल शेख में ये आयोजन हुआ कोप 27 का। इन्होंने इंडिया पवेलियन का वहां पे उद्घाटन किया। जियो <clears throat> जो कंपनी है जियो रिलायंस की, चौबीसवें विश्व संचार पुरस्कार क्लाउड नेटिव अवार्ड से ये नवाजा गया। लियोनल मेसी जो कि फुटबॉल खिलाड़ी हैं, बाइजू ने एजुकेशन फॉर ऑल पहल का ग्लोबल एम्बेसडर इनको बनाया है। कर्नाटक में स्कूली छात्रों के लिए प्रतिदिन 10 मिनट योग अनिवार्य किया गया। केरल में एक लाख छात्रों को फुटबॉल प्रशिक्षण देने की घोषणा की गई। Aadhaar Mitra unique identification authority of India जो यू I D A I है, इसके द्वारा लॉन्च चैट बॉट है। क्या नाम है? आधार मित्र। डच झील, डल झील सॉरी, ये श्रीनगर में स्थित है, प्रसिद्ध झील है, आपको पता है। इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक द्वारा भारत का पहला फ्लोटिंग वित्तीय साक्षरता शिविर यहाँ पर आयोजित किया गया। राधा कृष्ण समिति, इसको शिक्षा मंत्रालय द्वारा उच्च शिक्षण संस्थानों के लिए गठित किया गया है। राधा कृष्ण समिति पूछ सकता है किससे संबंधित है। मेघालय पूर्वोत्तर में जल संबंधी खेलों को बढ़ावा, जो जल से संबंधित खेल हैं, तैराकी हो या अन्य हो गया, उसको बढ़ावा देने के लिए राइजिंग सन वाटर फेस्ट 2022 यहाँ पर आयोजित किया गया। मोहम्मद तैयब इकराम अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ के ये अध्यक्ष बनाए गए हैं। नरेंद्र बत्ता ने कुछ समय पहले इस्तीफा दे दिया था, उनके स्थान पे कहाँ के हैं? पाकिस्तान के हैं। सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी क्रिकेट की ट्रॉफी है। मुंबई ने हिमाचल प्रदेश को हराकर पहली बार सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी जीत ली। ओलाफ शोल्ज ये चांसलर हैं जर्मनी के। पिछले तीन वर्षों में चीन का दौरा करने वाले पहले जी सेवन के ये नेता बने। रूस 2022-23 के दौरान भारत से पिग आयरन का सबसे बड़ा आयातक देश बन गया। बेदू, चीन ने उपग्रह नेविगेशन प्रणाली लॉन्च की, इसका नाम क्या है? बेदू, आपको पता है। केरल राज्य सड़क परिवहन निगम को सर्वश्रेष्ठ सार्वजनिक परिवहन सेवाओं के लिए राष्ट्रीय पुरस्कार नवाजा गया। लखपति दीदी, ये उत्तराखंड के मुख्यमंत्री के द्वारा 4 नवंबर 2022 को देहरादून में इस मेले का उद्घाटन किया गया। राज्य की महिलाओं को सशक्त बनाने के लिए जो सेल्फ हेल्प ग्रुप्स से जुड़ी महिलाएँ हैं, एक दशमलव दो पाँच लाख महिलाओं को लखपति बनाया जाएगा इस अभियान के माध्यम से। उज्जैन दुनिया की पहली वैदिक घड़ी कहाँ पे स्थापित की गई? उज्जैन में। एक दशमलव एक पाँच डिग्री सेल्सियस, ये क्यों चर्चा में रहा? ये डिग्री सेल्सियस मैंने क्यों गोला किया है? क्योंकि ये याद रहे आपको। विश्व मौसम विज्ञान संगठन के अनुसार वर्ष 2022 में एक दशमलव एक पाँच डिग्री सेल्सियस अधिक गर्मी रही पिछले वर्ष की तुलना में। ठीक है।
8 नवंबर 2022 को विश्व शहरीकरण दिवस या विश्व नगर नियोजन दिवस, वर्ल्ड टाउन प्लानिंग डे के रूप में मनाया जाता है। ISOCARP international society of city and regional planners के द्वारा इसका आयोजन किया जाता है। 1965 में द उन्नीस सौ पैंसठ में आइसोकार्प की स्थापना हुई। द हेग नीदरलैंड में इसका मुख्यालय है। ईडब्ल्यूएस आरक्षण संबंधी एक याचिका पर सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई हुई। पाँच जजों की पीठ ने तीन दो के बहुमत से 103वें संविधान संशोधन अधिनियम को वैध ठहराया। सीडीएस, जो आपको पता है कि पूर्व सीडीएस जनरल बिपिन रावत थे, भारत के पहले सीडीएस थे, चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ थे। अजीत डोभाल और प्रसून जोशी, इनके अलावा भी दो लोगों को, अर्थात कुल पाँच लोगों को उत्तराखंड गौरव सम्मान से सम्मानित किया गया। लंदन में वर्ल्ड ट्रेवल मार्केट 2022 का आयोजन किया गया। कहाँ पे? लंदन में। डॉक्टर मोहम्मद इरफान अली, ये गुयाना के राष्ट्रपति हैं। सत्रहवें भारतीय प्रवासी दिवस में ये मुख्य अतिथि होंगे, जो कि इंदौर में आयोजित होने वाला है 2023 में। गुयाना की राजधानी जॉर्ज टाउन है। गुयाना डॉलर यहाँ की मुद्रा है। गुयाना एक दक्षिण अमेरिकी देश है। थीम क्या होगी इस बार जो सत्रहवां प्रवासी भारतीय दिवस होगा? Diaspora reliable partner for, for India's progress in Amrit Kaal. BWF para badminton विश्व चैंपियनशिप जापान की राजधानी टोक्यो में आयोजित हुआ। इसमें प्रमोद भगत, मनीषा रामदास क्रमशः पुरुष और महिला वर्ग में दोनों ने स्वर्ण पदक जीते। डेगू जो कि दक्षिण कोरिया का शहर है, यहाँ पंद्रहवीं एशियाई एयर गन चैंपियनशिप 2022 आयोजित हुई। कहाँ पे? डेगू, दक्षिण कोरिया का जो कि शहर है। वाई के सी वाडियारी अंतर्राष्ट्रीय कन्नड़ पुरस्कार 2022 से सम्मानित किए गए। अक्टूबर माह में रूस भारत का सबसे बड़ा तेल आपूर्तिकर्ता देश बन गया। कौन? रूस। सोनपुर मेला जो कि बिहार में लगता है और पुष्कर मेला राजस्थान में अभी हाल ही में दोनों आयोजित हुए। चेस इन स्कूल प्रोग्राम ये कहाँ पर आयोजित किया गया? राजस्थान सरकार के द्वारा राजस्थान में। इसरो जापान के साथ चाँद के अंधेरे वाले हिस्से का रहस्य खोजने के लिए समझौता हुआ इसरो और जापान की जो अंतरिक्ष एजेंसी है उसके मध्य। ऋतुराज अवस्थी ये बाईसवें विधि आयोग के अध्यक्ष बने। तीन वर्षों तक के लिए इनका कार्यकाल रहेगा। ये पूर्व चीफ जस्टिस हैं कर्नाटक हाई कोर्ट के। फ्लोरेंस नाइटिंगेल अवार्ड 2021 ये शशिकला पांडे, गंगा जोशी उत्तराखंड की हैं और सुमन दुबे, लिसी अचक क्युंजू उत्तर प्रदेश की हैं। इन, इनके सहित कुल इक्यावन लोगों को दिया गया। पूरी लिस्ट याद रखने की जरूरत नहीं है, इतना महत्वपूर्ण नहीं है।
Justice D Y Chandrachud Bharat के पचासवें सीजेआई हो गए, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया हो गए सुप्रीम कोर्ट के। विक्रम एस ट्वेल्व भारत का पहला निजी तौर पर विकसित प्रक्षेपण यान है। क्या नाम है? Vikram S twelve. Sky route जो संस्था है, निजी स्पेस एजेंसी है भारत की, उसने इसको बनाया है। Kerala one India one gold rate नीति के तहत भारत में सोने की एक समान नीति लागू करने वाला पहला राज्य बन गया। कौन? केरल। नई दिल्ली में 2023 में महिला विश्व कप मुक्केबाजी का आयोजन होगा। यह तीसरी बार होगा जब नई दिल्ली या भारत में इसका आयोजन होगा। इसके पहले 2006 और 2018 में यह हो चुका है। सुभाष बाबू बेली के एशफोर्ड पदक प्राप्त करने वाले पहले भारतीय हो गए हैं। ये भारतीय वैज्ञानिक हैं, मेडिसिन के क्षेत्र में ये कार्य करते हैं। अरुणा मिलर अमेरिका के मैरीलैंड राज्य की लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं। पहली भारतीय मूल की तथा दक्षिण एशियाई महिला है जो कि अमेरिका के मैरीलैंड राज्य की लेफ्टिनेंट गवर्नर बनी है। अर्थात अमेरिका के किसी राज्य की इस पद पर पहुँचने वाली पहली भारतीय मूल की और दक्षिण एशिया की भी पहली महिला है। जी साथियान और मानिका बत्रा टेबल टेनिस विश्व रैंकिंग में टॉप फाइव में जगह बनाने वाली पहली भारतीय मिश्रित युगल जोड़ी बनी है। निकोबार परियोजना पर्यावरण मंत्रालय के द्वारा ग्रेट निकोबार द्वीप में अवसंरचना विकास के लिए निकोबार परियोजना को मंजूरी दी गई है।
नताशा पिकमुसर स्लोवानिया की पहली महिला राष्ट्रपति बन गई हैं। कौन? नताशा पिकमुसर। भारत अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेला 2022 ये प्रगति मैदान नई दिल्ली में आयोजित हुआ। इसकी थीम क्या थी इस बार की? Vocal for local, local to global. Focus राज्य उत्तर प्रदेश और केरल थे। ग्रेग बार्कले न्यूजीलैंड के हैं, आईसीसी के पुनः अध्यक्ष निर्वाचित हो गए। वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन ये मैसूर और चेन्नई के मध्य ये एक्सप्रेस ट्रेन चलाई गई हाल ही में, जो कि दक्षिण भारत की पहली वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन है। मधु कांकरिया इकतीसवें बिहारी पुरस्कार से सम्मानित किए गए। इसके साथ ही डॉक्टर माधव हादा, इनको बत्तीसवें बिहारी पुरस्कार सम्मानित किया गया। दोनों की जो रचनाएँ हैं क्रमशः मधु कांकरिया की हम यहाँ थे के लिए और डॉक्टर माधव हाडा को जो बत्तीसवें बिहारी पुरस्कार सम्मानित किए गए पंचरंग चोला पहन सखीरी इस रचना के लिए। लवलीना बोरगोहेन एशियाई मुक्केबाजी चैंपियनशिप में इन्होंने स्वर्ण पदक जीता पचहत्तर के जी वर्ग में, वहीं परवीन हुड्डा ने तिरसठ के जी वर्ग में स्वर्ण पदक जीता। स्टेच्यू ऑफ प्रॉस्पेरिटी ये बेंगलुरु में, बेंगलुरु के सॉरी बेंगलुरु जो शहर है, कर्नाटक की राजधानी है, उसके संस्थापक नाद प्रभु कैंपेगौड़ा, इनकी 108 फीट ऊंची कांस्य की प्रतिमा है। प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा इसका अनावरण किया गया। नीरज चोपड़ा स्विट्जरलैंड के मैत्री राजदूत बनाए गए हैं। टशीगंग, ये क्या है? दुनिया का सबसे ऊंचा मतदान केंद्र है, हिमाचल प्रदेश में स्थित है। क्या नाम है? टशीगंग। उत्तर प्रदेश में 2023 में खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स की मेजबानी की जाएगी। उत्तर प्रदेश करेगा इनकी मेजबानी। तीसरी बार यह आयोजन होगा। पहली बार 2020 में उड़ीसा ने मेजबानी की थी, दूसरी बार कर्नाटक ने की थी। उड़ीसा में 2020 में आयोजित हुआ था, 2022 में कर्नाटक में आयोजित हुआ, अभी 2023 में खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स उत्तर प्रदेश में आयोजित होंगे। राष्ट्रीय खेल पुरस्कार 2022 मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार अचंता शरत कमल को टेबल टेनिस खिलाड़ी हैं, इनको दिया गया। 25 खिलाड़ियों को अर्जुन पुरस्कार दिया गया, चार को द्रोणाचार्य पुरस्कार मौलाना अबुल कलाम आजाद ट्रॉफी गुरु नानक देव विश्वविद्यालय अमृतसर को दिया गया। इन आवर लाइफ टाइम ये कोप 27 में भारत द्वारा आरंभ पहल है। क्या नाम है? इन आवर लाइफ टाइम। इसमें 18 से 23 वर्ष के युवा को प्रोत्साहित किया जाएगा पर्यावरण संरक्षण के लिए। ध्यातव्य है कि पीएम मोदी द्वारा जून 2022 में लाइफ स्टाइल फॉर एनवायरनमेंट अर्थात लाइफ मूवमेंट की शुरुआत की गई थी। ये पूछ सकता है, याद रखिएगा। ग्लोबल शील्ड कोप 27 में शुरू जलवायु आपदा सहायता योजना है। पाकिस्तान, घाना और बांग्लादेश ये पहले लाभार्थी होंगे इसके तहत लाभ पाने वाले। कुरुक्षेत्र अर्थात हरियाणा में अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव आयोजित हुआ। टी ट्वेंटी पुरुष क्रिकेट विश्व कप इंग्लैंड ने पाकिस्तान को हराकर दूसरी बार ये जीत लिया। Sam Curran man of the tournament और मैन ऑफ द मैच दोनों रहे। बिली जीन किंग कप 2022 महिला टेनिस टूर्नामेंट है। स्विट्जरलैंड ने ऑस्ट्रेलिया को हराकर पहली बार ये टूर्नामेंट जीत लिया। संयुक्त राष्ट्र पॉपुलेशन प्रोस्पेक्टर रिपोर्ट संयुक्त राष्ट्र द्वारा जारी हो गई है। इसके अनुसार 15 नवंबर को दुनिया की आबादी 8 अरब हो गई। ठीक है, भारत जनसंख्या में दो अर्थात 15 नवंबर 2022 को भारत जनसंख्या में कब तक चीन को पीछे छोड़ देगा, तो इसने कहा है 2023 में पीछे छोड़ देगा। इसके साथ ही रिपोर्ट में कहा गया कि 2080 में दुनिया की आबादी 10.4 अरब तक पहुंच जाएगी। वहीं दो 2050 में 9.7 अरब हो जाएगी और 2030 में ये 8.5 अरब हो जाएगी। युद्ध अभ्यास 2022 अर्थात एक बात और कही गई इसमें निष्कर्ष की 1950 के बाद से वर्तमान में अगर देखा जाए तो सबसे धीमी गति से जनसंख्या में वृद्धि हो रही है। युद्ध अभ्यास 2022 ये भारत और यूएसए का सैन्य अभ्यास है, हाल ही में आयोजित हुआ। वैक्सीन इंजेक्टिंग होप ये नई दिल्ली में आयोजित किया गया। संस्कृति मंत्री अर्जुन मेघवाल द्वारा इसका उद्घाटन किया गया। सत्रहवां जी ट्वेंटी सम्मेलन बाली इंडोनेशिया में शुरू हुआ।
थीम इसकी क्या रही याद रखिएगा, एक साथ ठीक हो मजबूत हो, रिकवर टुगेदर रिकवर स्ट्रॉन्गर। प्रधानमंत्री मोदी इसमें शामिल हुए। सी विजिल जो है ये भारतीय नौसेना तथा भारतीय तटरक्षक बल द्वारा ये संयुक्त अभ्यास आयोजित किया गया सी विजिल के नाम से। सी विजिल के नाम से एक ऐप भी है जो चुनाव आयोग द्वारा जारी किया गया था, वो अलग है, ये अभ्यास है। 11 नवंबर को राष्ट्रीय शिक्षा दिवस के रूप में मनाया जाता है, 2008 से आरंभ हुआ था इसको मनाने का। 12 नवंबर को विश्व निमोनिया दिवस के रूप में मनाया जाता है, 2009 में शुरुआत हुई थी इसकी। 13 नवंबर को विश्व दयालुता दिवस के रूप में मनाते हैं। 14 नवंबर को राष्ट्रीय बाल दिवस के रूप में मनाते हैं। जवाहरलाल नेहरू का जन्म 14 नवंबर अठारह सौ उन्यासी में अठारह सौ नवासी में हुआ था, यहाँ 19 लग गया है गलती से। 15 नवंबर को राष्ट्रीय जनजाति गौरव दिवस मनाया गया। ये पहली बार 2021 मनाया गया था, अर्थात इस बार दूसरी बार था जब राष्ट्रीय जनजाति गौरव दिवस मनाया गया। 15 नवंबर 1875 को बिरसा मुंडा का जन्म हुआ था। झारखंड में धरती आबा के नाम से भी इनको जाना जाता है। उन्गुलान जो आंदोलन था अंग्रेजों के विरुद्ध, उसमें इन्होंने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। जल जंगल जमीन का इन्होंने ही नारा दिया था। जो आदिवासी चेतना है उसको जागृत करने में काफ़ी इनका योगदान रहा। तो 15 नवंबर को इसीलिए चिन्हित किया गया राष्ट्रीय जनजाति गौरव दिवस के रूप में मनाने के लिए। 16 नवंबर को राष्ट्रीय प्रेस दिवस के रूप में मनाया जाता है। क्यों? क्योंकि 16 नवंबर उन्नीस को ही भारत प्रेस परिषद की स्थापना हुई थी। जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2023 ये जारी किया गया है जर्मन वॉच के द्वारा, 2005 से ही जारी किया जाता है इसको। प्रथम तीन स्थान पे इस सूचकांक में कोई देश नहीं है। चौथे स्थान पे अर्थात सूची में पहले स्थान पे शीर्ष पे है डेनमार्क है। दूसरे पे अर्थात पांचवें स्थान पे अगर देखा जाए नंबर में तो स्वीडन है। भारत इसमें आठवें स्थान पे, इस तरह से देखा जाए तो पहली बार भारत अगर तीन क्रम अर्थात जिसमें कोई देश शामिल नहीं है उसको हटा दिया जाए तो पहली बार टॉप फाइव में भारत शामिल हो गया है। 2022 और 2021 में भारत की रैंक दसवीं थी इसमें। उनसठ देश और यूरोपियन यूनियन जो कि वैश्विक ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन का 90 प्रतिशत से अधिक उत्सर्जन के लिए जिम्मेदार हैं, उनके लिए सूचकांक जारी किया जाता है। लीड आईटी सम्मेलन, ये कोप 27 में भारत और स्वीडन ने इसकी मेजबानी की लीड आईटी की। औद्योगिक क्षेत्रों जिनका कार्बन उत्सर्जन कम करना कठिन है उन पर ये ध्यान केंद्रित करता है लीड IT.
अचंता शरद कमल काफ़ी चर्चा में है और चूँकि इनको खेल रत्न पुरस्कार मिला है इसलिए पूछ सकता है इनके बारे में, तो ध्यान रखिएगा टेबल टेनिस खिलाड़ी हैं। मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार 2022 दिया गया। अंतर्राष्ट्रीय टेबल टेनिस महासंघ में एथलीट आयोग में चुने जाने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी ये भी बन गए हैं। अरविंद विरमानी नीति आयोग के पूर्णकालिक सदस्य इनको नियुक्त किया गया है। किसको? अरविंद विरमानी को हाल ही में। अबू धाबी पहली ग्लोबल मीडिया कांग्रेस का आयोजन कहाँ हुआ है? अबू धाबी यूएई में। मालाबार अभ्यास जो कि नौसैन्य अभ्यास है, चार देश इसमें भाग लिए। कौन कौन? इंडिया, यूएस, यूएसए, ऑस्ट्रेलिया और जापान। जापान सी में इसके 26वें संस्करण का आयोजन हुआ है। विक्रम एस भारत का पहला निजी रॉकेट है। स्काई रूट एरोस्पेस द्वारा ये बनाया गया है। अभी कुछ मैंने चर्चा भी की इसकी। इन स्पेस जो कि Indian National Promotion and Authorisation Centre है, भारत के निजी क्षेत्र में स्पेस विमानन को मंजूरी प्रदान करने वाली शीर्ष संस्था है, इसके द्वारा इसको अधिकृत किया गया है। इन स्पेस 2020 में स्थापित हुआ था, अहमदाबाद में इसका मुख्यालय है। जी ट्वेंटी देखिए सत्रहवां जो है अभी हाल ही में इंडोनेशिया के बाली में हुआ 2022 में, अठारहवां 2023 में भारत में होगा नई दिल्ली में। आर्टेमिस नासा का चंद्र अभियान है, क्या नाम है इसका? आर्टेमिस कार्यक्रम। फ्लोरिडा से एस एल एस जो कि थ्री तीन मंजिला बत्तीस मंजिला रॉकेट है, इसके द्वारा इसको लॉन्च किया गया। POSOCO power system operation corporation limited, इसका नाम बदलकर grid controller of India limited कर दिया गया है। हालांकि इतना जरूरी नहीं है ये। अभी हाल ही में किस टाइगर रिजर्व में हाथी दत्तक ग्रहण परियोजना शुरू की? तो अनामलाई टाइगर रिजर्व जो कि तमिलनाडु में स्थित है। भारत जो है MAC mangrove alliance for climate में कोप 27 के दौरान शामिल हो गया मैक में। ठीक, मैक की बात करें तो कोप 27 जो आयोजित हुआ है मिस्र के शर्म अल शेख में, यहीं पर इसकी स्थापना हुई इंडोनेशिया और यूएई के संयुक्त पहल पर। इसमें UAE, Indonesia, Bharat, Sri Lanka, Australia, Japan और स्पेन शामिल हो गए हैं अब तक। Mars methane alert and response system COP 27 Sharm el Sheikh में जो आयोजित हुआ, मार्स को लॉन्च किया गया। Goa G O W A global offshore wind alliance हाल ही में, अर्थात 2000, इसको ध्यान रखिएगा कोप 27 में इसका गठन नहीं हुआ है, इसके पहले सितंबर में ही इसका, इसकी स्थापना हुई थी 2022 सितंबर में। नौ देश हाल ही में इसमें नए, नौ नए देश शामिल हो गए हैं। तमिलनाडु कावेरी दक्षिण वन्य जीव अभ्यारण्य राज्य का सत्रहवां वन्यजीव अभ्यारण्य घोषित हो गया। तो कावेरी दक्षिण वन्यजीव अभ्यारण्य जो कि तमिलनाडु में स्थित है, सत्रहवां वन्यजीव अभ्यारण्य राज्य का घोषित हुआ तमिलनाडु का। No money for terror conference, इसका तीसरा संस्करण गृह मंत्रालय की अध्यक्षता में भारत सरकार की मेजबानी में आयोजित हुआ, नई दिल्ली में आयोजित हुआ। 75 से अधिक देशों ने इसमें भाग लिया। ये पहला जो कॉन्फ्रेंस था 2018 में पेरिस में आयोजित हुआ था, दूसरा मेलबर्न में आयोजित हुआ था 2019 में, उसके बाद कोविड काल में आयोजित नहीं हुआ। इस वर्ष तीसरा संस्करण भारत में आयोजित हुआ। गोवा के बारे में हम लोग पढ़ रहे थे, कुछ और जानकारी इसके बारे में। सितंबर 2022 में अंतर्राष्ट्रीय अक्षय ऊर्जा एजेंसी IRENA के नेतृत्व में इसकी स्थापना हुई थी। 2009 बान जर्मनी में IRENA की स्थापना हुई थी। ठीक है, अबू धाबी में इरीना का मुख्यालय भी है। पूछेगा IRENA का, अंतर्राष्ट्रीय अक्षय ऊर्जा एजेंसी का मुख्यालय कहाँ है, तो अबू धाबी में है, यूएई में। ठीक है, गोवा की स्थापना के लिए जो संस्थापक इसके हैं मुख्यतः IRENA, Denmark और global wind energy council. Bharat इसका सतहत्तरवां संस्थापक सदस्य है किसका, IRENA का, याद रखिएगा। फ्रिजियन कैप पुरातन फ्रांसीसी सभ्यता का प्रतीक लाल टोपी है। 2024 में जो पेरिस ओलंपिक होगा और पैरालंपिक होगा उसका शुभंकर घोषित कर दिया गया है फ्रीजियन कैप को। अंतर केवल इतना है कि पैरालंपिक में एक पैर जो है उसमें मशीन लगी हुई है इसमें, ठीक है, कृत्रिम पैर लगा हुआ है। होमर, ये कैम्ब्रिज डिक्शनरी को 2022 के लिए, कैम्ब्रिज डिक्शनरी ने इस शब्द को 2022 के लिए वर्ड ऑफ ईयर घोषित किया है। बेसबॉल में होम रन शब्द से ये संबंधित है। Sea sword, anti terrorism anti narcotics के अगेंस्ट ये अभ्यास हाल ही में जापान के नेतृत्व में आयोजित हुआ। उत्तर पश्चिमी अरब सागर में आयोजन हुआ है। भारत से आईएनएस त्रिकंद इसमें शामिल हुआ है। भारतीय सौर ऊर्जा निगम कोप 27 के कारण काफी चर्चा में रहा यह निगम। इस निगम की स्थापना 2011 में हुई थी, नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय के अंतर्गत। मुद्रा निगरानी सूची ध्यान रखिएगा, मुद्रा निगरानी सूची जो है यूएसए की एक सूची है जिसमें एक बार यदि किसी देश को शामिल कर लिया जाता है, ठीक, उसको दो वर्षों तक उसमें रहना पड़ता है। तो यूएसए ने भारत सहित इटली, मैक्सिको, थाईलैंड और वियतनाम को अपनी मुद्रा निगरानी सूची से अभी हटाया है, इसलिए चर्चा में आया। तीन आधार इस सूची में शामिल करने के होते हैं। व्यापार अधिशेष, अर्थात यूएसए के साथ ऐसा तो नहीं कि फायदा पूरा यही देश ले जा रहा है। चालू खाता अधिशेष और मुद्रा बाजार में कितना हस्तक्षेप, इस आधार पर निगरानी की जाती है इस पर। एक बार सूची में आ जाने पर अगले दो वर्षों तक इसमें रहना पड़ता है। यही कारण है कि भारत को अब जाके इससे हटाया गया है। रूल ऑफ लॉ इंडेक्स 2022 हाल ही में जो जारी हुआ है, भारत सतहत्तरवें स्थान पे है, डेनमार्क पहले स्थान पे। पहले केवल इतना याद रखना है आपको। जगदम्बा जो कि शिवाजी की तलवार का नाम है, महाराष्ट्र सरकार द्वारा लंदन से लौटाने का प्रयास किया जा रहा है, इसकी घोषणा की गई है। चेन्नई रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड को भारत के पहले मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क कहाँ पर, चेन्नई में स्थापित करने के लिए इस प्रोजेक्ट के लिए पुरस्कृत किया गया। 19 नवंबर को विश्व शौचालय दिवस के रूप में मनाया जाता है। पहली बार 2001 में इसका आयोजन किया गया था। इंदिरा गांधी जयंती के रूप में भी 19 नवंबर को मनाते हैं, इसी दिन इनका जन्म हुआ था। Nal Nada until we meet again Ruskin Bond की नई पुस्तक है, लॉन्च हुई है, पूछ सकता है। भोपाल रेलवे स्टेशन, इसको चार star four star eat right station का प्रमाण पत्र दिया गया। पूर्वी तिमोर जो कि आसियान के द्वारा सैद्धांतिक रूप से स्वीकृत कर लिया गया है, बहुत जल्द ग्यारहवें सदस्य के रूप में पूर्वी तिमोर इसका बन जाएगा। ब्रिटेन कबड्डी विश्व कप 2025 की मेजबानी करेगा, तो पहली बार होगा कि एशिया के बाहर इसका आयोजन होगा। भारत बाजरा का वैश्विक उत्पादन में 41 प्रतिशत के साथ अग्रणी राष्ट्र ये भारत बन गया है। बाजरा का कितना प्रतिशत पूछेगा, इकतालीस प्रतिशत। Shahrukh Khan global icon award 2022 से नवाजे गए। अरुणाचल प्रदेश दुनिया की पहली ड्रोन मध्यस्थता पशुधन टीकाकरण सेवा कहाँ पर लॉन्च की गई? अरुणाचल प्रदेश में। हल्द्वानी उत्तराखंड में भारत की पहली एस्टो पार्क कम साइंस सिटी विकसित की गई है। राजीव कुमार भारत के मुख्य निर्वाचन आयुक्त जो है, ये नेपाल में चुनाव के लिए अंतर्राष्ट्रीय पर्यवेक्षक के रूप में आमंत्रित किए गए। हल्द्वानी इसलिए भी चर्चा में है क्योंकि उत्तराखंड हाईकोर्ट जो कि नैनीताल में था, इसको हल्द्वानी ट्रांसफर कर दिया गया, शिफ्ट कर दिया गया। आइजोल अंतर्राष्ट्रीय पर्यटन मार्ट का आयोजन कहाँ हुआ? आइजोल में।
कामेंग हाइड्रो पावर स्टेशन ये अरुणाचल प्रदेश में स्थित है। प्रधानमंत्री के द्वारा इस हाइड्रो पावर स्टेशन का उद्घाटन हुआ। इसके साथ ही प्रधानमंत्री ने अरुणाचल प्रदेश की पहली ग्रीन फील्ड एयरपोर्ट का भी उद्घाटन किया। दलाई लामा को गांधी मंडेला शांति पुरस्कार से सम्मानित किया गया हिमाचल प्रदेश सरकार के द्वारा। तबस्सुम जो कि भारतीय अभिनेत्री, इनका निधन हो गया। मैरी कॉम आईओए की एथलीट कमीशन की अध्यक्ष बनी है, ठीक है, जो इंटरनेशनल ओलंपिक एसोसिएशन, एसोसिएशन है उसकी एथलीट कमीशन की अध्यक्ष बनी है। लांस नायक मंजू भारतीय सेना की पहली महिला स्काई ड्राइवर बनी है। कौन? लांस नायक मंजू। मुंबई में लेखाकारों अकाउंटेंट्स की 21वीं विश्व कांग्रेस का आयोजन हुआ। मनिका बत्रा एशियाई कप टेबल टेनिस में इन्होंने कांस्य जीता। हैदराबाद जियो स्मार्ट इंडिया 2022 शिखर सम्मेलन का आयोजन हुआ हैदराबाद में। पंद्रहवां एशियाई एयर गन चैंपियनशिप डेगू दक्षिण कोरिया में जो कि आयोजित हुआ, इसका समापन जब हुआ तो भारत एक तरह से पूरी तरीके से इस टूर्नामेंट में एक तरफा जीतता हुआ कुल 28 प्रतिस्पर्धाओं में 25 स्वर्ण जीते भारत ने, अर्थात 28 में से 25 भारतीयों ने जीत लिए। इसमें 9 रजत और 4 कांस्य भी शामिल है। इसका मतलब भारतीयों ने ही भारतीयों को कई टूर्नामेंट में हराया। कुल 38 पदक भारत ने जीते इस तरीके से। दूसरे स्थान पर दक्षिण कोरिया है, 3 स्वर्ण, 14 रजत और 12 कांस्य के साथ कुल 29 पदक। उज्बेकिस्तान तीसरे स्थान पे है, कोई स्वर्ण नहीं, 3 रजत और 3 कांस्य के साथ कुल 6 पदक। प्रथम जो कि संस्था है गुणवत्तापूर्ण शिक्षा के लिए प्रेरित संस्था है, 2021 का इंदिरा गांधी शांति निशस्त्रीकरण और विकास पुरस्कार इसको प्रदान किया गया। वाराणसी में प्रधानमंत्री के द्वारा काशी तमिल संगमम का, संगमम का उद्घाटन हाल ही में किया गया। चिरंजीवी को तिरपनवें अंतर्राष्ट्रीय भारतीय फिल्म महोत्सव जो कि पणजी में आयोजित हुआ, पर्सनालिटी ऑफ द ईयर 2022 का पुरस्कार दिया गया। जम्मू कश्मीर में 25वां राष्ट्रीय ई गवर्नेंस सम्मेलन आयोजित हुआ। इसकी थीम क्या है? Bringing citizens, industry and government closer. Orange Piroz Shah Khambata ये रसना के संस्थापक हैं, इनका निधन हो गया। कार्लोस अल्काराज स्पेन के टेनिस खिलाड़ी हैं, सबसे कम उम्र के ATP world number one tennis खिलाड़ी ये बन गए हैं। प्रणय शर्मा जकार्ता में कराटे वन सीरीज ए में स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले भारतीय हैं। रवि सागर प्रतिष्ठित डॉक्टर अब्दुल कलाम पुरस्कार 2022 ये इनको प्रदान किया गया रवि सागर को। खालिद जावेद जेसीबी साहित्य पुरस्कार 2022 से इनको सम्मानित किया गया।
मणिपुर में, मणिपुर जो है उत्तर पूर्व ओलंपिक खेल जो आयोजन हुआ उसमें शीर्ष स्थान पर रहा। नसीम अल बहर ये भारत और ओमान का संयुक्त नौसैन्य अभ्यास है, हाल ही में आयोजित हुआ। निकोबारी होदी ये निकोबार में काष्ठ की एक नाव है, शिल्प काष्ठ शिल्प है एक प्रकार की, इस, इसको जीआई टैग के लिए आवेदन दिया गया है इसके लिए, इसलिए चर्चा में आई। इंडोनेशिया सियान जुन शहर के पास भीषण भूकंप आया, सैकड़ों लोग इस भूकंप में मारे गए। प्रोफेसर वेणुगोपाल अचंता जो कि निदेशक हैं सीएसआईआर के, इनको वजन और माप के लिए अंतर्राष्ट्रीय समिति का सदस्य बनाया गया है। फ्रांस में एकत्रित अंतर्राष्ट्रीय वैज्ञानिकों ने वर्तमान जरूरतों के अनुसार सबसे बड़े और सबसे छोटे मापों को इस दौरान चिन्हित किया। सबसे बड़े जो माप चिन्हित किए गए हैं क्वेटा जो कि दस की घात तीस है, रोना जो कि दस घात सत्ताईस है। सबसे छोटे जो, जो मापक हैं, माप हैं क्वेक्टो जो कि दस घात माइनस तीस है और रोंटो जो कि दस घात माइनस ट्वेंटी सेवन है। GPAI global partnership on artificial intelligence 2020 में इसको लॉन्च किया गया था। भारत इस 25 सदस्यीय समूह का संस्थापक सदस्य है। इसका सचिवालय OECD के अंतर्गत आता है। अभी क्यों चर्चा में है? क्योंकि भारत ने फ्रांस से इसकी अध्यक्षता ग्रहण की है। प्रोजेक्ट उन्नति परियोजना, ये एक परियोजना है जो कि मार्च 2022 में समाप्त होनी थी, लेकिन दो वर्ष के लिए इसको बढ़ा दिया गया है। 2020 में मनरेगा मजदूरों को कुशल बनाने के लिए लॉन्च किया गया था ताकि मनरेगा पर से जो इतना बोझ है वो हल्का किया जा सके, अन्यत्र लोगों को रोजगार के विकल्प मिल सके। 2022 तक 2 लाख मनरेगा पात्रों को प्रशिक्षण देकर कुशल बनाना, जिससे मनरेगा पर बोझ या निर्भरता कम हो, ये इसका लक्ष्य था। इसको अभी बढ़ा दिया गया है दो वर्षों के लिए। इसमें पात्र होने के लिए दो मुख्य एलिजिबिलिटी है। एक तो 18 से 45 वर्ष के बीच की आयु होनी चाहिए, दूसरा 100 दिनों तक मनरेगा में कार्य किया होना चाहिए। तेनजिन नार्गे साहसिक पुरस्कार 2021 खेल मंत्रालय द्वारा प्रदान किए गए। लैंड एडवेंचर श्रेणी में नैना धाकड़ को, वाटर एडवेंचर श्रेणी में शुभम धनंजय को, लाइफ टाइम अचीवमेंट श्रेणी में ग्रुप कैप्टन भवानी सिंह को। Accidental Tsar the life and lies of Vladimir Putin, ये एंड्रू एस वीज की पुस्तक है, यूएसए के हैं। गरुड़ शक्ति भारत और इंडोनेशिया का संयुक्त सैन्याभ्यास है, हाल ही में आयोजित हुआ। 25 नवंबर को अंतर्राष्ट्रीय महिला हिंसा उन्मूलन दिवस के रूप में मनाया जाता है। इस बार की जो थीम है unite activism to end violence against women and girls.
25 नवंबर 1960 को डोमिनिकन शासक ट्रूजिलो की तानाशाही के विरोध में तीन महिलाओं जो कि बहनें थीं, जिनको मीराबेल बहनें भी कहते हैं, उनकी हत्या कर दी गई थी। मारिया मिराबेल, पेट्रिया मिराबेल और एंटोनिया मिराबेल की। उन्हीं की याद में 25 नवंबर को अंतर्राष्ट्रीय महिला हिंसा उन्मूलन दिवस के रूप में मनाया जाता है। ये उन्नीस सौ तिरानवे में स्थापित किया गया था इस दिवस को यूएनओ के द्वारा। ध्यान देने वाली बात है कि यूएन द्वारा महिला हिंसा उन्मूलन के लिए 2030 तक के लिए यूनाइट अभियान शुरू किया गया है। नाउ यू ब्रीद, ये राखी कपूर की पुस्तक है, नाउ यू ब्रीद. अरिट्टापट्टी गांव, ये तमिलनाडु का गांव है, इसको पहला जैव विविधता विरासत स्थल तमिलनाडु का घोषित किया गया है। मुंबई जो कि सीडीपी की जलवायु कार्रवाई सूची में शीर्ष स्थान प्राप्त किया, तो सीडीपी की जलवायु कार्रवाई सूची में शीर्ष पर रहने वाला दक्षिण एशिया का पहला शहर बना है। कौन? मुंबई। सीडीपी क्या है? कार्बन डिस्क्लोजर प्रोजेक्ट है। क्या है? कार्बन डिस्क्लोजर प्रोजेक्ट है। United Kingdom, Japan, USA, Bharat, चीन और जर्मनी में ये स्थापित है। 2000 में इसकी स्थापना हुई थी। हेडक्वार्टर इसका लंदन में है। तो इन देशों में इसका केंद्र है और ये कार्य करता है पूरे विश्व में कार्बन डिस्क्लोजर प्रोजेक्ट के रूप में। एक प्रोजेक्ट है, कार्बन कितना उत्सर्जन हो रहा है, कौन सा देश कितना कार्बन उत्सर्जन कर रहा है, कौन सा शहर कम कार्बन उत्सर्जन कर रहा है। अब मुंबई के संबंध में इसने एक बात कही, टिप्पणी जो कि महत्वपूर्ण है, लिख सकते हैं आप कि मुंबई इतना विकसित होने के बाद, इतनी भीड़-भाड़ होने के बाद, इतना डेवलप्ड होने के बाद भी कार्बन उत्सर्जन में विश्व के अन्य सापेक्षिक देशों में बहुत अच्छी कंडीशन में है। अनवर इब्राहिम मलेशिया के दसवें प्रधानमंत्री ये बने हैं। कडालेकाई परिचय, ये बेंगलुरु में आयोजित मूंगफली उत्सव है। क्या नाम है? कडालेकाई परिचय। रूस वित्त वर्ष 2022-23 की पहली छमाही में रूस पहली बार भारत का सबसे बड़ा उर्वरक आपूर्तिकर्ता देश बन गया है। ठीक है, तो रूस के बारे में काफी आपने पढ़ा है, याद रहेगा, कहीं तेल में कहीं उर्वरक में, इस तरीके से। 26 नवंबर को भारतीय संविधान दिवस के रूप में मनाया जाता है। कब से मनाया जाता है? 26 नवंबर 2015 से। 2015 125वां अंबेडकर जयंती वर्ष भी था। 26 नवंबर को ही राष्ट्रीय दुग्ध दिवस के रूप में मनाया जाता है। वर्गीज कुरियन जो कि श्वेत क्रांति के जनक थे भारत में, उनकी जयंती के अवसर पर। विक्रम गोखले जो कि अभिनेता थे भारतीय, इनका निधन हो गया। अब्देल फतह अल सीसी मिस्र के राष्ट्रपति हैं।
और इनको चौहत्तरवें गणतंत्र दिवस 2023 में मुख्य अतिथि के रूप में बुलाया गया है। मिस्र के पहले ये नेता होंगे जो गणतंत्र दिवस में भारत में शामिल होंगे। राष्ट्रीय आत्महत्या रोकथाम रणनीति, ये स्वास्थ्य व परिवार कल्याण मंत्रालय के द्वारा ये रणनीति घोषित की गई। इसका लक्ष्य है 2030 तक 10% की कमी लाना आत्महत्या में। दीपा मलिक जो कि भारतीय पैरालंपिक है, पैरा एथलीट हैं, निक्षय मित्र की ब्रांड एम्बेसडर इनको घोषित किया गया है। निक्षय मित्र के बारे में हमने आपको डिस्कस किया था कि एक पहल है भारत सरकार की, जिसमें आह्वान किया गया है विभिन्न सरकारी संस्थाओं से, राज्य सरकारों से, सरकार की संस्थाओं से, स्कूलों से, ठीक, जनप्रतिनिधियों से, सांसदों, विधायकों और यहाँ तक कि आम जो आदमी है उसके, उससे भी कि एक टीबी या जितना क्षमता है टीबी मरीजों को गोद ले, उनके दवा, इलाज आदि की व्यवस्था करे। ठीक, तो एक प्रकार से टीबी उन्मूलन को जन आंदोलन के रूप में बनाने की, बनाने के लिए पहल है। निक्षय मित्र इसका नाम है। दीपा मलिक को ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। स्प्रिंटर जॉन मैकफाल, यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी द्वारा इनको नियुक्त किया गया है। पहले पैरा एस्ट्रोनॉट हैं नियुक्त होने वाले, पहले दिव्यांग एस्ट्रोनॉट हैं। यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी की बात करें तो पेरिस में क्या मुख्यालय है। 1975 में इसकी स्थापना हुई थी। क्रिस्टियानो रोनाल्डो पुर्तगाल के फुटबॉल खिलाड़ी हैं। 5 विश्व कप में गोल करने वाले पहले पुरुष खिलाड़ी ये विश्व के हैं। वर्तमान में सर्वाधिक गोल करने वाले सर्वकालिक पुरुष खिलाड़ी भी हैं। प्रशांत वाघ एक्वरा कंपनी के संस्थापक हैं। ग्लोबल बिजनेस कॉन्क्लेव जो कि लंदन में आयोजित हुआ है, एशियाज एस्पिरेशनल लीडर का पुरस्कार इनको प्रदान किया गया। बाईसवें आई ओ आर ए कॉम ये जो सम्मेलन है मंत्रियों का, इंडियन ओशन रीजन जो एसोसिएशन है, ढाका बांग्लादेश में आयोजित हुआ। बाईसवां संस्करण था। भारत की तरफ से विदेश राज्य मंत्री डॉक्टर राजकुमार रंजन ने इसमें भाग लिया। वी अन्नामलाई, इनको कुवेंपु राष्ट्रीय पुरस्कार प्रदान किया गया। लचित बरफुकान, इनकी 400वीं जयंती विज्ञान भवन नई दिल्ली में आयोजित हुई। एक समारोह आयोजित हुआ जिसमें प्रधानमंत्री ने संबोधन दिया। लचित बरफुकान असम में अहोम साम्राज्य में जनरल थे, सैन्य जनरल थे। सरायघाट का जो युद्ध था प्रसिद्ध 1671 में ब्रह्मपुत्र नदी के तट पर हुआ था। इनके नेतृत्व में औरंगजेब की सेना को बुरी तरह से विफल किया गया था और 24 नवंबर को लचित दिवस के रूप में चिन्हित किया गया है सरकार के द्वारा। डॉक्टर पूर्णिमा देवी वर्मन ये भारतीय वन्यजीव विज्ञानी हैं, हरगिला आर्मी के संस्थापक हैं जो कि वन्यजीव की रक्षा के लिए काम करता है। संयुक्त राष्ट्र का चैंपियंस ऑफ द अर्थ जो कि सबसे बड़ा पुरस्कार है पर्यावरण की श्रेणी में संयुक्त राष्ट्र का, वो पुरस्कार इनको मिला।
साइट्स कोप 19 जो कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज की नाइन नौ उन्नीसवीं बैठक है, साइट्स के कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज का, पर प्रत्येक कॉन्फ्रेंस की कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज होती है, प्रत्येक कन्वेंशन की कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी होती है, चाहे यूएनसीसीडी हो जाए, साइट्स हो जाए, ठीक है, या फिर आपका यूएनएफसीसीसी हो जाए, सीबीडी हो जाए, सबका अपना अपना कोप है, ठीक। तो ये साइट्स का कोप है, कोप 19, पनामा सिटी में आयोजन हुआ है इसका, ठीक है। इसमें दो भारतीय कछुओं, लाल मुकुट कछुआ और नरम खोल कछुआ, जिसको क्रमशः बटागुर, निल्सोनिया लीथ कछुआ के रूप में भी जानते हैं, इसमें शामिल किया गया, ठीक है। किसमें शामिल किया गया? परिशिष्ट वन में शामिल कर लिया गया, जिसकी डिमांड भारत की तरफ से काफी समय से की जा रही थी। इसमें तीन परिशिष्ट होते हैं, आगे हम चर्चा करेंगे। साइट्स का फुल फॉर्म होता है convention of international trade in endangered species of wild fauna and flora. जो जंगली वन्यजीव हैं या वनस्पति हैं, उनके जो विलुप्त प्राय हैं या संकटापन्न हैं, उनके व्यापार पर नियंत्रण रखने वाली, निगरानी रखने वाली ये संस्था है sites. Mitra Maharashtra institute for transformation, NITI Aayog के तर्ज पर महाराष्ट्र सरकार ने मित्र का गठन किया है। उत्तर प्रदेश, प्रयागराज, आगरा व गाजियाबाद में भी अब पुलिस कमिश्नरी सिस्टम लागू हो गया उत्तर प्रदेश में। इसके पूर्व चार में लागू हुआ था, लखनऊ, नोएडा, कानपुर और वाराणसी में। तो अब कुल सात शहर हो जाएंगे उत्तर प्रदेश में जहां पर पुलिस कमिश्नरी, कमिश्नरी सिस्टम लागू हो जाएगा। साइट्स जिसकी चर्चा कर रहा था, एक जुलाई 1975 को यह लागू हुआ। भारत अक्टूबर 1976 में इस कन्वेंशन में शामिल हुआ। परिशिष्ट एक, दो और तीन, तीन परिशिष्ट इसमें होते हैं, चर्चा हमने कर दी थी कल ही आपसे। मुख्यालय जेनेवा स्विट्जरलैंड में है इसका। यूएनईपी के द्वारा इसका प्रशासन किया, इसको प्रशासित किया जाता है। ध्यान रखिएगा, साइट्स को वाशिंगटन कन्वेंशन के आधार पर स्थापित किया गया था, जो कि आईयूसीएन का एक मसौदा था। उन्नीस में वाशिंगटन में इसका कन्वेंशन हुआ था, इसीलिए इसको वाशिंगटन कन्वेंशन के रूप में जानते हैं। उसमें इसका गठन हुआ था। इस, इसके आधार पर ही कार्य करने वाली एक और संस्था है ट्रैफिक, जो कि साइट्स के सहयोग से कार्य करती है, जिसकी स्थापना W W F World Wide Fund for Nature के द्वारा और I U C N International Union for Conservation of Nature इसके द्वारा संयुक्त संरक्षण कार्यक्रम के रूप में शुरू किया गया था। इसका भी कार्य ये होता है कि जो अंतर्राष्ट्रीय व्यापार है वन्यजीवों का या वनस्पतियों का, वो सुरक्षित है या नहीं है, इसकी निगरानी ट्रैफिक करता है। 1976 में ट्रैफिक की स्थापना हुई थी, हेडक्वार्टर कैम्ब्रिज में है, यूके में। साइट्स के सहयोग से ये कार्य करता है। भारत में ये उन्नीस सौ इक्यानवे में नई दिल्ली में स्थापित हुआ, World Wide Fund for Nature के सहयोग से।
आईयूसीएन की बात हुई तो International Union for Conservation of Nature 5 अक्टूबर 1948 को स्थापित हुई। मुख्यालय इसका ग्लैंड स्विट्जरलैंड में है। WWF World Wildlife Fund for Nature 19 अप्रैल 1961 की स्थापना हुई इसकी। ग्लैंड स्विट्जरलैंड में मुख्यालय है। अंतर्राष्ट्रीय एनजीओ है, स्वयंसेवी संगठन है। पहले इसका नाम वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड था, अभी अब डब इसको world life world wildlife fund for nature के रूप में जानते हैं। ये लिविंग प्लेनेट रिपोर्ट जो कि द्विवार्षिक रिपोर्ट है वो जारी करता है उन्नीस सौ अट्ठानवे से। इसके अलावा अर्थ आवर जो होता है ये इसी के द्वारा शुरू की गई पहल है। 29 नवंबर 2022 सॉरी तिरपनवें भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव जो कि फोकस देश इसमें फ्रांस रहा, अभी हाल ही में इसका समापन हो गया। थोड़ा विवादों में चला गया, कश्मीर फाइल्स का जिक्र जो हुआ इसमें। पणजी गोवा में आयोजित हुआ, हर साल वहीं आयोजित होता है। चिरंजीवी को Indian film personality of the year 2022 से नवाजा गया। ऑपरेशन बरखाने अभी फ्रांस ने 2013 में जो कि शुरू की गई थी, अगस्त एक अगस्त 2014 में जो अफ्रीका में ऑपरेशन बरखाने की शुरुआत हुई थी उसको समाप्त करने की घोषणा कर दी है। ऑपरेशन बरखाने जो साहेल क्षेत्र के देश हैं, जिनका कल हमने आपको मैप में भी बताया था कि उन देशों में जो अलगाववादी सशस्त्र संघर्ष करने वाले ग्रुप थे उनको नियंत्रित करने के लिए, शांति स्थापित करने के लिए फ्रांस का अभियान था, इसको समाप्त करने की घोषणा कर दी गई है। इक्षक भारतीय नौसेना द्वारा शुरू सर्वेक्षण पोत है, क्या नाम है? इक्षक नाम है। उनसठवां एशिया पैसिफिक ब्रॉडकास्टिंग यूनियन महासभा कहाँ पर आयोजित हुई? नई दिल्ली में। पंचायती राज मंत्रालय को ई गवर्नेंस ई गवर्नेंस श्रेणी में स्वर्ण पुरस्कार प्रदान किया गया। कहाँ पे? जो 25वां ई गवर्नेंस सम्मेलन हो रहा है, कहाँ पे हो रहा है ये? राष्ट्रीय ई गवर्नेंस सम्मेलन श्रीनगर, सॉरी जम्मू कश्मीर में। बिहार हर घर गंगा जल परियोजना किस सरकार ने शुरू की है? बिहार सरकार ने। ऑस्ट्रा हिंद ये भारत और ऑस्ट्रेलिया का संयुक्त अभ्यास है। महाजन रेंज राजस्थान में होने वाला है। P S L V C fifty four हाल ही में 8 नैनो उपग्रहों के साथ अर्थ ऑब्जर्वेटरी सैटेलाइट जीरो सिक्स को इससे लॉन्च किया गया। ब्लू बगिंग शब्द काफ़ी चर्चा में है। ब्लूटूथ के माध्यम से हैक करने का सिस्टम को एक जरिया है। ब्लू बगिंग एक प्रकार की हैकिंग प्रक्रिया है, ठीक है। इसमें ब्लूटूथ के माध्यम से हैक किया जाता है, हाल ही में काफ़ी चर्चा में रही।
CCUS carbon capture utilisation and storage इसका फुल फॉर्म है। नीति आयोग द्वारा इसको लॉन्च किया गया एक पॉलिसी फ्रेमवर्क के रूप में। इनकोवैक दुनिया की पहली इंट्रोनेजल वैक्सीन है, नाक के माध्यम से ली जाने वाली कोविड की। भारत बायोटेक द्वारा इसको विकसित किया गया है। इसके बूस्टर डोज के लिए DCGI director controller general of India जो है, इनकी अनुमति मिल गई है। Director controller drugs controller general India of India जो है, इनकी अनुमति इसको मिल गई है बूस्टर डोज लगाने की, ठीक है। मौना लोआ ज्वालामुखी है, सक्रिय ज्वालामुखी है अमेरिका के हवाई द्वीप का। 40 वर्षों बाद भीषण विस्फोट इसमें देखा गया। सातवां वैश्विक प्रौद्योगिकी शिखर सम्मेलन कहाँ पर आयोजित हुआ? नई दिल्ली में सातवां वैश्विक प्रौद्योगिकी शिखर सम्मेलन आयोजित हुआ। हरिमाऊ शक्ति भारत और मलेशिया का संयुक्त सैन्य अभ्यास है। तिरपनवा भारत अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव जो हुआ उसमें इतने प्रश्न महत्वपूर्ण है, पूछ सकता है। सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का वाहिद मुबाशिर, सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का डेनियला मारिन नवारो, सर्वश्रेष्ठ निर्देशक का Nadir Seifer no end movie के लिए। I have electric dream जो कि स्पेनिश फिल्म है, इसको गोल्डन पीकॉक पुरस्कार दिया गया। Indian film personality of the year Chiranjeevi को, Satyajit Ray life time achievement पुरस्कार कार्लोस सौरा को। तो ये थे नवंबर माह के महत्वपूर्ण current affairs. आप इसको एक दो बार सुन लीजिएगा। इसके पहले अक्टूबर का हमने दिया है, प्रत्येक माह का देंगे। टारगेट हमारा जो प्रीलिम्स है, pcs हो, आरओ हो, बीईओ हो, एलटी हो या जो भी परीक्षाएं हो, सबके लिए काम देगा आपका। यूपीएससी के लिए भी बहुत बहुत धन्यवाद।
अंततः दिसंबर माह के current affairs देख लेते हैं तेज़ी से। आप लोगों को पुनः मैं एक बार बताना चाहता हूं कि nine four five three double seven five zero three nine पर संपर्क करके UP PCS prelims, R O R O दो हज़ार तेईस प्रीलिम्स के लिए B O, L T grade या अन्य किसी परीक्षा की तैयारी करना चाहते हैं तो उस नंबर पे संपर्क करके आप जुड़ सकते हैं। मुख्य परीक्षा की विशेष जो क्लासेस चल रही हैं uppcs के लिए, उससे अवश्य जुड़ें, काफ़ी लाभ होगा, कम समय में ज़्यादा चीज़ें आपकी तैयार हो जाएंगी। एक दिसंबर को विश्व एड्स दिवस के रूप में मनाया जाता है। डब्ल्यू एच ओ के द्वारा 1988 में इसको मनाने की शुरुआत हुई थी। 2022 की जो थीम है समानता, इक्वलाइज है। रॉक द रिबन ये नारा है एड्स दिवस का। यूएन एड्स जो संस्था है उसकी जो स्थापना हुई थी संयुक्त राष्ट्र के द्वारा उन्नीस सौ छियानवे में हुई थी, तो ये भी पूछ सकता है। हिमालयी याक जो F S S A I है, food safety and standards authority of India है, इसने इसे खाद्य पशु के रूप में मान्यता दी। तो सीधे प्रश्न पूछेगा किसे खाद्य पशु के रूप में मान्यता दी, हिमालयी याक को। F S S A I के बारे में बात करें तो खाद्य सुरक्षा व मानक अधिनियम 2006 के तहत 5 सितंबर 2008 को इसकी स्थापना हुई थी। हेडक्वार्टर नई दिल्ली है। जियांग जेमिन का निधन हो गया। कौन थे? चीन के पूर्व राष्ट्रपति थे। उन्नीस सौ तिरानवे से 2003 तक की अवधि में ये राष्ट्रपति रहे थे। प्रसून जोशी भारतीय कलाकार हैं, लेखक हैं। उत्तराखंड सरकार के ब्रांड एम्बेसडर बने हैं। कौन? Prasoon Joshi. R H T thirteen, ये गेहूं के नए अर्धबौने जीन की खोज की गई हाल ही में, इसका नाम आर एच टी थर्टीन है। एम पॉक्स क्या है? तो डब्ल्यू एच ओ की घोषणा, डब्ल्यू एच ओ विश्व स्वास्थ्य संगठन ने हाल ही में घोषणा की है कि अब मंकी पॉक्स को एम पॉक्स कहा जाएगा, क्योंकि एम मंकी पॉक्स जो था ये नस्ली भेदभाव को दर्शाता था। फूजीवारा प्रभाव, दो चक्रवात, अर्थात किसी को बीमारी हो जाए, कुछ रोग हो जाए तो आप उसको मंकी बुला रहे हो, इस तरीके का ये इंगित करता था। फूजीवारा प्रभाव ये क्या है? दो चक्रवातों के तीव्रता क्षेत्रों का मिलकर बड़ा चक्रवात बन जाना, बड़े चक्रवात के रूप में तब्दील होना फूजीवारा प्रभाव कहलाता है। इसकी खोज चूंकि फूजीवारा नामक एक साइंटिस्ट ने की थी, पर्यावरणविद ने की थी, जलवायुविद ने की थी, जापान के थे, इसलिए इसका नाम फूजीवारा प्रभाव पड़ गया है। हाल ही में हिन मन्नौर और गार्डो चक्रवातों के मिलने से ये फूजीवारा इफेक्ट चर्चा में आया था। राष्ट्रीय प्रदूषण नियंत्रण दिवस के रूप में 2 दिसंबर को मनाया जाता है। कब से? 1985 से। ठीक है, क्यों 1985 से इसको मनाया जाता है? क्योंकि 2 दिसंबर को ही उन, 2 दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी को ही भोपाल गैस त्रासदी, जो कि बहुत बड़ी त्रासदी के रूप में, जिसमें मिथाइल आइसोसाइनेट का रिसाव हुआ था, काफ़ी मात्रा में लोग मारे गए थे, उसमें हताहत हुए थे, उसकी याद में इस दिन को मनाया जाता है। स्टेफनी फ्रापार्ट, ये कौन है? फीफा विश्व कप में पहली महिला रेफरी, जो पुरुषों का फीफा महिला विश्व कप अभी हाल ही में हुआ है, वहाँ पहली महिला रेफरी ये बनाई गई स्टेफनी फ्रापार्ट, कहाँ की? फ्रांस की थी। के आई I T Kalinga औद्योगिक प्रौद्योगिकी संस्थान, इसको राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है। समन्वय 2022 वार्षिक संयुक्त मानवीय सहायता व आपदा राहत अभ्यास है। आगरा में यह संपन्न हुआ है, उत्तर प्रदेश में, इसलिए महत्वपूर्ण है। मुख्य अतिथि इसमें रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह रहे। हार्नबिल महोत्सव कहाँ पर मनाया गया? नागालैंड में। चेन्नई भारतीय तटरक्षक बल द्वारा 24वें राष्ट्रीय तेल रिसाव आपदा आकस्मिक योजना और तैयारी बैठक कहाँ पर आयोजित हुई? चेन्नई में। कुछ फैक्ट्स हैं जो आपको पूछ सकता है। रणजी ट्रॉफी विजेता 2022 में कौन रहा? मध्य प्रदेश रहा, पहली बार जीता। द्रौपदी मुर्मू ये संथाल जनजाति से आती हैं, ध्यान रखिएगा, जो वर्तमान राष्ट्रपति हैं, भारत की दूसरी महिला राष्ट्रपति भी हैं। दूसरे जो सीडीएस बनाए गए हैं लेफ्टिनेंट जनरल अनिल चौहान बनाए गए हैं।
तीन दिसंबर को विकलांग व्यक्तियों का अंतर्राष्ट्रीय दिवस उन्नीस सौ बानवे से मनाया जाता है। 2022 की जो थीम है समावेशी विकास के लिए परिवर्तनकारी समाधान, transformative solutions for ID inclusive development. उन्नीस सौ तिरासी से उन्नीस सौ बानवे तक का जो दशक था इसको विकलांगजनों का संयुक्त राष्ट्र दशक के रूप में भी जानते हैं, ध्यान रखिएगा। चार दिसंबर को भारतीय नौसेना दिवस मनाया जाता है। सरबजोत सिंह ये पैंसठवें राष्ट्रीय निशानेबाजी चैंपियनशिप में इन्होंने दोहरा स्वर्ण पदक जीता। किसने? सरबजोत सिंह ने। विजय हजारे ट्रॉफी ये क्रिकेट से संबंधित है, ये याद रखिएगा। 2022 में जो टूर्नामेंट हुआ उसमें सौराष्ट्र ने महाराष्ट्र को हराकर ये जीता। विजय हजारे ट्रॉफी को रणजी का वनडे ट्रॉफी भी कहा जाता है। रणजी ट्रॉफी क्या है? ये टेस्ट टूर्नामेंट है। The Chipko movement a people's movement ये पुस्तक है, किसने लिखा? शेखर पाठक ने। ध्यान रखिएगा इसको कमला देवी चट्टोपाध्याय एनआईएफ पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है इस पुस्तक को। उदयपुर में पहली जी ट्वेंटी शेरपा बैठक की मेजबानी हुई है। शेरपा बैठक की ध्यान रखिएगा। भारतीय शेरपा कौन है? अमिताभ कांत हैं। पहले पीयूष गोयल होने थे, पीयूष गोयल को आ, किसी कारणवश हटाया गया। भारतीय शेरपा अमिताभ कांत हैं। हंसराम गंगाराम अहीर राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग के नए अध्यक्ष बने हैं। कौन? Hansram Gangaram Ahir. Pakistan early warning project जो कि यूएसए की एक रिपोर्ट है, उसके अनुसार हिंसा के जोखिम वाले देशों की सूची में पाकिस्तान शीर्ष पे है। भारत बहुत ज़्यादा पीछे नहीं है, आठवें स्थान पे है। नई दिल्ली में स्वर धरोहर महोत्सव मनाया गया, किसके द्वारा? संस्कृति मंत्रालय के द्वारा। कहाँ पर? नई दिल्ली में। अग्नि वॉरियर भारत और सिंगापुर के मध्य संयुक्त सैन्य अभ्यास हाल ही में आयोजित हुआ। नाटो वेनेटर पॉलीडोंटस ये दुनिया का पहला स्विमिंग डायनासोर है जिसको मंगोलिया में खोजा गया, इसके अस्थि पंजरों को खोजा गया। कहाँ? मंगोलिया में। संगई महोत्सव ये मणिपुर में मनाया गया। ज़ॉम्बी वायरस, हजारों वर्षों से सुसुप्त वायरस को ज़ॉम्बी वायरस के रूप में जानते हैं। सबसे पुराना इस क्रम में पेंडोरा वायरस जो कि एक ज़ॉम्बी वायरस है, रूस में खोजा गया, अड़तालीस हज़ार पाँच सौ वर्ष पुराना है। पाँच दिसंबर 2022 को विश्व मृदा दिवस के रूप में मनाया गया। 2014 से मनाया जाता है इस दिन को, क्योंकि इसकी घोषणा दो उन यूएनजीए ने, संयुक्त राष्ट्र की महासभा ने 2013 में की थी। इस बार की जो थीम है मृदा, जहां भोजन शुरू होता है, soils where food begins. Bharat की बात करें तो आईसीएओ जो अंतर्राष्ट्रीय नागरिक विमानन संगठन है, उसके वैश्विक विमानन सुरक्षा रैंकिंग में अड़तालीसवें स्थान पर है। कौन? भारत। चार वर्ष पूर्व भारत 102वें स्थान पर था, तो काफ़ी अच्छी रैंकिंग अब मानी जा सकती, बहुत उछाल हुई है। अर्थात इस क्षेत्र में, नागरिक उड्डयन के क्षेत्र में काफ़ी अच्छा काम किया भारत ने।
पहला स्थान सिंगापुर का है इस श्रेणी में। डोमिनिक लेपियरे यूएसए के हैं, इनको फ्रीडम एट मिडनाइट और सिटी ऑफ जॉय जैसे पुस्तकों के लेखक के रूप में जाना जाता है। इनका निधन हो गया हाल ही में। Canara bank bankers of bankers bank of the year 2022 पुरस्कार किसे प्रदान किया गया? केनरा बैंक को। लंदन में जो ग्लोबल बैंकिंग सम्मेलन, ये भी पूछ सकता है कहाँ पे ग्लोबल बैंकिंग सम्मेलन आयोजित हुआ? लंदन में, वहाँ पर इसको ये पुरस्कार दिया गया। नई दिल्ली में मृदा स्वास्थ्य पर राष्ट्रीय सम्मेलन आयोजित हुआ। तो पूछेगा मृदा स्वास्थ्य पर राष्ट्रीय सम्मेलन कहाँ आयोजित हुआ? दिसंबर 2022 में नई दिल्ली में। माउंट सेमरू ये जावा, जावा द्वीप में है, इंडोनेशिया में, वहाँ स्थित ज्वालामुखी है, हाल ही में फटने के कारण चर्चा में रहा। ताऊ देवीलाल इंडोर स्टेडियम ये गुरुग्राम हरियाणा में है। तीसरा टी ट्वेंटी विश्व कप नेत्रहीनों का यहाँ पर उद्घाटन हुआ, यहाँ पर खेला गया, जिसमें सात टीमों ने हिस्सा लिया। नई Delhi millet smart nutritive food conclave का आयोजन कहाँ पर हुआ? नई दिल्ली में हुआ। अंतर्राष्ट्रीय भ्रष्टाचार विरोधी दिवस 2006 में इसकी शुरुआत हुई थी, 9 दिसंबर को ये मनाया जाता है, याद रखिएगा, अंतर्राष्ट्रीय भ्रष्टाचार विरोधी दिवस। फोर्ब्स ने हाल ही में दुनिया की 100 सबसे शक्तिशाली महिलाओं की सूची जारी की है, जिसमें भारत की 6 महिलाएँ शामिल हैं, जिनमें सबसे ऊपर स्थान निर्मला सीतारमन का है, भारत तरफ से 36वें स्थान पे हैं। चौथी बार है जब निर्मला सीतारमन इस सूची में जगह पाई हैं। पहले स्थान पे अगर देखा जाए इस सूची में तो मैकेंजी स्कॉट, दूसरे स्थान पे कमला हैरिस, तीसरे स्थान पे क्रिस्टीन लेगार्ड हैं। खेती, भारत का green house in the box startup जो है, इस, इसको जो है अर्थशास्त्र पुरस्कार, जिसको इको ऑस्कर भी कहा जाता है, ये प्राप्त हुआ है। तो खेती क्या है? स्टार्टअप है भारत का, green house in the box startup है, अर्थात एक बॉक्स के अंदर ग्रीन हाउस, एक कमरे के अंदर या ऐसे वातावरण को, कृत्रिम वातावरण उत्पन्न करता है जो ग्रीन हाउस इफेक्ट पैदा करता है, और वहाँ पे कृत्रिम जलवायु विकसित की जाती है, उसमें बायोफार्म्स जो है उनकी, आ, उनका उत्पादन किया जाता है, वो लगाए जाते हैं। तो खेती जो है इस क्षेत्र में काम करने वाला स्टार्टअप है, इसको अर्थशॉट पुरस्कार प्रदान किया गया। वैश्विक जल संसाधन रिपोर्ट हाल ही में विश्व मौसम विज्ञान संगठन डब्ल्यू एम ओ के द्वारा जारी हुई। डब्ल्यू एम ओ के द्वारा अगर बात करें तो 1950 में इसकी स्थापना हुई थी, जेनेवा में इसका मुख्यालय है। वैश्विक जल संसाधन रिपोर्ट पूछेगा किसने जारी किया, तो डब्ल्यू एम ओ ने। दीना बोलुआर्ट पेरू की पहली महिला राष्ट्रपति हैं। राजधानी पेरू की लीमा है, मुद्रा सोल है। पूछेगा कि दीना बोलुआर्ट कौन है, तो पेरू की पहली महिला राष्ट्रपति हैं। व्लादिमीर जेलेंस्की ये time person of the year 2022 चुने गए। मेरे आपको पता है व्लादिमीर जेलेंस्की यूक्रेन के राष्ट्रपति हैं।
मिरेकल्स ऑफ फेस योगा ये पुस्तक है किसकी? मानसी गुलाटी की, फेस योगा संबंधित है। मीराबाई चानू भारत की भारोत्तोलक हैं। विश्व भारोत्तोलन चैंपियनशिप 2022 में होउ झियुई, ठीक है, को हराकर इन्होंने रजत पदक जीता। ये कहाँ पर आयोजित हुआ ये चैंपियनशिप? तो चीन में आयोजित हुआ। <clears throat> होउ झियुई कौन है? होउ झियुई जिनको इन्होंने हराया, ये, ये चीन की हैं भारोत्तोलक। टोक्यो ओलंपिक में ये स्वर्ण पदक विजेता भी थी, इनको हराकर रजत पदक जीता इन्होंने। स्वर्ण पदक किसने जीता? तो जियांग हुई ने जीता, चीन की हैं। चेन्नई में भारत का पहला ड्रोन प्रशिक्षण सम्मेलन आयोजित हुआ। ऑपरेशन 777 भी लॉन्च हुआ। 777 ऑपरेशन क्या है पूछेगा तो ट्रिपल सेवन जिलों अर्थात सात सौ सतहत्तर जिलों में भारत के ड्रोन का प्रदर्शन करना, ये ऑपरेशन 777 है। फिजी में बारहवां विश्व हिंदी सम्मेलन फरवरी 2023 में आयोजित होगा। थीम क्या रहेगी? Hindi from traditional knowledge to artificial intelligence. अगर हम बात करें विश्व हिंदी सम्मेलन की तो पहला जो आयोजित हुआ था 1975 में नागपुर में आयोजित हुआ था। ग्यारहवां अर्थात इसके ठीक पहले वाला मॉरिशस में आयोजित हुआ था। बारहवां कहाँ आयोजित होगा? फिजी में। रोम यहाँ पे एफ ए ओ के द्वारा, जहाँ की मुख्यालय भी है एफ ए ओ का, अंतर्राष्ट्रीय बाजरा वर्ष 2023 का उद्घाटन समारोह आयोजित हुआ। नोट करने वाली बात है कि विश्व हिंदी दिवस 10 जनवरी को मनाया जाता है, तो वहीं राष्ट्रीय हिंदी दिवस 14 सितंबर को मनाया जाता है। मैंडूस बंगाल की खाड़ी में बना चक्रवात है, मैंडूस इसका नाम है, जिसने भारत के तटों को प्रभावित किया। सोनजल 2022 वार्षिक युवा महोत्सव, जिसको सोनजल 2022 कहते हैं, कहाँ पर आयोजित हुआ? जम्मू कश्मीर में। तिरपन घंटे का चैलेंज क्या है? तो केंद्रीय जो मंत्री हैं, खेल और युवा मंत्री अनुराग ठाकुर, इनके द्वारा ये चैलेंज लॉन्च हुआ। ध्यान रखिएगा, तिरपनवें भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव के साथ ही इस चैलेंज को लॉन्च किया गया। इसमें तिरपन घंटों में idea of India at hundred पर लघु फिल्म बनाने की चुनौती दी गई थी, जिसमें पचहत्तर क्रिएटिव माइंड्स को चयनित किया गया। ये दूसरी बार है जब पचहत्तर क्रिएटिव माइंड्स को चयनित किया गया है, तो कुल संख्या 150 हो गई है। इस टूर्नामेंट में डियर डायरी ने तिरपन घंटे का चैलेंज प्रथम पुरस्कार जीता। किसने? डियर डायरी ने। श्री श्री रविशंकर, इनको the the emissary of peace award USA का है प्रदान किया गया। इंग्लैंड क्रिकेट टीम, जो पुरुष इंग्लैंड क्रिकेट टीम है, इसको टेस्ट में पहले दिन इसने 500 रन बनाकर इतिहास रच दिया। पाकिस्तान के खिलाफ इसने 500 रन बनाए पहले ही दिन, तो इतिहास रच दिया, आज तक किसी ने बनाए नहीं थे। स्वच्छ वायु सर्वेक्षण 2022 जो ओवरऑल रैंकिंग है उसमें लखनऊ पहले स्थान पर रहा, ध्यान रखिएगा, मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है। दूसरे स्थान पर रैंकिंग में प्रयागराज रहा, तीसरे पे मुरादाबाद रहा। तो टॉप थ्री में तीनों जो है जो ज़िले रहे उत्तर प्रदेश के रहे। इसको तीन कैटेगरी में बांट करके निकाला गया। ओवरऑल रैंकिंग मैंने बता दी आपको, तीनों कैटेगरी की देख लीजिए। दस लाख से अधिक आबादी में लखनऊ पहले स्थान पर, फिर प्रयागराज दूसरे स्थान पर, तीसरे पे वाराणसी। तीन लाख से दस लाख तक की आबादी में पहले स्थान पे मुरादाबाद, दूसरे पे फिरोजाबाद, तीसरे पे अमरावती। तीन लाख से कम आबादी वाले जिलों में देवास पहले स्थान पे, दूसरे पे सुंदरनगर। ईरान, यहाँ मोरल्टी पुलिस को भंग करने का निर्देश दिया गया। दस कहाँ पर? ईरान में। दस दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार दिवस के रूप में मनाया जाता है। इस बार की थीम क्या रही? Dignity, freedom and justice for all. इसको 10 दिसंबर को क्यों मनाया जाता है? क्योंकि 10 दिसंबर 1948 को ही संयुक्त राष्ट्र महासभा के द्वारा मानवाधिकारों की सार्वभौमिक घोषणा को अपनाया गया था। के वी शाजी नाबार्ड के नए अध्यक्ष बने हैं। कौन? के वी शाजी। गूगल भारत में गलत सूचना विरोधी अभियान हाल ही में किसने शुरू किया? गूगल ने। Goblin mode Oxford word of the year 2022 चुना गया किसे? गोल्बिन मोड को। इसका जो अर्थ होता है लालची व्यवहार से होता है। सुष्मिता शुक्ल न्यूयॉर्क में फेडरल रिजर्व बैंक की पहली उपाध्यक्ष ये नियुक्त हुई हैं। N Chandrasekaran B twenty business twenty अर्थात व्यापार के ट्वेंटी लोगों का समूह जो है इंडिया के अध्यक्ष बने। जी ट्वेंटी के साथ साथ ही सी ट्वेंटी और बी ट्वेंटी जैसे भी समूह भाग लेंगे, तो बी ट्वेंटी के एन चंद्रशेखरन अध्यक्ष बने। वाराणसी में सार्वभौमिक स्वास्थ्य कवरेज दिवस उत्सव 2022 मनाया गया। गोवा में नौवां विश्व आयुर्वेद कांग्रेस, इसका उद्घाटन प्रधानमंत्री ने किया। कनाडा में प्रकृति संरक्षण के लिए कोप फिफ्टीन का आयोजन हुआ। पहले यह चाइना में होना था, कुनमिंग में, लेकिन कनाडा के मॉन्ट्रियल शहर में इसको, चूँकि चीन में कोविड की स्थिति बहुत भयावह है तो ये कनाडा ट्रांसफ़र कर दिया गया। हालाँकि मेजबानी इसकी चाइना ने नहीं की। संयुक्त राष्ट्र जैव विविधता सम्मेलन भी जो कोप फिफ्टीन है, ये U N F triple C का नहीं है, ये सी बी डी का है, कन्वेंशन ऑन बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी का है, जैव विविधता पर अभिसमय का है, जिसे कि जो उन्नीस सौ बानवे में रियो डी जेनेरियो पृथ्वी सम्मेलन हुआ था उसमें अपनाया गया था। ऑस्ट्रेलिया की बात करें, विश्व की सबसे बड़ी दूरबीन का निर्माण कहाँ प्रारंभ हुआ है? ऑस्ट्रेलिया में पूछ सकता है इसमें। अभी हाल ही में विधानसभा चुनाव हुए विभिन्न राज्यों में, वहाँ के नतीजे घोषित हुए। साथ ही दिल्ली एमसीडी चुनाव हुए जिसमें आम आदमी पार्टी विजेता रही। पहली बार सभी दिल्ली के तीनों जो नगर पालिकाएँ हैं उनको मिला करके महानगर पालिका में इसको तब्दील किया गया था। एक साथ चुनाव हुए थे 250 सीटों पे। आप 134 पाकर पहले स्थान पर ही, दूसरे स्थान पर बीजेपी रही 104 सीट पाके। इसके अलावा हिमाचल प्रदेश और गुजरात राज्यों के चुनाव हुए, जिसमें हिमाचल प्रदेश में अड़सठ सीट होती है विधानसभा की, कांग्रेस को 40, भाजपा को 25, अन्य को 3 सीट। इस तरह से कांग्रेस ने सरकार बनाई। गुजरात में एक सौ बयासी सीट पर मत आ, हुआ जो मतदान हुआ, भाजपा एक सौ छप्पन सीट, कांग्रेस 17, आम आदमी पार्टी 5, अन्य को 4, तो भाजपा को प्रचंड बहुमत यहाँ मिला। 11 दिसंबर को यूनिसेफ डे के रूप में मनाया जाता है, क्योंकि 11 दिसंबर 1946 को यूएन यूनिसेफ की स्थापना हुई थी। हेडक्वार्टर इसका न्यूयॉर्क में है। महाराष्ट्र दिव्यांगों के लिए अलग विभाग स्थापित करने वाला पहला भारतीय राज्य बना। कौन? महाराष्ट्र। बॉबी दिल्ली एमसीडी चुनाव जीतने वाली दिल्ली की पहली ट्रांसजेंडर पार्षद हैं। आम आदमी पार्टी से इन्होंने जीता। क्या नाम है? बॉबी। मेघालय सरकार एशिया के पहले ड्रोन डिलीवरी हब व नेटवर्क को कहाँ की सरकार ने लॉन्च किया? मेघालय की सरकार ने। यहाँ का स्टार्टअप टेक ईगल है, इसके साथ मिलकर के। कृष्णा ववीलाला भारतीय मूल के अमेरिकी हैं, इनको प्रेसिडेंशियल लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार दिया गया। विश्व बैंक केरल के साथ साझेदारी में विश्व bank climate investment opportunities in India's cooling sector report जारी की। रिन्यूएबल्स 2022 ये क्या है? तो आईईए अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी द्वारा जारी वार्षिक रिपोर्ट है। वैश्विक अक्षय ऊर्जा क्षमता का अगले पाँच वर्षों में दोगुना होने का इसने अपनी रिपोर्ट में अनुमान लगाया। सड़क परिवहन व राजमार्ग मंत्रालय भारत का पहला जमानती बांड बीमा इसने लॉन्च किया, सड़क परिवहन व राजमार्ग मंत्रालय ने। विश्व bank flagship gender tool kit launch किया, किसने हाल ही में पूछेगा flagship gender tool kit launch किया? विश्व बैंक ने। World athlete of the year 2022 पुरुष में स्वीडन के मोंडो डुप्लांटिस और महिला में यूएसए की सिडनी मैकलाघलिन लेवरोन। पीटी उषा जिनको उड़न परी भी कहा जाता है, भारतीय ओलंपिक संघ की पहली महिला अध्यक्ष बनी है। 1960 के बाद कोई खिलाड़ी है जो अध्यक्ष बना है। ओमान में एंटी माइक्रोबियल प्रतिरोध पर तीसरा वैश्विक उच्च स्तरीय सम्मेलन आयोजित हुआ। कहाँ पर? ओमान में। टीआरएस जो कि तेलुगु तेलुगु राष्ट्र समिति थी, सॉरी तेलंगाना राष्ट्र समिति थी, चुनाव आयोग ने इसका नाम बदल करके बीआरएस भारत राष्ट्र समिति कर दिया, जिसके लिए टीआरएस ने आवेदन किया था, क्योंकि टीआरएस अब पूरे देश में अपना जो है विस्तार करना चाहती है, प्रधानमंत्री बनना चाहते हैं, तो इसके जो मुख्यमंत्री हैं तो अपना विस्तार कर रहे हैं, तो बी आर एस इसलिए लिख दिया। Nature positive fund carbon credit की तर्ज पर कोप फिफ्टीन सी बी डी में इसको खारिज कर दिया गया था, हालांकि अभी पुरानी खबर हो गई, इतनी महत्वपूर्ण है नहीं। कुलोनोवा अंतर, अंतरिक्ष परिघटना है, किलोनोवा हाल ही में इसको दर्ज किया गया, ये ब्लैक होल से संबंधित है, ध्यान रखिएगा। रेजर पे यूपीआई पर क्रेडिट कार्ड सपोर्ट करने वाला पहला पेमेंट गेटवे गेटवे बन गया है। कौन? रेजर पे। यूपीआई पर क्रेडिट कार्ड को ये सपोर्ट करेगा। ईगल अधिनियम ये ग्रीन कार्ड संबंधी अधिनियम है जिसको यूएसए ने अभी हाल ही में लॉन्च किया, लागू किया है। यूएसए का वीजा संबंधी कानून है। आम आदमी पार्टी चुनाव आयोग द्वारा राष्ट्रीय पार्टी का इसको दर्जा दिया गया, तो भारत में अब ये नौवीं राष्ट्रीय पार्टी बन गई है। अन्य जो आठ हैं CPI, CPIM, INC, BJP, BSP, NPP, NCP, AITC जो तृणमूल कांग्रेस है ममता बनर्जी की। अलुआ बीच फार्म केरल में है, भारत का पहला कार्बन न्यूट्रल फार्म इसको घोषित किया गया है। चौंतीसवां किंग्स कप रेगाटा 2022 फुकेत थाईलैंड में आयोजित हुआ। भारतीय नाविक आनंदी नंदन चंदावरकर ने स्वर्ण पदक जीता इस टूर्नामेंट में। मेघना Ahlawat table tennis federation of India की पहली महिला अध्यक्ष बनी है। मॉन्ट्रियल कनाडा में जो शहर है, आपको बताया है मैंने इसके बारे में, यहाँ पे कोप फिफ्टीन का आयोजन हुआ है। वीना नायर ऑस्ट्रेलिया में प्रधानमंत्री पुरस्कार इनको मिला। किसको? वीना नायर को। सुखविंदर सिंह सुक्खू हिमाचल प्रदेश के नए मुख्यमंत्री बने हैं। केरल भारत के सबसे बड़े बिजनेस जेट टर्मिनल का उद्घाटन कहाँ पर हुआ है? केरल में हुआ है। मोपा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा जो कि मनोहर पारिकर के नाम से खोला गया, कहाँ पे उद्घाटन किया गया? गोवा में। पीएम ने इसका उद्घाटन किया। अमेरिका में महिलाओं के हस्ताक्षर वाला पहला बैंक नोट जारी किया गया, कहाँ पे? यूएसए में। पूछेगा देश का नाम याद रखिएगा। ईशान किशन वनडे क्रिकेट के इतिहास में सबसे तेज दोहरा शतक लगाने वाले खिलाड़ी हो गए हैं। वनडे में दोहरा शतक लगाने वाले चौथे भारतीय भी हो गए हैं, सचिन सहवाग और रोहित शर्मा के बाद। सीबीडी का कोप फिफ्टीन की चर्चा कई बार हमने की थी, आज फिर से कर दे रहा हूँ। कनाडा के मॉन्ट्रियल शहर में आयोजित हुआ। खतरे वाली प्रजातियों की सूची में अबालोन शेलफिश, डुगोंग और स्तंभ मूगा को रखा गया। तीनों ही समुद्री प्रजातियां हैं। आर्टेमिस वन मिशन या आर्टेमिस कार्यक्रम जो चंद्र मिशन है, नासा का मानव मिशन जो भेजना है, उसी का एक प्रायोगिक मिशन था। अभी हाल ही में ये सफलतापूर्वक वापस आ गया। मैतेई लिपि मणिपुर में, मणिपुर की ये प्राचीन लिपि है। हाल ही में वहाँ के सर्व, सर, समाचार पत्रों ने ये निर्णय लिया कि अब मैतेई लिपि का प्रयोग करेंगे बंगाली लिपि की जगह। पीटी उषा राज्यसभा सदस्य हैं वर्तमान में, ध्यान रखिएगा। भारतीय ओलंपिक संघ की पहला महिला अध्यक्ष बनी।
इनको उड़न परी, पयोली एक्सप्रेस, जो कि पयोली में जन्म हुआ इनका, ट्रैक एंड फील्ड की रानी सुनहरी कन्या के रूप में भी जाना जाता है। पद्मश्री अर्जुन पुरस्कार, मार्शल टीटो अवार्ड इनको प्रदान किया गया है। हालांकि खेल रत्न पुरस्कार इनको नहीं मिला है। इंडोनेशिया के जकार्ता में 1985 के दौड़ कूद एशियाई प्रतियोगिताओं में पांच स्वर्ण और एक कांस्य, कुल छह पदक इन्होंने जीता था। वो कीर्तिमान अभी तक कायम है। एशियाई खेल जो सियोल में हुए थे 1986 में चार स्वर्ण और एक रजत जीता था और कुल अगर बात करें एशियाई खेलों में तो ग्यारह पदक इन्होंने जीते हैं। राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस के रूप में मनाया जाता है चौदह दिसंबर को उन्नीस सौ इक्यानवे से ही। तमिलनाडु अपना जलवायु परिवर्तन मिशन शुरू करने वाला भारत का पहला राज्य हो गया है। मनु भाकर राष्ट्रीय निशानेबाजी चैंपियनशिप में इन्होंने स्वर्ण पदक जीता। संस्कृति मंत्रालय सात क्षेत्रीय सांस्कृतिक केंद्रों की इन्होंने स्थापना की। क्षेत्रीय सांस्कृतिक केंद्रों की कहाँ कहाँ? प्रयागराज, पटियाला, नागपुर, उदयपुर, कोलकाता, दीमापुर और तंजावुर में। वाराणसी यहाँ राष्ट्रीय स्वास्थ्य मंत्रियों का सम्मेलन आयोजित हुआ। भोपाल में आठवां भारत अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव जनवरी 2023 में आयोजित होगा। अन्य जो महोत्सव हुए ये पहला दूसरा दिल्ली में, दूसरा तीसरा चेन्नई में, चौथा लखनऊ में, पांचवा कोलकाता में, छठा वर्चुअली हुआ था कोविड के समय, सातवां गोवा में हुआ था, आठवां भोपाल में होगा। शिशुपाल पहाड़ी छत्तीसगढ़ में पहाड़ी है, इसको पर्यटन स्थल के रूप में विकसित करने का निर्णय लिया गया था, चर्चा में है, आ सकता है। भूपेंद्र पटेल गुजरात के मुख्यमंत्री की शपथ ली, दूसरी बार मुख्यमंत्री बने ये। बेंगलुरु जी ट्वेंटी अध्यक्षता की प्रथम बैठक जो हुई वो भारत कर, को करना है, हालांकि दिल्ली में आयोजित होना है, लेकिन इस संदर्भ में पहली जो बैठक हुई वो जी ट्वेंटी की बेंगलुरु में हुई हाल ही में दिसंबर में। अंडमान निकोबार, यहाँ 21 निर्जन द्वीपों का नाम परमवीर चक्र विजेताओं के नाम पर रखा गया है। कहाँ के? अंडमान निकोबार द्वीप समूह में। तवांग अरुणाचल प्रदेश में भारत चीन की सेनाओं के बीच झड़प हुआ, इसलिए चर्चा में आया। जापान, यहाँ आई स्पेस द्वारा दुनिया का पहला कमर्शियल मून लैंडर लॉन्च किया गया, इसका नाम हाकुतो आर है। फाल्कन नाइन रॉकेट फ्लोरिडा से इसको लॉन्च किया गया है। राशिद, ये यूएई का और अरब जगत का भी अगर बात करें तो पहला चंद्रयान है वहाँ पे निर्मित। मोहम्मद बिन राशिद अंतरिक्ष केंद्र में इसको बनाया गया है दुबई में। फ्लोरिडा से फाल्कन नाइन रॉकेट द्वारा प्रक्षेपित किया गया है इसको। अंतर्राष्ट्रीय चाय दिवस के रूप में पंद्रह दिसंबर को मनाया जाता है। चाय जो है कैमेलिया सिनेंसिस नामक पौधे से प्राप्त की जाती है। इसमें थीन, कैफीन, टैनिन के अतिरिक्त अन्य विषाक्त तत्व रहते हैं। न्यूजीलैंड एक जनवरी 2009 को या उसके बाद पैदा हुए व्यक्तियों को सिगरेट बेचने पर प्रतिबंध के लिए तंबाकू कानून कहाँ ने, कहाँ के किस देश ने पारित किया? न्यूजीलैंड ने। न्यूजीलैंड का लक्ष्य 2025 तक धूम्रपान मुक्त बनने का लक्ष्य है। मोरक्को, यहाँ कतर में हो रहे फीफा फुटबॉल विश्व कप में सेमीफाइनल खेलकर ये पहली अफ्रीकी टीम बन गया अभी तक के इतिहास के जिसने सेमीफाइनल खेला।
हालिया चर्चित चंद्र मिशन कौन कौन है? हाकुतो आर जापान का, जापानी स्टार्टअप आई स्पेस द्वारा। आर्टेमिस कार्यक्रम नासा का है, लूना टू रूस का है, राशिद रोवर यूएई का है। केप स्टोन नासा द्वारा चाँद पर आराम चौकी मिशन स्थापित करने की योजना है। धनुरी ये दक्षिण कोरिया का चंद्र मिशन है। श्री अरविंदो की 150वीं जयंती 13 दिसंबर को मनाई गई, 13 दिसंबर 2022 को। श्री अरविंदो की बात करें तो वंदे भारत, वंदे मातरम समाचार पत्र के संपादक, अनुशीलन समिति के सदस्य जो बंगाल की थी उसके सदस्य, अलीपुर षड्यंत्र मामले जिसमें गिरफ्तारी भी हुई, अरबिंदो आश्रम पुदुचेरी 1926 में इन्होंने स्थापना की। इसके अलावा द लाइफ डिवाइन योग का संश्लेषण, सावित्री से साहित्य लिखे, इन सब चीज़ों से जुड़े हुए हैं। नोट करने वाली बात है कि मीरा अल्फांसा जिनको मदर या माँ कहा जाता था, इनकी सहयोगी थी। अरबिंदो आश्रम का बाद में इन्होंने ही संचालन किया था। 16 दिसंबर को विजय दिवस के रूप में मनाया जाता है। यूएनएससी संयुक्त राष्ट्र की सुरक्षा परिषद अगस्त के बाद, अगस्त 2021 के बाद ध्यान रखिएगा, पुनः दिसंबर माह में या दिसंबर 2022 में भारत ने की इसकी अध्यक्षता। यूएसए समलैंगिक विवाह कानून हाल ही में इसने लागू किया। मेटे फ्रेडरिक्सन डेनमार्क के फिर से प्रधानमंत्री बन गई हैं। डेनमार्क के इतिहास की सबसे कम उम्र की प्रधानमंत्री भी हैं ये। ईरान की बात करें तो संयुक्त राष्ट्र महिला अधिकार समूह से इसको हटा दिया गया है। यूथ को लैब ये अटल इनोवेशन मिशन नीति आयोग और यूएनडीपी इंडिया के द्वारा इसका पांचवा संस्करण हाल ही में लॉन्च किया गया है। यूएनडीपी इंडिया की एक पहल है यूएन को लैब, इसका उद्देश्य एशिया प्रशांत में युवाओं को सशक्त बनाना है। नमामि गंगे पहल, इसको संयुक्त राष्ट्र द्वारा प्राकृतिक दुनिया को पुनर्जीवित करने वाले शीर्ष दस पहलों में शामिल किया गया है। National mission for clean Ganga को को फिफ्टीन में भी पुरस्कृत किया गया, जो मॉन्ट्रियल में आयोजित हुआ। सूर्य किरण भारत नेपाल संयुक्त प्रशिक्षण अभ्यास है, इसका सोलहवां संस्करण हाल ही में आयोजित हुआ। पहला संस्करण 2011 में आयोजित हुआ था। मुंबई सैन फ्रांसिस्को के मध्य सीधी उड़ान की शुरुआत हाल ही में ज्योतिरादित्य सिंधिया ने की। कहाँ कहाँ? मुंबई से सैन फ्रांसिस्को यूएसए तक। हानले लद्दाख में है। भारत का पहला डार्क स्काई रिजर्व ये बन गया है। नव भारत साक्षरता कार्यक्रम 2022 से 2027 के लिए इसको मंजूरी मिली है। इसका उद्देश्य पंद्रह तथा उससे अधिक आयु वर्ग के गैर साक्षरों के बीच साक्षरता को बढ़ावा देना है। इसके पाँच घटक हैं: मूलभूत साक्षरता व अंक ज्ञान, महत्वपूर्ण जीवन कौशल, व्यावसायिक कौशल विकास, मूलभूत शिक्षा और सतत विकास। रूस की बात करें तो नवंबर 2022 में भारत का शीर्ष तेल आपूर्तिकर्ता देश बन गया, इराक को पछाड़ करके। शंकर चौधरी गुजरात विधानसभा के अध्यक्ष बने। नई दिल्ली में इंडिया वाटर इम्पैक्ट समिट 2022 का आयोजन हुआ। सर्ववैक सर्वाइकल कैंसर को रोकने के लिए ये टीका है, रूस के द्वारा इसका, इसको विकसित किया गया है।
भारत उपग्रह संचार के लिए स्पेक्ट्रम की नीलामी करने वाला पहला देश भारत बन गया है। यूएसए परमाणु संलयन हाइड्रोजन बम, जो हाइड्रोजन बम का आ, की संकल्पना है, परमाणु के संलयन के सिद्धांत पर आधारित है। इसकी सफलता की औपचारिक घोषणा की, लेकिन ये बम नहीं है बल्कि ऊर्जा के लिए, शांति उपयोगों के लिए ये इसका प्रयोग किया जाएगा। बत्तीस ट्रिलियन डॉलर ये भारत का वैश्विक व्यापार है जिसकी सीमा बत्तीस ट्रिलियन डॉलर को पार कर गई है। 18 दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय प्रवासी दिवस और अल्पसंख्यक अधिकार दिवस के रूप में मनाया जाता है। वहीं 19 दिसंबर को शहादत दिवस के रूप में मनाया जाता है। 19 दिसंबर 1927 को अशफाक उल्ला खां को फैजाबाद जेल में, राम प्रसाद बिस्मिल को गोरखपुर जेल में, ठाकुर रोशन सिंह को इलाहाबाद जेल में फांसी हो गई थी। इसके ठीक दो दिन पहले 17 दिसंबर को गोंडा जेल में राजेंद्र लाहिड़ी को फांसी दे दी गई थी काकोरी एक्शन केस में। उन 2028-29 भारत ने यूएनएससी संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के अस्थायी सदस्य के लिए सदस्यता के लिए उम्मीदवारी की घोषणा कर दी। भारत की उम्मीदवारी दो वर्ष हो गए, अब समाप्त होने वाली है। अगस्त 2021 दिसंबर 2022 में भारत ने इसकी अध्यक्षता भी की। आईटीएफ विश्व चैंपियन जो आयोजित हुआ उसमें राफेल नडाल पांचवीं बार, सॉरी आईटीएफ विश्व चैंपियन जो घोषित हुए इसमें राफेल नडाल को पुरुष वर्ग में पांचवीं बार पुरस्कृत किया गया। ईगा स्वियातेक को महिला वर्ग में, पोलैंड की हैं सर्वश्रेष्ठ महिला खिलाड़ी के रूप में। पुरुष युगल में राजीव राम यूएसए के हैं और जो सेलिसबेरी यूके के हैं इनको। महिला युगल में बारबरा क्रेजिस्कोवा और कैथरीना सिनियाकोवा दोनों चेक रिपब्लिक की हैं, इनको चैंपियन घोषित किया गया। भारत अंतर्राष्ट्रीय जूनियर साइंस ओलंपियाड में छह स्वर्ण पदक जीते भारत ने। असोला भट्टी अभ्यारण्य ये दक्षिणी दिल्ली में हरियाणा बॉर्डर, दिल्ली हरियाणा बॉर्डर पे स्थित है। पर्यावरण संवेदनशील क्षेत्र, संवेदनशील क्षेत्र है, हाल ही में काफ़ी चर्चा में रहा। मीथेन नेचर पत्रिका के अनुसार वैश्विक उत्सर्जन 2019 के 9.9 पार्ट पर बिलियन से बढ़ करके 2020 में 15 पार्ट पर बिलियन हो गया। नेचर पत्रिका की रिपोर्ट काफ़ी महत्वपूर्ण होती है। जीआई टैग, भारत में पंजीकृत जीआई टैग प्राप्त उत्पादों की संख्या बढ़ के 432 हो गई है। हाल ही में नौ को दिया गया, जिसमें गमछा असम का, तंदूर रेडग्राम तेलंगाना का, रक्त रक्त से कार्पो खुबानी लद्दाख का, अलीबाग सफ़ेद प्याज महाराष्ट्र का, अन्य जो है अट्टापट्टी थुआरा कंथलूर वारावाड़ा वेलुथुल्ली, कोंडा काल्लूर पेट्यूवेलारी, अट्टापट्टी अट्टकोम्बू आवारा, ओन्ना टुकारा एलू, ये सब केरल के। फीफा फुटबॉल विश्व कप 2022 जो अभी संपन्न हुए। शुभंक, ये बाईसवां संस्करण था, बत्तीस टीमों ने भाग लिया। शुभंकर लाइव था, जिसका अर्थ विशेष गुण वाला होता है, अरबी शब्द है ये। <clears throat> ये कहाँ आयोजित हुआ? तो कतर में आयोजित हुआ, दोहा में इसका उद्घाटन हुआ था। अरब में आयोजित होने वाला पहला फुटबॉल विश्व कप भी था ये। फीफा का फुल फॉर्म होता है federation international de football association. इसकी स्थापना 21 मई 1904 को पेरिस, फ्रांस में हुई थी। हालांकि इसका हेडक्वार्टर मुख्यालय ज्यूरिख, स्विट्जरलैंड में है। वर्तमान में जो अध्यक्ष हैं गियानी इन्फेंटिनो हैं। पहला जो हुआ था 1930 में हुआ था उरुग्वे में, विजेता भी उरुग्वे था। सर्वाधिक बार इसको ब्राज़ील ने जीता है, पांच बार जीता है। हाल ही में जो इसके सर्वकालिक महान फुटबॉलर पेले का निधन हुआ है। पेले ने अकेले तीन बार जो है इस टूर्नामेंट में विजय दिलाई थी। इक्कीसवां जो है रूस में आयोजित हुआ था, विजेता उसमें फ्रांस था, क्रोएशिया को हराकर फ्रांस ने जीता था। 2026 में ये कनाडा, मैक्सिको और यूएसए में आयोजित होगा, तो तेईसवां संस्करण होगा। नोट करने वाली बात है कि फीफा विश्व कप 1942 और 1946 में आयोजित नहीं हुए थे द्वितीय विश्व युद्ध के कारण। 2022 में जो परिणाम रहे, चौंसठ मैच खेले गए जिसमें एक सौ बहत्तर गोल हुए। अर्जेंटीना विजेता रहा, दूसरे स्थान पे फ्रांस रहा, तीसरे स्थान पे क्रोएशिया रहा, चौथे स्थान पे मोरक्को रहा। सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी का गोल्डन बॉल का अवार्ड लियोनेल मेसी को अर्जेंटीना के हैं। शीर्ष स्कोरर का golden boot award Kylian Mbappe France के हैं। सर्वश्रेष्ठ गोलकीपर का golden glove award A Martinez को अर्जेंटीना के हैं गोलकीपर। सर्वश्रेष्ठ युवा प्लेयर एंजो फर्नांडिस, ये भी अर्जेंटीना के खिलाड़ी हैं। फेयर प्ले अवार्ड इंग्लैंड की टीम को दिया गया। एम्बापे फाइनल में तीन गोल एक साथ करने वाले अर्थात हैट्रिक करने वाले दूसरे खिलाड़ी बन गए हैं, जो फर्स्ट ने 1960 में किया था। उसके बाद विश्व कप के इतिहास में तीसरी बार हुआ है कि पेनाल्टी शूटआउट से कोई टीम विजयी हुई है। इसके पहले उन्नीस सौ चौरानवे में ब्राज़ील ने, 2006 में इटली ने इसी तरह जीता था। <clears throat> 20 दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय मानव एकता दिवस के रूप में मनाया जाता है। 2005 से ही संयुक्त राष्ट्र महासभा ने इसकी घोषणा की थी। अग्नि फाइव का हाल ही में सफल परीक्षण हुआ। ये परमाणु सक्षम सतह से सतह मार करने वाली भारत की बैलिस्टिक मिसाइल है। इसको डीआरडीओ के द्वारा निर्मित किया गया है। डीआरडीओ के integrated guided missile development programme कार्यक्रम के तहत जो पांच मिसाइलें हैं, पृथ्वी, अग्नि, त्रिशूल, नाग और आकाश, इसके तहत ये विकसित किया गया है। इसका संचालन सामरिक बल कमान के द्वारा किया जाता है।
डॉक्सिंग ये क्या है? ये एक शब्द है, काफ़ी चर्चा में है। किसी भी व्यक्ति, किसी की व्यक्तिगत जानकारी को प्रताड़ना के इरादे से प्रकट करना डॉक्सिंग कहलाता है। ट्विटर द्वारा एंटी डॉक्सिंग नीति के तहत कई खाते हाल ही में निलंबित किए गए हैं। SWOT, surface water and ocean topography satellite, इसका फुल फॉर्म है। नासा के द्वारा पृथ्वी की सतह के पानी का पहला वैश्विक सर्वेक्षण के लिए उपग्रह लॉन्च करने की योजना है। काशी तमिल संगमम एक महीने का पूरा प्रोग्राम था, वाराणसी में आयोजित हुआ। सरगम कौशल ये लॉस वेगास में आयोजित सौंदर्य प्रतियोगिता में मिसेज वर्ल्ड 2022 इन्होंने जीता। 21 वर्ष बाद किसी भारतीय ने ये प्रतियोगिता जीती है। 2001 में अदिति गोवित्रिकर ने इसे जीता था। इसकी शुरुआत उन्नीस सौ चौरासी में हुई थी। मोरक्को में फीफा द्वारा फरवरी 2023 में क्लब विश्व कप की मेजबानी के लिए इसको चयन, ध्यान रखिएगा रोजी सेना नायके इसकी पहली विजेता थी जो कि श्रीलंका की थी। <clears throat> Morocco FIFA द्वारा फरवरी 2023 में क्लब विश्व कप की मेजबानी के लिए चयनित किया गया है। तो क्लब विश्व कप कहाँ होगा? मोरक्को में होगा। रीगा जो लातविया का शहर है, यहाँ संयुक्त अभियान बल जे ई एफ शिखर सम्मेलन हाल ही में आयोजित हुआ। सैटकॉम एक शब्द है, चर्चित है। क्यों चर्चा में आया? क्योंकि उपग्रह संचार के लिए स्पेक्ट्रम की नीलामी करने वाला भारत पहला देश होगा। सैटकॉम ये उपग्रह संचार से जुड़ी संरचना होती है, एक उपक्रम होता है। क्लाडाइन गे हार्वर्ड विश्वविद्यालय की पहली अश्वेत अध्यक्ष नियुक्त हुई हैं। वैश्विक खाद्य सुरक्षा सूचकांक 2022 द इकोनॉमिस्ट द्वारा जो पत्रिका है, ब्रिटिश साप्ताहिक पत्रिका है, इसके द्वारा जारी हुआ। पहले स्थान पे फिनलैंड है, भारत अड़सठवें स्थान पे है। नई दिल्ली में सातवां भारत जल प्रभाव शिखर सम्मेलन आयोजित हुआ। इसकी theme restoration and conservation of small reserve in a large basin रहा। विज्ञान एवं इंजीनियरिंग संकेतक report 2022 national science foundation USA की संस्था है, इसके द्वारा जारी हुआ। इसमें ये कहा गया कि भारत 2010 में इसमें सातवें स्थान पे था, 2020 में तीसरे स्थान पे पहुंच गया है। वैश्विक न्यूनतम कर ग्लोबल मिनिमम टैक्स जीएमटी, यूरोपीय संघ ने बड़े व्यवसायों पर न्यूनतम 15% कर लगाने की योजना अपनाई है। किससे संबंधित है? ईयू से संबंधित है, यूरोपीय संघ से। ओरान, ओरण भूमि जो कि पवित्र भूमि मानी जाती है, ये ऐसे क्षेत्र होते हैं जो रेगिस्तानों में विशेष जलवायु के कारण, विशेष जैव विविधता के कारण विकसित होते हैं। इन क्षेत्रों में खेती या अन्य गतिविधियां नहीं की जाती हैं, जैव विविधता के हॉट स्पॉट माने जाते हैं। तो हाल ही में वहाँ चूँकि सौर पैनल और पवन टनल वगैरह बहुत सारे लगाए जा रहे हैं, पवन चक्कियाँ लगाई जा रही हैं, जिससे इनको खतरा उत्पन्न हो गया है, सिकुड़ते जा रहे हैं। वहाँ के लोगों ने पैदल यात्रा, जिसको ओरण यात्रा भी कहा जाता है, वो निकाली। C C T N S crime and criminal tracking network system है।
इसके क्रियान्वयन में हरियाणा शीर्ष पर रहा, इसको पुरस्कृत किया गया। इंग्लैंड स्टेम सेल का उपयोग कर दुनिया का पहला ऑपरेशन कहाँ के लोगों ने किया? वैज्ञानिकों ने, इंग्लैंड के। Fit at any age PV Iyer की पुस्तक है। अबीगैल कबानान कोवा निधन इनका हो गया, छियानवे साल की थी। हवाई द्वीप जो यूएसए का है, इसकी अंतिम राजकुमारी थी। बजाज अलियांज भारत का पहला जमानत बांड बीमा लॉन्च इसने किया है। नितिन नितिन गडकरी के द्वारा इसको लॉन्च किया गया। किसके लिए? जो राजमार्ग प्राधिकरण है उसके लिए। रेहाना अहमद इंग्लैंड की हैं, 18 वर्ष 126 दिन मात्र इनकी, रेहान अहमद सॉरी रेहान अहमद इंग्लैंड के क्रिकेटर हैं, 18 वर्ष 126 दिन मात्र इनकी एज है। डेब्यू मैच में पाँच विकेट इन्होंने लिया पाकिस्तान के अगेंस्ट और ऐसा करने वाले सबसे युवा क्रिकेटर पुरुष बन गए हैं। कुनमिंग मॉन्ट्रियल वैश्विक जैव विविधता ढांचा कहाँ पर अपनाया गया? मॉन्ट्रियल शहर में, कनाडा के। <clears throat> कोप फिफ्टीन जो आयोजित हुआ वहाँ। तेईस लक्ष्य हैं इसमें जिन्हें 2030 तक हासिल करना है। इसका उद्देश्य है संरक्षण पहलू के लिए प्रतिवर्ष 200 बिलियन डॉलर सुनिश्चित करना। बंधन बैंक रक्षा मंत्रालय ने स्पर्श केंद्र स्थापना के लिए समझौता किया, किसके साथ? बंधन बैंक के साथ। स्पर्श क्या है? जो डिफेंस पर्सनल्स हैं उनके आ, सेवा के लिए अच्छे सुलभ उनके लिए जो सेवाएँ हों पहुँचाने के लिए स्पर्श केंद्र ये बैंकों के सहयोग से आयोजित करने वाले केंद्र हैं। राष्ट्रीय गणित दिवस 22 दिसंबर को मनाया जाता है। 125वीं जयंती 2012 में जब थी श्रीनिवास रामानुजन जो भारत के महान गणितज्ञ हैं, तभी से इसको मनाया जाता है। सत्रह सौ उनतीस जो है ये रामानुजन अंक के रूप में जाना जाता है इसको। रामानुजन को उन्नीस सौ अठारह में रॉयल सोसाइटी ऑफ लंदन का सदस्य बनाया गया था, ये भी याद रखिएगा। इनका जन्म इरोड नगर तमिलनाडु में हुआ था। आई ई एक्स भारतीय ऊर्जा विनिमय भारत का पहला कार्बन तटस्थ पावर एक्सचेंज बन गया है। सामाजिक प्रगति सूचकांक 2022 प्रधानमंत्री की आर्थिक सलाहकार परिषद द्वारा इसको जारी किया गया। पुदुचेरी संपूर्ण अगर देखें लिस्ट में तो सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाला राज्य या केंद्र शासित प्रदेश रहा। दूसरे स्थान पर लक्षद्वीप रहा, तीसरे पे गोवा रहा। झारखंड और बिहार सबसे खराब प्रदर्शन करने वाले राज्य में रहे। सबसे निचला स्थान झारखंड का रहा। जिलों में देखें तो आइजोल सबसे टॉप पे, दूसरे पे सोलन, तीसरे पे शिमला। दिल्ली छत्तीसवीं एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप चैंपियनशिप 2023 की मेजबानी करेगा। सातवीं बार ऐसा दिल्ली करेगा। लियो वराडकर आयरलैंड के नए प्रधानमंत्री बन गए हैं। हुनक्का उत्सव यहूदी समुदाय से संबंधित है। भारत श्रीलंका नौका सेवा हाल ही में काके संथुरई जो कि श्रीलंका का बंदरगाह है, भारत के पुदुचेरी से काकेसुंथरई तक ये सेवा शुरू की गई। नई दिल्ली, यहाँ सातवां पेट्रोकेमिकल कॉन्क्लेव का आयोजन किया गया। The light we carry overcoming in uncertain times Michelle Obama की पुस्तक है। राजविंदर सिंह भट्टी नए डीजीपी बिहार के बनाए गए हैं। अगरतला, यहाँ प्रधानमंत्री के द्वारा दिसंबर माह में गृह प्रवेश कार्यक्रम लॉन्च किया गया। तमिलनाडु सभी योजनाओं के लिए आधार कार्ड अनिवार्य करने वाला राज्य हो गया है। भारत जापान राजनयिक संबंधों की सत्तरवीं वर्षगांठ दिसंबर 2022 में मनाई। तेईस दिसंबर को किसान दिवस के रूप में मनाया जाता है। 2001 से ही भारत के पाँचवें प्रधानमंत्री स्वर्गीय चौधरी चरण सिंह की जयंती के रूप में इसको याद किया जाता है। आईएनएस वागीर या वागीर प्रोजेक्ट 75 के तहत फ्रांस की सहायता से स्वदेशी रूप से निर्मित स्कॉर्पियन पनडुब्बियों में पांचवी पनडुब्बी है। ध्यातव्य है कि प्रोजेक्ट 75 उन्नीस सौ अट्ठानवे में लॉन्च किया गया था। इसके तहत छह स्कॉर्पियन पनडुब्बियों का विकास किया जाना है स्वदेशी रूप से फ्रांस की सहायता से, जिसमें कलवेरी, खंडेरी, करंज, वेला पहले ही लॉन्च हो चुकी थी। वागीर को अब लॉन्च किया गया है। अंतिम जो है इस श्रेणी में वागशीर, जिसको जल्द लॉन्च किया जाएगा। शाहरुख खान ब्रिटिश पत्रिका एम्पायर की 50 महानतम अभिनेताओं की सूची में शामिल एकमात्र भारतीय हो गए हैं। दिनेश शुक्ला को परमाणु ऊर्जा नियामक बोर्ड का अध्यक्ष बनाया गया है। मेघालय में प्रति कृषि परिवार औसत मासिक आय मेघालय शीर्ष पर है इस श्रेणी में, दूसरे स्थान पर पंजाब है। जम्मू कश्मीर, यहाँ भारतीय रेलवे द्वारा सबसे लंबी, देश की सबसे लंबी एस्केप टनल खोली गई है। इसकी लंबाई बारह दशमलव आठ नौ किलोमीटर है। ये बनिहाल कटरा रेल लाइन जो कि निर्माण, निर्माणाधीन है, इसमें बनाया गया है इसको। आईएनएस अर्नाला भारत की पहली एंटी सबमरीन कार्बेट है, इसको लॉन्च किया गया है। इस तरह की पंद्रह और भारत बनाएगा। सेला दर्रा अरुणाचल प्रदेश में है। अरुणाचल प्रदेश में मुख्य भूमि को तवांग से जोड़ने वाला यह दर्रा है। गगनयान 2024 में भारत ने भेजे जाने का लक्ष्य रखा है। हाल ही में मंत्री ने इसकी घोषणा की। 2022 इन नाइन चार्ट्स रिपोर्ट किसने जारी की? विश्व बैंक की रिपोर्ट है। इसमें यह कहा गया है कि 1970 के बाद से दुनिया सबसे बड़ी मंदी में आ गई है या मंदी के दौर से गुजर रही है। 24 दिसंबर को राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस के रूप में मनाते हैं 1986 से, क्योंकि 24 दिसंबर 1986 को उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम को राष्ट्रपति की मंजूरी मिली थी। इस बार की जो थीम है फेयर डिजिटल फाइनेंस है। ध्यातव्य है कि 15 मार्च को विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस के रूप में मनाते हैं। Unique identification authority of India को सर्वोत्तम कार्यप्रणाली के लिए शीर्ष डेटा सुरक्षा पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। कल्याणी फेरेस्टा भारत का पहला ग्रीन स्टील ब्रांड है। ये इसको ज्योतिरादित्य सिंधिया के द्वारा दिल्ली में लॉन्च किया गया। कल्याणी ग्रुप के द्वारा इस ब्रांड को बनाया गया है। ऑस्कर 2023 चार भारतीय फिल्में शॉर्टलिस्ट हुई हैं विभिन्न श्रेणियों में, जिसमें ट्रिपल आर को नाटू नाटू गाने के लिए, छेलो शो को द लास्ट शो, जिसको इंग्लिश में इंग्लिश वर्जन का नाम है, भारत की आधिकारिक प्रविष्टि है तो अंतर्राष्ट्रीय फिल्म की श्रेणी में। ऑल that breathes को डॉक्यूमेंट्री फिल्म की श्रेणी में और द एलिफेंट विस्पर्स को डॉक्यूमेंट्री शॉर्ट फिल्म की श्रेणी में। जल जीवन मिशन, देखिए जो लोग डेली परीक्षा खबरी देखते हैं उनको रिवीजन मैं करा रहा हूँ, बहुत आसानी हो रही होगी, इसलिए मैं कहता हूँ डेली परीक्षा खबरी देखिए, रिवीजन करेंगे तो बहुत मज़ा आएगा। जल जीवन मिशन 19 करोड़ से अधिक घरों में नल का पानी है, दस दशमलव सात पाँच करोड़ परिवार इस मिशन के थ्रू लाभान्वित हुए हैं। गोवा पहला हर घर जल राज्य बना है। दादरा नगर हवेली और दमन दीव पहले केंद्र शासित प्रदेश बने हैं प्रमाणित, और बुरहानपुर मध्य प्रदेश का जो जिला है पहला हर घर जल प्रमाणित जिला बना है। सानिया मिर्जा मिर्जापुर की रहने वाली हैं, उत्तर प्रदेश की, देश की पहली मुस्लिम महिला फाइटर पायलट बनी है, जो भारत की पहली महिला फाइटर पायलट के रूप में जानी जाती हैं। तीन लड़कियां बनी थी, अवनी चतुर्वेदी, भावना कंठ और मोहना सिंह। उत्तर कोरिया ने जासूसी उपग्रह के विकास के लिए परीक्षण उपग्रह हाल ही में लॉन्च किया है। किसने? उत्तर कोरिया ने। सैम करन इंग्लैंड के क्रिकेटर हैं, आईपीएल के इतिहास के सबसे महंगे खिलाड़ी बन गए। 18.5 करोड़ में इनको किंग्स इलेवन पंजाब ने खरीदा। क्रिसमस डे 25 दिसंबर को मनाया जाता है, यीशु के जन्म के रूप में इसको जानते हैं। क्रिसमस को लेकर 12 दिन तक क्रिसमस टाइड मनाया जाता है। 25 दिसंबर को ही सुशासन दिवस के रूप में मनाया जाता है। अटल बिहारी वाजपेयी और महामना मदन मोहन मालवीय की जयंती रहती है। 2014 से ही सुशासन दिवस के रूप में मनाने की शुरुआत हुई थी। 26 दिसंबर जो कि क्रिसमस डे का अगला दिन रहता है, इसको अवकाश के रूप में मनाया जाता है राष्ट्रमंडल खेल में, राष्ट्रमंडल देशों में, जिसको बॉक्सिंग डे के रूप में जाना जाता है। 26 दिसंबर को ही इस बार पहला राष्ट्रीय बालवीर दिवस मनाया गया, जो कि गुरु गोविंद सिंह के बेटों फतेह सिंह और जोरावर सिंह की शहादत के रूप में याद किया जाता है। पिछले इसी वर्ष जनवरी 2022 में प्रधानमंत्री ने इसे मनाने की घोषणा की थी। यूएनएससी संकल्प पच्चीस तिरानवे किससे संबंधित है? तो अफगान, अफगानिस्तान में मानवाधिकार और महिला अधिकारों से संबंधित है। भारत भी इस आलोचना में शामिल रहा, अर्थात भारत ने भी आलोचना की अफगानिस्तान की इस मैटर पे। Lion at 47 vision for Amritkal, Gir एशियाई शेरों के संरक्षण के लिए ये vision है। पर्यावरण वन व जलवायु परिवर्तन मंत्रालय के द्वारा जारी किया गया। पश्चिम बंगाल में राज्य प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड द्वारा प्रदूषकों को राज्य में प्रवेश से रोकने के लिए 800 किलोमीटर बायोशील्ड बायो दीवार स्थापित करने का निर्णय लिया गया है, जो पश्चिम बंगाल राज्य प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड है उसके द्वारा। डीजी यात्री सेवा संपर्क रहित प्रवेश के लिए ये सेवा हाल ही में आईजीआई हवाई अड्डा, इंदिरा गांधी इंटरनेशनल हवाई अड्डा दिल्ली, कैंपेगौड़ा इंटरनेशनल हवाई अड्डा बेंगलुरु और लाल बहादुर शास्त्री अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा वाराणसी में शुरू किया गया। रविन्द्रनाथ टैगोर साहित्य पुरस्कार 2021-22 सुदीप सेन और शोभना कुमार को साहित्यिक उपलब्धि की श्रेणी में और एस के राय को सामाजिक उपलब्धि की श्रेणी में प्राप्त हुआ। वीर गार्जियन भारत जापान के पह, मध्य पहला हवाई युद्धाभ्यास 2023 में जापान में आयोजित होगा। बेथ मीड इंग्लैंड की महिला फुटबॉल खिलाड़ी हैं। BBC sports personality of the year 2022 इनको दिया गया है। सित्विनी राबुका ये फिजी राज, जिसकी राजधानी सुवा है, इसके नए प्रधानमंत्री बने हैं। परसीवरेंस नासा का मंगल मिशन है, 2020 में इसको लॉन्च किया गया था। ये कार के आकार का एक रोवर है। जेजेरो क्रेटर की खोज के लिए मंगल ग्रह पर यह गया था, हाल ही में चर्चा में रहा। इसके अलावा अन्य जो मंगल मिशन है, यूएई का होप, तियानवेन वन चीन का, मंगलयान भारत का, Mars Odyssey, Maven, Curiosity rover और एमआरओ ये नासा के। महत्वपूर्ण जो चर्चित पोर्टल हाल ही में रहे, राइट टू रिपेयर हाल ही में खाद्य एवं उपभोक्ता मामलों के मंत्रालय द्वारा लॉन्च किया गया। इसके अलावा national career service portal NCS portal 2015 में जिसको लॉन्च किया गया था और ई श्रम पोर्टल 2021 में जिसको लॉन्च किया गया था श्रम व रोजगार मंत्रालय के द्वारा 2022 में दोनों को जोड़ दिया गया है, मर्ज कर दिया गया है। खेलो इंडिया डैशबोर्ड खेल मंत्रालय ने यह डैशबोर्ड लॉन्च किया। सोशल स्टॉक एक्सचेंज हाल ही में सेबी के द्वारा इसकी स्थापना को मंजूरी दे दी गई। इसका प्रस्ताव 2019-20 के बजट में लाया गया था। अमृत भारत स्टेशन योजना ये 1000 छोटे स्टेशनों के आधुनिकीकरण के लिए रेलवे के द्वारा शुरू योजना है। इसको पुनर्विकास का खुर्दा मॉडल भी कहा जाता है। स्पेन, इसकी राजधानी मैड्रिड है और इसका मुद्रा जो है यूरो है। नया ट्रांसजेंडर कानून हाल ही में स्पेन ने पारित किया, जिसके अंतर्गत 16 वर्ष से अधिक आयु के व्यक्ति को लिंग परिवर्तन की अनुमति दे दी गई है। आर्थिक मामलों की मंत्रिमंडलीय कमेटी अक्सर चर्चा में रहती, इसकी अध्यक्षता कौन करता है? प्रधानमंत्री करते हैं। ये कृषि उत्पादों, उर्वरकों, उद्योगों, औद्योगिक उत्पादों आदि की कीमत निर्धारण या अनुमति देता है। राष्ट्रीय युवा महोत्सव 12 जनवरी को मनाया जाता है। याद रखिएगा, 12 जनवरी को राष्ट्रीय युवा महोत्सव के रूप में मनाते हैं। इस बार जो महोत्सव आयोजित होगा, राष्ट्रीय युवा महोत्सव, ये हुबली धारवाड़ ट्विन सिटी कर्नाटक में आयोजित होगा, जो कि छब्बीसवां संस्करण होगा। पहली बार राष्ट्रीय युवा महोत्सव उन्नीस सौ पंचानवे में मनाया गया था। पच्चीसवां इस क्रम में पुदुचेरी में आयोजित हुआ था। 12 जनवरी को मनाने का कारण है, 12 जनवरी को स्वामी विवेकानंद का जन्म हुआ था 12 जनवरी अठारह में। उन्नीस सौ चौरासी में राष्ट्रीय युवा दिवस के रूप में बारह जनवरी को मनाते हैं। इसी के साथ याद रखिएगा कि 12 अगस्त को अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस के रूप में भी मनाया जाता है। 2000 से यूएनजीए ने उसकी घोषणा की थी। गामा का एक संगीत विधा है कर्नाटक की। इसके प्रतिपादक एच आर केशव मूर्ति थे, जिनका हाल ही में निधन हो गया। 2022 में ही इनको पद्मश्री दिया गया था। अरुणाचल प्रदेश जेलों को मानवीकृत करने वाला पहला राज्य बन गया है। गेटो सोरा छोटा सा बच्चा है, अरुणाचल प्रदेश का सात वर्षीय बैडमिंटन खिलाड़ी है। इसको top arena junior international badminton championship 2022 जो कुआलालंपुर मलेशिया में आयोजित हुआ, ये टूर्नामेंट इसने जीता। साहित्य अकादमी पुरस्कार 2022 उन्नीस सौ चौवन में इसकी स्थापना हुई थी। 24 भाषाओं के साहित्य को इस बार प्रदान किया गया। जो प्रमुख हैं, जो आ सकते हैं, बद्री नारायण को हिंदी साहित्य तुमदी के शब्द, अनीश अशफाक को उर्दू साहित्य ख्वाब शराब के लिए, अनुराधा राय को अल all the lives we never lived English जो कृति है इनके लिए, और एम राजेंद्रन को काला पानी जो तमिल कृति है इसके लिए दिया गया। दसवां नॉर्थ ईस्ट फेस्टिवल नई दिल्ली में आयोजित हुआ। नेपाल में पुष्प कमल दहल प्रचंड तीसरी बार प्रधानमंत्री पद की इन्होंने शपथ ली। लोसार महोत्सव तिब्बती नववर्ष है, जिसको लद्दाखी नववर्ष भी कहते हैं। लद्दाखी नववर्ष लद्दाख में और तिब्बत में नववर्ष के रूप में मनाया जाता है लोसार महोत्सव को। ध्यान रखिएगा, इसमें लद्दाखी बौद्ध मंदिर जिसको गोम्पा कहते हैं, हर घर में ये होता है, उसमें चढ़ावा चढ़ाया जाता है। श्री शैलम आंध्र प्रदेश का तीर्थ शहर है, शिव पार्वती का मंदिर है। शिव को यहाँ अर्जुन और पार्वती को मल्लिका अर्थात या मल्लिकार्जुन के मंदिर के रूप में भी विख्यात है। महामहिम राष्ट्रपति के द्वारा प्रसाद परियोजना का यहाँ पे शुभारंभ किया गया। दूसरी शताब्दी से ये अस्तित्व के इसके प्रमाण मिलते हैं। सातवाहन शिलालेखों में इसका वर्णन है। इसका अधिकांश आधुनिकीकरण इस मंदिर का विजयनगर साम्राज्य में हरिहर प्रथम के काल में माना जाता है। प्रसाद परियोजना की बात करें तो तीर्थ कायाकल्प और आध्यात्मिक संवर्धन कार्यक्रम pilgrimage rejuvenation and spiritual augmentation drive इसका फुल फॉर्म है। पर्यटन मंत्रालय के द्वारा 2014-15 में चिन्हित तीर्थों के समग्र विकास के लिए इसकी, इस योजना की शुरुआत की गई थी। 2017 में इसका नाम प्रसाद कर दिया गया था। शत प्रतिशत इसमें खर्चा केंद्र देता है राज्यों को।
आरंभ में बारह स्थलों का चुनाव हुआ था, अब इसमें इकतालीस स्थल हैं। उत्तर प्रदेश के दो स्थल हैं, वाराणसी और मथुरा। प्रभु चंद्र मिश्रा अटल सम्मान पुरस्कार 2022 इनको प्रदान किया गया। संतेश, संतोष यादव को एनएचएआई का अध्यक्ष बनाया गया। राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण जो है उसका राष्ट्रीय राजमार्ग अथॉरिटी, जो national highway authority of India है उसका। अनिल कुमार लोहाटी को रेलवे बोर्ड का अध्यक्ष और सीईओ बनाया गया। विनय त्रिपाठी की जगह इन्होंने ली। डांस टू डी कार्बोनाइज कार्यक्रम पेट्रोलियम मंत्रालय के द्वारा नई दिल्ली में आयोजित हुआ। गरुड़ एरोस्पेस को डायरेक्टर जनरल जो सिविल एविएशन है इसके द्वारा दोहरा प्रमाणन प्रदान किया गया और दोहरा प्रमाणन प्राप्त करने वाला पहला ड्रोन स्टार्टअप हो गया है भारत का। किस ड्रोन के लिए प्रदत्त किया गया है? किसान ड्रोन के लिए। बम चक्रवात या बॉम्बे चक्रवात या बॉम्बोजेनेसिस अमेरिका में आया तीव्र चक्रवात है जिसके कारण न्यूयॉर्क में आपातकाल लागू किया गया। भारत दुनिया के सर्वश्रेष्ठ व्यंजनों की सूची में पाँचवें स्थान पर है, शीर्ष स्थान पे इटली रहे। स्वास्ति सिंह को ये जो कि साइकिलिस्ट हैं इनको एकलव्य पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया। आईआईटी कानपुर के छात्रों और शोधकर्ताओं ने कृत्रिम हृदय का विकास किया है। प्रलय सतह से सतह पर मार करने वाली कम दूरी अर्थात 150 से 500 किलोमीटर तक की रेंज वाली बैलिस्टिक मिसाइल है। डीआरडीओ के द्वारा युद्ध के मैदान के प्रयोग के लिए इसका विकास किया गया है, बनाया गया है। रक्षा मंत्रालय ने 120 प्रलय मिसाइल खरीदने की मंजूरी दी है। इसको पाक और चीन के सीमा पर तैनात किया जाएगा। धर्मदाम जो कि केरल का एक निर्वाचन क्षेत्र है जहां से पिनराई विजयन चुनकर आते हैं वहां के चीफ मिनिस्टर, भारत का पहला पूर्ण पुस्तकालय निर्वाचन क्षेत्र बन गया है। ध्यान रखने वाली बात है कि केरल देश का 100% साक्षरता वाला पहला राज्य है। केरल ही हर गांव में एक पुस्तकालय वाला पहला राज्य, एकमात्र राज्य है भारत का। पुथुवापिल नारायण पणिकर को भारत में पुस्तकालय आंदोलन का जनक के रूप में जाना जाता है। बुलंदशहर, उत्तर प्रदेश का बुलंदशहर फर्रुखाबाद के बाद, फर्रुखाबाद की जेल के बाद फाइव स्टार रेटिंग खाना उपलब्ध कराने वाला उत्तर प्रदेश का दूसरा जेल बन गया है। <clears throat> Forks forks in the road my days at RBI and beyond, C Rangarajan की पुस्तक है। उन्नीसवें गवर्नर आरबीआई के थे सी रंगराजन, इनकी पुस्तक है, हाल ही में लॉन्च हुई। अरविंद वालिया भारतीय सेना के नए इंजीनियर इन चीफ नियुक्त किए गए हैं। बेकल ये पहला अंतर्राष्ट्रीय समुद्र तट महोत्सव है, केरल के मालाबार तट में आयोजित हुआ। प्रसाद योजना ध्यान रखिएगा पर्यटन मंत्रालय की है, 2015 में शुरू हुई थी। स्वदेश दर्शन योजना पर्यटन मंत्रालय की है, 2015 में शुरू हुई थी। उत्तर प्रदेश में जो प्रसाद शहर है वाराणसी और मथुरा है। बिहार में प्रसाद शहर कौन कौन है? गया और पटना है।
भारत पहली बार विश्व टेबल टेनिस की मेजबानी करेगा 2023 में, कहाँ पर? गोवा में। प्रियंका शर्मा उत्तर प्रदेश रोडवेज में पहली महिला बस ड्राइवर बन गई हैं। प्रोजेक्ट ICRUS अमेरिकी सरकार द्वारा सौर भू इंजीनियरिंग पर शोध के लिए प्रोजेक्ट ICRUS शुरू किया गया है। सौर भू इंजीनियरिंग कृत्रिम रूप से सूर्य की किरणों को विक्षेपित या परावर्तित करने पर कार्य करता है। धनु यात्रा बरगढ़ शहर उड़ीसा में आयोजित हुई। कंस मेला के नाम से भी इसको जाना जाता है। दुनिया का सबसे बड़ा ओपन थिएटर एयर थिएटर के रूप में इसको जाना जाता है। बरगढ़ शहर मथुरा के रूप में, आम्रपाली गोपापुरा के रूप में और जीरा नदी यमुना नदी के रूप में परिवर्तित हो जाती है इस दौरान, अर्थात जानी जाती है। 30 दिसंबर 2022 को प्रमुख घटनाएँ हुई कौन कौन सी? प्रधानमंत्री की माता श्री माँ हीराबेन का निधन हो गया। महान फुटबॉलर ब्राजील के पेले का निधन हो गया। ऋषभ पंत की कार का एक्सीडेंट हो गया। प्रधानमंत्री के द्वारा virtually Howrah new Jalpaiguri Vande Bharat express को हरी झंडी दिखाई गई, जो कि पूर्वी भारत की पहली वंदे भारत एक्सप्रेस है। राष्ट्रीय गंगा परिषद की दूसरी बैठक पाँच वर्ष बाद, पहली बैठक ये कानपुर में 2019 में आयोजित हुई थी। इस परिषद की दूसरी बैठक आईएनएस नेताजी सुभाष, जो कि नौसेना का हेडक्वार्टर है पश्चिम बंगाल में, यहाँ आयोजित हुआ। जोका कोलकाता में डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी राष्ट्रीय जल व स्वच्छता संस्थान का भी उद्घाटन हुआ। ध्यान रखिएगा, राष्ट्रीय गंगा परिषद की स्थापना 2016 में अक्टूबर में हुई थी। अध्यक्षता इसकी प्रधानमंत्री के द्वारा की जाती है। बिजली महोत्सव आरईसी के द्वारा, जो कि महारत्न कंपनी है, इसके द्वारा असम के बक्सा जिले में आयोजित किया गया। शेन वार्न दिवंगत ऑस्ट्रेलियाई क्रिकेटर हैं। इनके नाम से जो test player of the cricketer है, test player of the year का अवार्ड है ऑस्ट्रेलिया का, इनके नाम से अब क्या कर दिया गया है। बेंजामिन नेतन्याहू छठी बार इजराइल के प्रधानमंत्री बन गए हैं। प्रवीण कुमार कार्यवाहक केंद्रीय सतर्कता आयुक्त बन गए हैं। सुरेश एन पटेल जो कि सेवानिवृत्त हुए हैं उनके स्थान पर। एलिडा ग्वेरा प्रथम, ये क्यूबा की हैं, प्रथम के आर गौरी अम्मा राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित हुई हैं। तीरंदाजी एशिया कप 2022, इसका जो स्टेज थ्री है, चरण तीन है, शारजाह यूएई में आयोजित हुआ। भारत इसमें शीर्ष पे रहा। अटल बिहारी वाजपेयी भारत के पूर्व प्रधानमंत्री थे, भारत के दसवें प्रधानमंत्री भी थे, तीन बार प्रधानमंत्री रह चुके हैं। इनके नाम पर तारे का नाम रखा गया है। उत्तर प्रदेश गृह मंत्रालय के द्वारा दो स्थानों के नाम बदलने को मंजूरी दे दी गई। कहाँ कहाँ? मुंडेरा बाजार नगर पालिका परिषद को अब चौरी चौरा के नाम से जाना जाएगा, गोरखपुर में स्थित है। तेलिया अफगान गांव को, जो देवरिया में है, अब तेलिया शुक्ला गांव के रूप में जाना जाएगा।
प्रहरी ऐप गृह मंत्रालय के द्वारा इसको लॉन्च किया गया बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स के जवानों की सुविधा के लिए। उत्तर प्रदेश हाई कोर्ट के द्वारा निकाय चुनाव में ओबीसी आरक्षण के लिए ट्रिपल टेस्ट कराने का आदेश कहाँ दिया गया? उत्तर प्रदेश के हाई कोर्ट के द्वारा दिया गया। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, बहुत बहुत धन्यवाद। पीडीएफ चाहिए या फिर वीडियो को बार बार देख लीजिएगा, जितना हो सका रिवीजन कर लीजिएगा। पीडीएफ हम आप लोगों को उपलब्ध करा देंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।